आप से वियासा करता हूं अच्छे होंगे स्वास्थ होंगे मस्त होंगे और अपने पढ़ाई में व्यास्थ होंगे तो चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूटुब चैनल मैं था डासारन में फिर मैं हाजिर होगे एक नए सेसेले के रेलेवे गुरुब डी 2022 के लिए जैसे कि आप सभी को पता है कि फेज वन का एक्जाम 17 अगस से लेके 25 अगस के बीच में होने वाला है तो रेलेवे गुरुब डी का प्लेटफॉर्म का जो बुक है वोलियूम 5 का इसमें टोटल 25 सेट है जिसमें 15 सेट फूल लेंड टेस्ट है और 10 सेट साइंस टी सेट प्रिवियस यर यानि कि गुरुब डी 2018 में पूछे गए जो 2018 में पूछेगा प्रसन है उसका 12 सेट है तो यह सभी का यानि टोटल 25 सेट का वीडियो जो है आपको एक वीडियो में टोटल 25 सेट मिलने वाला है तो चलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथी साथ बेल याकम को दबा लिजिए ताकि हम कोई भी वीडियो आपनोट करें उसका नोटिफिकेशन आप सब भी को मिलता रहा है तो चलिए बीना टाइमेशन की क्लास को सुरू करते हैं और वीडियो को थोड़ा सा ने यह रहा मैं को पहला कोश्ण है कि कि चल्यूस कि eder नवक डैसरा सकगत्वारा मेगा स्ने नार्जदूत को चंद्रकूत मॉच के दर्वार में भे़ा गया था तो किसे परिजा गया था तो यूना आनी नामक स lavart Smora में अभरा समें नामक राजदूत को अपनी पुष्टक इंडिका में मौर्ज यूगिन समाज और संस्क्रिस्ति के विशा में लिखा है असे लुकस निकेटर ने अपनी पुत्री कार्णिया की साधी चंद्रगुप्त मौर्ज के साथ कर दी थी ठीक है और से लुकस ने यूद की संदी सर्तों का नुसार चार प् मौंबई में प्रात्ना समाज की अस्ताफना किस वर्ष में की गई थी तो मौंबई में प्रात्ना समाज की यह कई पर कोश्टन यह जो है यह पूछा गया है प्रात्ना समाज की जो अस्ताफना हुई थी सन अठारस और संद्रगति वीडियो पर ही अपना ध्यान केंद्रि अगर प्रात्वन समाज के उद्धेष की बात की जए तो जाती वेवस्ता को उस अभिकार करना प्रोशाइद करना और विद्वप नद्विवा प्रोशाहF देना प्रात्वन समाज का उद्धेष था ठीक हैं चलिए निम्लिक्षीत में से कौन सा बंदरगा भारत के पच्मी तट पर इस्तित है तो भारत के पच्मी तट पर कोचिन बंदरगा जो है कोचिन बंदरगा भारत के पच्मी तट पर इस्तित है तो option B याप का right answer हो जाएगा कोचिन बंदरगा केरल में इस्तित एक प्राकृत बंदरगाह है और कोचिन बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा सीपियाड भी है क्या है सबसे बड़ा सीपियाड भी है चलिए अगरा प्रस्ट कि कि किसी अन्य कमरे में बात कर रहे हैं लोगों की बाते हमें धोनी तरंगों के डैस के कारण सुनाई देता है तो किसके माध्यम स के कारण सुनाई देती है option B जो है आपका right answer हो जाएगा जब ध्वनी तरंग और रोजो के किनारों से मूर जाती है तो इसे इस द्वनी का क्या कहा जाता है विवर्तन किया विवर्तन कहते हैं और उस द्वनी का तरंग का विवर्तन होता है जिसका तरंग दल एक मीटर से अध सेक्स हार्मों है महिला जो है कौन सा पर्मुख महिला सेक्स हार्मों है तो एस्ट्रोजन जो होता है यह महिले पर्मुख सेक्स हार्मों होता है और एस्ट्रोजन मादा लिंग हार्मों है इसका स्तरावन जो है तरुना वास्ता में आरम होता है किन्तु रजनो विर्ति के प अगला प्रश्ण है इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं येस अगला प्रश्ण है कि एक पांच ग्राम की गोली सो मीटर परती सेकेंड के चाल से चलते हुए लकरी के एक ब्लॉक में छो सेंटिमीटर तक घुंच जाती हैं तो गोली द्वारा ब्लॉक पर लगाया गया औस लगभग क्या होगा बात को समझियेगा दरमान आपका कितना दिया है इंग मास जो है 5 गराम को हम क्या लिख सकते हैं इसे किलो ग्राम में करने के लिए 5 वेटा एक जार केजी लिख सकते हैं आपको यह अगर जी बिलकुम लिख सकते हैं शान Q i 서 मीटर फर्तिष सकेंड है य안 कि यू आपका कितना है स्ट वम्मीटर पर सकेंड अधरिम्म्म्य॥ kYA हो जाएगी जीरो हो जाएगा अधर फेलोसिटी 0 हो एस्चाव the रजी ढी जीडिकर है जब जीरो हो इन फिर जिरो हो जाएगा यू बराबर यहां क्या हो जाएगा टू एस यू बराबर क्या हो जाएगा टू एस यहां से अगर एक बंस्कार बचाथ 2s यू कितना हो गया 100 दिया है 100 का स्क्वायर यानिकी 100 गुना 100 दो कि एस की नहीं दिया है 6 cm 6 cm को मीटर में बदलेंगे तो 6 बटा 100 कर देंगे तो यह कितना हो जाएगा 0.06 काम खत्म अब इसको काट पिट करेंगे तो 100 का स्क्वायर दो से पहले 100 को काट देंगे पचास बार में इसको 6 बनाने के लिए 100 से गुना करेंगे तो 100 उपर चला जाएगा यह 6 बन जाएगा ठीक है तो यह लगभाग काट दूतियां 6 दूसर कड जाएगा यह 50 पचाहां 25 पच्चीस पचाहां 25 पर चार तीन एक चार जिरू चार जिरू यानिकि दूलाग पचास हजार बट्टा तीन यानिकि तीन से भाग देंगे तो यह आठ हजार सोरी कितना आ जाएगा तीरासी हजार तीन सो 233 मीटर पर सेकेंड यह क्या आगया यह आगया तो टो यह बराबर क्या होगा एम कुना एं जो एम कमान निकल जागा एम कितना यह जी पच विएच वट्टा एक हजार बुना तीरासी हजार तीन सो 8333 8333 यहां से तो पांसे कार देंगे यह कर जाएगा दूसो बार में दूसे यह 400 प्लस यानि कि 477 न्यूटन क्या हो जाएगा आपका सही उतर हो जाएगा तो option B क्या हो जाएगा आपका right answer हो जाएगा आसा करता हम यह चीजा कुछ नहीं करना है बहुत easy question है देखिए formula आपको लगाना है V square बराबर U square minus 2S सबकुछ given है M given है M gram में है तो इसे kilo में बदल दी यह 5 बटा एख जाएगा यह 6 cm है तो 6 को मीटर मतल दी 100 से भाग कर देंगा तो 0.06 मीटर आ गया अब यह final velocity क्या है initial velocity U आपको दिया है final velocity 0 हो गया तो यहां से U square बराबर क्या जाएगा 2S अब यहां से तोरण A निकाल लिजिए जब आसद बल निकालना है तो F बराबर क्या होता है M A M आपको दिया है A यहां से निकाल लिजिएगा A बराबर हो जाएगा U square बराबर 2S तो U कितना दिया है 100 तो 100 गुना 100 बराबर 2 गुना S आपका 0.6 मीटर है यहां से आपको A निकल जाएगा A निकल जाएगा तो F बराबर M में M आपको दिया है A यहां से निकाल के आप इसमें गुना कर दिजिएगा आपका आणतर आजाएगा चली अगला प्रशन है यहां ये दू लेंसों की फोक moc दूरी करम से F1 और F2 है और सन्योजन से बने नवीलेंस की फोक दूरी F है तो क्या होगा दू लेंसों की फोकॉस दूरी F1 और F2 है तो 1 बटा एक बराबर हम कहें F1 प्लस एक बटा F2 यहां से क्या जाएगा F1 F1 गुना F2 तो यह हो जाएगा F2 प्लस F1 यहां से F कमान क्या निकल क्या जाएगा F कमान निकल जाएगा F1 गुना F2 बटा F1 प्लस F2 हमारा अंसर क्या हो जाएगा F1 गुना F2 बटा F1 प्लस F2 यानि का option C जो होगा यह हमारा सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला question अगला question है कि किसी मिनार से गिराईगे कोई गेंद यातरा के अंतिन 2 सकेंड में 60 मिटर के दूरी करता करती है तो मिनार की उचाई ग्याद कीजिए मिनार की उचाई हमको ग्याद करने के लिए बोल रहा है ठीक है अंतिन 2 सकेंड में 60 मिटर के दूरी ठीक है मात बातों समझे थोड़ा सा कंसेप्चुल है माल जे यह एक बॉल गिराए जा रहा है ठीक है इनिसियल वेलसिटी यहाँ पर क्या होगा जीरो होगा अब माल जे अंतिन 2 सकेंड में माल जे यहाँ से यहाँ तक दूरी करती है जोगी कितना है 60 मिटर इसका टोटल उचाई हमने क्या मान लिया टोटल उचाई आपका एच मिटर है हमको एच ही निकालना है basically हमको एच निकालना है total distance को हमने h मान लिया है कह रहा है कि on time 2 second में यानि कि on time जो 2 second है इसमें ये कितना दूरी तै करती है तो ये 60 दूरी तै करती है तो ये वाला दूरी इतना जो दूरी होगा यहां से लेकि यहां तक का दूरी h-60 मिटर होगा बात को समझेगा होगा h-60 ये वाला जो दूरी होगा ये वाला यहां से लेकि यहां तक का दूरी h-60 को खटा देंगा तो ये क्या हो जाएगा h-60 अगर हम इसे कह दें ये a कह दें इसको b कह दें इसको हम c कह दें तब a से b तक आने में उस आने पर कितना वेग हुआ होगा एसे b तक आने पर उसकाav 보र्वू छिटि कितना लगा होगा पहले हम ये निकाल लेते हैं बात को आ समझेगे उसके बाद हम क्या करते हैं उसके बाद b esa c तक जाने में कितना समय लगा हम वो वो निकाले जारे है कितना लगा होगा पहले हम यह निकाल देते हैं बात को समझेगा उसके बाद हम क्या करते हैं उसके बाद बी से सी तक जाने में कितना समय लगा हम वह वह निकालेंगे ठीक है अब देखिए भी स्क्वाइर बराबर क्या होता है यू स्क्वाइर प्लस तू जी एच ठीक है लेंगे 292 इसा करें यहां से अगर हम देखेंगे क्यायाँ है फिर आप eight जीरो हो मतनल है यह सो क्या होता है यह स्वाइर के मान हो जाएंगा यह क्या होता है ऑर यहां से यह से अब्यांद हमाएज हम आते हैं है हो यह हो जाएख हो साथ तो भी स्कॉयर कमान हो जाएगा दोस्दूना बीस यह भी का डिरेक्ट यहां मालने वे भी कमान अगर देखेंगे तो भी कमान हो जाएगा अंडरूट दोस्दूना बीस एच माइनस साथ बात को समझेगा थोरा सा इसमें कंसेप्ट है कि आपको समझना होगा पहले ए से बी तक आने में यहां से यहां तक आने में इसको कितना वेरिसिटी लगेगा तो यहां हमें निकाल लिया कि इतना लगेगा अब बी से सी तक आने में समय जो लग रहा है वो आ माइनस 6 इसको किलियर करना पड़ेगा क्योंकि स्पेस क्या है को में 20 अंडरूट अंडरूट 20 एच माइनस 60 ठीक है अब देखिए अब वहां से अब हम वी से सी तक जाते हैं कि वी से सी तक जाने में कितना समय अलगे अब भी हमने क्या निकल क्या जाएगा दो रूट अंडरूट 20 एच माइनस 6 वी का मान हमने इनिसर फेरिसुटी यहां से यहां तक तो हमने निकाल ला उसमें वी का मान फैनल फेरिसुटी जो है वो दो अंडरूट 20 एच माइनस 60 प्लस हाफ जी का मान होता है 10 और टी टी कितना दिया अंतीम दो सकंड तो का स्क्वार चार तो कर दो दूने चार दो सक्वार दोस दूना बीस यह का मान कितना दिया है साथ साथ बराबर दो गुना अंडरूट 20 एच माइनस 60 प्लस यह वह क्तना है 20 20 गुत साथ में से 20 चला जाएगा 40 हो जाएगा क्या हो जाएगा 40 हो जाएगा अब आपको क्या करना है देखिए एक्वेशन आपर यहां आ गया है अब इस एक्वेशन को सॉल्फ कर देना है यहां से एच का मान आपको नि कुनों तरह वर्क किजिएगा तो यह सब हट जाएगा यहां से इसका अंसर आप कमेंट करना है कि एच का मान कितना निकल के आता है चलिए अगला प्रसन देखते हैं कि यदि सरलोलों की लंबाई में एक परसेंट की बिर्धी की जाए तो इसके आवर्थ काल में बिर्धी क्य किसमें लोलों की लंबाई में अगर एक परसेंट बिर्धी कर दिया जाए तो बिर्धी होता है डेल टी अपन टी गुना 100 यानि कि हाफ डेल एल बटा एल गुना 100 तो यहां से क्या हो जाएगा यह तो आपका आजाएगा 0.5 यानि कि 0.5 परसेंट की क्या हो जाएगी बिर् और अगला प्रॉस्ट देखते हैं अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगला प्रॉस्ट नहीं कि निम्न में से कौन से नदी बेसिन विशु की सरवादिक अबादी व वाले इस नदी के लंबाई 2525 किलोमेटर हैं भारतिय समिधान के अंतरगत अलपसंख्यों के हीतों का सब्सक्राइब नहीत होता है तो यह अनुछेद 29 का अंतरगत नहीत होता है तो आप्शन B जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा अनुछेद 29 के अंतरगत भारत के पर उपराश्टपती का चुनाव निम्न में से कौन करता है तो भारत की उपराश्टपती के चुनाव जो होता है संसत के दोनों सब्सक्राइब करते हैं तो आप्शन C जो है आपका राइट अनसर हो जाएगा और विदूत चुमक्य प्रेरन में प्रेरिद विदुत वाहक बन से निम्न से सवतांत्र होता है कि से सवतांत्र होता है से कुंडली की पर्षिर कॉत्त तो हा हो ता है आपका सवतांत्र होता है जोए बराबर minus N D5 by DT यहां से E जो होता है विदुत वाहग बल होता है यह D5 जो होता है यह flux में परवर्तन होता है और N जो होता है फेरो की संख्या होती है और DT जो होता है समय अंतराल होता है यानि क्या होता है? समय होता है चलिए अगला प्रस्न देखते हैं अगला प्रस्न है कि दो समान दर्मान के पिंडों के बीच लगने वाले बल एफ है यह 25 परस्न दर्मान एक पिंड से दुसरे पिंड में अस्तानांतरित कर दिया जाए तो नया बल क्या होगा? गुर्तो कर्षन बल जानते हैं क्या होता है एक बराबर जी, M1, M2 बटा, RS कर होता है यहां इफ जो होता है यह डिरेक्टली परपोस्नल टो M1 और M2 कर होता है बात को समझेगा अगर एक में 25 परसंट कम कर दिया जाए दूसरे में 25 परसंट बढ़ा दिया जाए अस्तानांतरित करने का मतलब यहीं नहोता है जाए कि एक में कम कर दिया गा दूसरा में बढ़ा दिया बात को समझेगा अब माल लिजिए अगर हम कहां कि M1 से 25 परसंट कम कर दिया M1 में अगर आप 25 परसंट कम कर दिया 25 परसंट 25 M1 कम कीजेगा यह क्या जागा 25 चोग के 4 हो गया यानि कि 4M- M1 यानि कि 3M1 बटा 4 25% का मतलब ही होता है 25 बटा 100 यानि कि 1 बटा 4 बात को समझेगा अगर M2 में 25% बहा दीजेगा तो हम कहां कि 1 बटा 4 M2 बहा दीजेगा तो इसकितना हो जाएगा 4-5, 5 M2 बटा में 4 हो जाएगा तो नया बल क्या हो जाएगा यानि कि F1 बटा F2 जो है यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा M1 इंटू M2 बटा 3M1 बटा 4 इंटू 5 M2 बटा 4 M1 M2 कट गया पांतिया 15 बटा 16 यानि कि यह क्या हो जाएगा 16 बटा यह हो जाएगा 16 बटा 15 तो f2 कमान क्या हो जागा f2 कमान हो जाएगा 15 बट्टा 16 f1 क्या हो जाएगा 15 बट्टा 16 f1 तो option c जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए यह formula आपको याद होना चाहिए एकल है नाइलन 16 एकल खरकिस के तो 16 डाय एक सेन तथा 16 डायमलका होता है तो option c जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा अगर पॉलिट पॉलिमर अगर रबर होता है तो मोनमर आइसो प्रॉपीन होता है टेफलोन अगर पॉलिमर होता है तो टेट्रा फ्लॉरो इथेन उसका यह होता है आपको शही जाएगा अगरर वहनों के सही नहीं है सही नहीं तो एक हमिउन वीडु आक्सिजन अस्मिद्व ऩाले От cả फ्रॉपी आपका सही नहीं है पॉस्तन बी जो है कि आपका right answer हो जाएगा मैंग्रो बन की कुछ विशेस्था है जैसे मैंग्रो लवंद सहिष्न जरीबुटी होते हैं मैंग्रो बन तट्रिखा को बनाए रखते हैं और अपर्दन को कम करते हैं वे हिमांग तापों को सहन नहीं कर सकते हैं अज जिन अस्थान पर मैंग्रो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगला प्रस्न है कि पहली मानोव विकास रिपोर्ट संजुक्त राष्ट विकास का अच्क्रम दोरा वर्स डेस में परकासित किया गया था तो यह कब परकासित किया गया था तो अप्सन बी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और मानोव विकास के अधारना पहली बार पाकिस्तानी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रॉसन है कि डैस भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट अंसर हो जागा राष्टिये मार्ग राजमार्ग साथ का नाम बदल कर राष्टिये राजमार्ग चोगालिस कर दिया गया था इसकी कुल लंबाई की बात की जाए तो 3745 किलेमिटर इसकी लंबाई है और भारतिय राष्टिये राजमार्ग अधिनियम 1988 के तहट इसका नाम बदला गया है मेंडल के नियम सरपर्थम किस वर्स परकासित किया गयते हैं तो मेंडल क परकीत में से क्या एक एस्टर है एस्टर की बात की जाएं तो CH3COOC2H5 जो होता है यह आपका एस्टर होता है तो option C जो है आपका राइट आंसर हो जाया गया इसका जो आई यूपीसी नाम है इथाईल एसिटेट इथाईल एथाईल एथाईल एथानुएट बोला जाता है नेर्ड में से कौन साता कमरे के ताफ पर एक अभिलाक्षिनी गंद युक्त हरी पिली गैस के रूप में परजुक्त होता है तो क्लोरीन जो होता है कमरे के ताफ पर एक अभिलाक्षिनी गंद युक्त हरी पिली गैस के रूप में होता है तो option D जो आपका सही उतर हो जाए जिसका किस रोग किया जाता है जह किस रोग से रोग्यों को सहायता करता है तो यह आपकाता कर जैंसर हो जाया चलिया आग़ बढ़ते हैं कि परक् coy चार लोगुतों सब्सक्राइब कर पाने का जनुब जरूरत चीज तो option B यहाँ का आपका सही उत्तर हो जाएगा है अगला प्रस्ण देखते हैं कि नीला थोता का रसाइनिक नाम क्या होता है तो नीला थोता का रसाइनिक नाम copper sulfate होता है तो option A जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा है नीला थोता का रसाइनिक सुत्र जो है CUSO4.5H2O होता है ठीक है चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण के लिए हम आगे बढ़ेंगे और अगला प्रस्ण यहां आपका देखेंगे कि भारत के नए राष्टपती द्रौपदी मुर्मूर का जनम भारत के किस राज में किस राज में हुआ था तो इनका जो हुआ था नहीं इसको उपर भी कोश्ण है से नहां रुके रुके लुए dye fellows Uhr21 के 31 सरस्ति सभान के लिए er रामदरसद सब्सक्वान को दो यह किसे चुना गया है तो ऑप्शन दरास्मिशा को चुना गया है तो और बारत का नए राश्यपति दृरववद्य मुर्ववक जरनभ भाहरत के किस राज में भवा था तो यह आपका उडिसा में हुआ है तो option B आपका राइट अंसर हो जाएगा और परतिष्टित प्रितिजगर आर्किटेक्चर पुरुसकार 2021 किसे दिये जाने की घोसना की गई है तो एनी लेकिटोन और जिन फिलिप को जिन फिलिप वसल को देने की घोसना किया गया है तो option D यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और मिरिदूतक और सिलेसोतक उत्तकों के परकार क्या है तो यह सरल अस्थाई होते हैं तो option C यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्वन है कि जब oxygen के अनुपस्तिती में सोसन होता है तो इसे डैस कहा जाता है जब में डैस नामक एक तरल मैट्रिक्स होता है जिसमें लाल रक्त कनिकाएं स्विफ्ट रक्त कनिकाएं और प्रेटलेस तैरते हैं तो क्या होता है प्लाजमा होता है तो option B जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा प्लाजमा संपुन दूधिर का 50-60% भाग होता है और प्लाज जनित नहीं है तो यह तपेदित की रोग जो होता है यह विसानु जनित रोग नहीं होता है तपेदित जो होता है यह च्छाय रोग होता है जिसे माइक माइको वैक्टरियम टूबर कोलिसिस नामक जिवानों से होने वाला यह रोग होता है निमलिखित में से किस प्राणी क के हिर्दे में तीन परकोष्ट होते हैं तो सालमेंडर प्रानी के में तीन परकोष्ट का हिर्दे होते हैं तो option c जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा उभैचर मतस और सरसिर्क वरकमद का वर्ग हैं एमस डॉस का अपरेटिंग सिस्टम है जिसमें होता है एमस डॉट जो है यह ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें कमांड लाइन इंटरफेस होता है तो option d यहां पर आपका सही उतर हो जाएगा अचाहिए तो आप दूसरा आगे चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन है अगला कोश्चन आपका यह रहा अगला कोश्चन है कि बारह हुए सिनियर पूरुस होके रास्ट्रे होकी पर कि पर में ज Sasky सीप किस्टिम ने जीती है तो यह आपका हर्यानर्ण से अपका सही उतर हो जाएगा वैक्षिन पास्पोट स्रूफ करना तो कौन सा है실 इज्डाहील है अप्जन आपका सही हुआ गतला पॉसं कि परधान मंतले ने अको सघ्क जाय का तो इअपके मुखत किया गया है वह घ्र तो सही उत्तर हो जाएगा अगौल अप्षन कि कि पहली Social Media site कौन सी थी तो पहली Social Media site जो थी यह 6 degrees था तो option B जो आपका सहीवतर हो जाएगा 6 degrees social media site 1997 में शुरू हुआ था और इसके स्थापक जो थे एंडोयो वेंड़िडिच थे चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है कि लेट का रशानिक परतिक क्या होता है तो लेट का हम रशानिक परतिक फिवी से डिनोट करते हैं आप्शन B जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और ब्रेसी का कमपेस्ट्रिस किस पौधे का बानसपति नाम है तो यह जो है सर्सो का बानसपति का नाम क्या है ब्रेसी का कमपेस्ट्रिस कमपेस्ट्रिस जो है यह सर्सो का नाम है और अगला कोशन देखते हैं और यह अंतिम कोशन है कि डियाडियो द्वारा निर्मीत इनमें से कौन सी मिसाईल हवा से हवा में मार करने के करने में सक्षम मिसाईल है तो यह अस्त्र जो है हवा से हवा में मार करने के लिए सक्षम मि हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें मैं ऐसे ही वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होता रहूंगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद आपके सामने यह रहा है पहला कोशन है कि क्रिष्ण देवराय-1 से संबंदित थे तो क्रिष्ण देवराय यह पंद्रह सो नो से लेके 1529 तक इन्होंने सासन किया था चलिए अगला प्रस्ण है कि भगवान सीव को चलिए भगवान सीव को समर्पित कंदरिया महादेव मंदिर का निर्वान डैस के सासक धंगदेव द्वारा लगवर 999 में कराया गया था यह कब कराया गया था तो कि आपको चंदेल राजवंस के सासन काल में कराया गया था तो ऑप्शन वी जो है आपका राय का अंसर हो जागा देखिए हम लोगों को थोड़ा स्पीट चलना होगा क्यूंकि प्रस्ण इसमें बहुत सारा है मान के चलिए कि 200 कोश्ण है तो इसमें समय तो लगेगा ही भा से अधीक होता है जो अगला प्रस्ण करते हैं देखते हैं अगला प्रस्ण है कि वह बल जो प्रीचिवी के अपने धूरी पर घुर्ण करने के कारन होता है और हवा के दिशा को परभावित करता है कि रॉन करने पर होता है और हवा के थिसा पर प्रफिवर्द करने के लिए के लिए होता है घुकिना म्याइध कि इसे द्धु प्ररस्तूत कूप होता है दाद का सुत्र जो है एक बेस्क में कितना होता है कितना इंसेजर होता है कितना के नाइन होता है कितना प्री मोलर होता है कितना मोलर होता है तो एक बेस्क का पुछ रहे बेस्क का होता है आई आपका कैनाइन होता है टू आधिनियों जो होता है जो फर्थी tutte नुटेंये Şu ँफकेंध्यों डू लागू होता है जो चली अगला प्रास्ण हम 1881 में लागू हुआ था आपका राइट अंसर हो जागा इस अधिनियम का संसोधन जो हुआ था 1987 में हुआ था सीधी सरग पर चलती हुए किसी कार की चाल 10 सेकेंड में 20 किलो मिटर पर ती घंटा से 50 किलो मिटर पर ती घंटा हो जाती है उसकार का तोरण क्या समय कितना लगा जी 10 सेकेंड इनिशियल वेलोसिट्य कितना है 20 किलो मिटर पर ती घंटा इसे मीटर पर सेकेंड बदलने के लिए 5 वट्टा 18 से गुना करेंगे यह हो जाएगा 20 माचे 100 वट्टा 18 यानि कि 50 वट्टा 9 मीटर पर सेकेंड क्या हो गया 50 वट्टा 9 मीटर पर सेकेंड ठीक है दूसरा है 50 किलो मिटर यानि फाइनल वेलोसिटी जो है अंतिम वेलोसिटी 50 किलो मिटर पर ती घंटा है इसको भी मीटर पर स तूरण क्या होता है जी तूरण होता है भी माइनस यू वटा टीब जयानि फाइनल फ्रिकलिकल इसल म। यह वड़ीसिती बटा समय म।ड़्यक क्या करने फाइनल फीस बटेश्टी क्टना आगे 10 वड़ीकल शेलग लियुटकल दोस गुना नो यही हो गया काट देजे पांदू नी दोस पांच से कर जाएगा पंद्रा पच्छा पच्छा पच्छात्तर पंद्रा बट्टा अठारा यानि काटिएगा तो 0.83 मिटर पर सकेने स्वाइर कास पसा जाएगा तो आप्शन C जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि हाइड्रोकलोरिक दाप के सिधान का फ्रतिबादन कित था तो आप्शन D यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चली आगे बढ़ते हैं और अगला क्योशन देखते हैं अगला कोशन है कि दुनिया के सबसे बड़े बांधों में से एक हीरकून बान डैस नदी पर इस्तित हैं तो हीरा कुण बान जो है यह महान नदी पर बनाया गया है तो ऑप्शन सी आपका सहीवत्तर हो जाएगा और डैस द्वारा नाग्रिकों के मौली कर्तब को भारतिय समिदान में सामिल किया गया है तो यह 42 समिदान संसुद्धन अधिनियम सक्तियों से संबंधित रखता है तो अनुछे तिर्पन जो है यह संक के कारिशपाली का सक्तियों को से संबंध रखता है तो आप्शन सी यहां पर आपका सहीवत्तर हो जाएगा अगला प्रसन है कि 50 वोल्ट की बैटरी को 10 ओम के परतिरोद के सिरों के भी जोरा जाता है त हम जो के बैटरी का विवांतर यहां पर दिया है कितना प्चास यानि की कैपिटल िकर गजो मां दिया है यह पका पचास दिया है और जो हम से पूछा बैटरी का आंतिर्प्रतिरोद निकालने के लिए आई बराबाभर इबट्टा और प्लस यही फर्मूलर लगाते हैं तो आई कितना दिया है? 4.5 यह कितना दिया है? 50 दिया है रेज्टेंस आपको 10 दिया है small r का तुमान आपको निकलना है small r का निकल जाएगा 10 को 4.5 से गुणा करण तो यह हो जाएगा 45 प्लस 4.5 R बराबर 50, 50 इदा घट जाएगा तो 4.5 R बराबर 50 में पहतर जाएगा 5, यानि कि R का जुमान होगा, वह आपका 5 वट्टा 4.5 होगा, भाग देंगे तो 1.11 के असपास आजाएगा, तो option D जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रस्न है, कि वायों के साथ काचUST काच वो पानी का परतनांक क्राम से 3वटर 2 और 4वटर 3 है, तो काच अगर देख्विए, म्यू म्यू הג कमाद कितना दिया है, 3वटर 2, म्यू एल कमान जो है चार बट्टा तीन तो अगर हम निकालने डारेक्ट हम लिख सकते हैं कि म्यू एजी बट्टा म्यू यानि कि लिख दीजिए तीन बट्टा दो बट्टा चार बट्टा तीन यानि कि पहले का परता नाएं बट्टा दूसरे का परता नाएं ठीक है तो यह तो आपको काट दीजिए कितना हो जाएगा दूचों के आठ रिश्टी से पिरीत मनुस्ष 2-D 2-D-1-2-D-2-D-2-D-1-D-1-D-2-D-1-D-2-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D-1-D यानिकि अगर सेंटिम्हुट इंटहें यहां कितना मैं जया पाइस-संटिम्हूरजंगय मैंने का अधनी सकते हैं नि इंखाल सकते हैं तो एक वठा 50 बराबर एक वठाइटु और भी मनस चैनल यह को इधर कर देंगे यह बव्ठा युबराबर एक वठाइब कार्ण डलसे है पुठास तकिस गथ 1986 25 myself स्सकूंच 2250 सको पचास 5 Mr. यानि कि यू कमाल क्या जाएआगाा तो option B जो है इस आपका सहीवतर हो जाएगा. अगला प्रासन है कॉर्पास लिटछन दोरा स्त्रावित हर्मून होता है तो इस कि आपका सहीवतर हो जाएगा. अगला प्रसन है कि पी परकार का और चालकों का धारा परवा कहां होता है तो पी परकार का और चालकों का धारा का परवा जो होता है फोल दुआ रहा होता है तो option B आपका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रस्न आपके सामने ये रहा ये रहा अगला प्रस्न है कि निवल राष्टे उत्पाद की गन्ना डेस से मुलहस घटा कर की जा सकती है ये सकल राष्टे उत्पाद से मुलहस घटा कर की जा सकती है तो आप्शन दी यहाँ आपका सही उत्तर हो जाएगा यूनेस्को क मुख्याले पेरिस में इस्तित हैं तो option A जो है आपका सही उतर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि पीली करांती इन में से किसे संदर्भीत करती हैं तो पीली करांती तिलहन उत्पादन से हैं तो option C आपका राइट अंसर हो जाएगा मान्चित्र या चार्ट पर मौजूद एक काल्पनिक रेखा या एक रेखा जो समुद्री जैसी जल सता के नीचे समान गहराई वाले सभी बिंदुओं को जोड़ती है उसे क्या कहा जाता है तो उसे आइसो बात कहा जाता है तो option B यहाँ पर सही उतर हो जाएगा अगला प्रस्न के किसी माध्यम में तरंग चाल 960 मीटर पर सकेंड है यदि माध्यम के किसी बिंदु से एक मिनट में 3600 तरंग की गुजर रहे है तो तरंग का तरंग दर्ग क्या हो जाएगा भी कितना है जी भी 960 मिटर पर सेकेंड है आविर्थी कितना है आविर्थी आपका 3600 है 60 मिनट में तो 60 से भाग दे दीजे यानि कि कितना हो जाएगा 60 हर्ज हो जाएगा भी बराबर होता है एन लेम्डा लेम्डा बराबर क्या हो जाएगा भी बट्टा एन यानि कि 960 बट् आगला प्राशन है कि एक कन 36 दिशा से 60 डिगरी के कौन पर 14 मीटर पर सिकेंड के वेक से परछेपित दिया गया पत के उस्तम बिंदु पर कन के वेक का मान और दिशा क्या हो जाएगा शाठ डिगरी के परमान यह एक कौन को फेका जा रहा है ठीक है इसका जो एंगल होगा फेका जाएगा तो यह कितना होगा सब्सक्राइब तो उस्तम बिंदु पर उर्द्वारदर वेग क्या हो जाएगा उस्तम बिंदु पर 36 वेग क्या हो जाएगा सब्सक्राइब तो यह सब्सक्राइब करन के परकिरिया में किस आम का परियोग किया जाता है तो एनिदु परकिरिया में तनुस्तम फिरिक अमन का परियोग किया जाता है तो उप्सन बी जो है यह आपका सही उतर हो जाएगा और सुध करवन को डैस पर संसलेसित करके हीरा बनाया जा सकता है तो सुध करवन को अक्तिधिक उच दाब और उच तापमान पर जानी के ऑप्सन सी उच दाब और उच तापमान पर संसलेसित करके हीरा बनाया जा सकता है जब हीरा को 733 डिग्री पर गंपिया जाता है तो यह जल कर करवन डाय एक साइब बना लेता है तब बिल्कुल भी राक नहीं बचता है इस परकार के हीरे 100% करवन से बने होते हैं अगला प्रस्ण है अच्छा यह रिजनिंग का हो गया आगे बठते हैं अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण आपके सामने यह रहा कि कौन सा राज 2021-22 फसल वर्व जुलाई जून में भारत में सब्जियों का सिर्ष उत्पात बन गया है तो यह कौन सा राज है तो यह आपका उत्तर परदेश तो Option 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा लियाडियों ने कहां Solid-Fuel, Dacted, रेंजेट, तकनीप का सफल पर इक्षन किया है तो यह आपका चांधि पूर में दिया है तो Option 2 आपका सही उत्तर हो जाएगा और आजाद भारत में जन्म लेने वाले जेस के पहले रा प्राश्पति कौन थे या हैं तो यह आपका हो जाएगा द्रॉप दी मुर्मूर तो ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा और जल अगुलंसिल पधारतों की मिश्रम के भारी अगुलंसिल घटकों का नीचे बैठ जाना क्या का लाता है तो यह अवसादन का ल शुडोपिया डैस पर मौझूद अंगुली जैसे आकृति वाली संद्चनाय होती है तो ऑप्शन यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और गोल्ग्रीमी में इनमें से कौन सा तंत्र मौझूद नहीं होता है तो गोल्ग्रीमी में स्वासम तंत्र जो है यह मौझूद और पादफ उत्तकों के संभन से कौन सा कथम के संभन में देखा जाया जाया दोनों दिशाओं में अस्त नांतरित हो सकती है यह आपका क्या है कथम घलत है आपका से अधर हो जाएगा जाय एगा चार प्रकार के कोशगाओं का बना होता है अगला प्रैस्टन है कि मानो शरीर के कौन सद्व मूख अंगों में काफी मात्रा मेंtransffic चुमवकिय छेतर उत्पन होता है हिर्दय और मस्तिक जो होता है इसमे gir biz चुमवकिय छितर उत्पन होता है तो option C यहाँ पे आपका right answer हो जाएगा और अगला प्रसन किस आर्मोन के अस्तराव के कारण हिर्दे की धरकन और सोसंदर में एक साथ बिर्धी हो जाती है यह adrenalin जो होता है adrenalin के कारण ही मानों के सोसंदर और धरकन में एक साथ क्या हो जाता है बिर्धी हो जाता है तो option A जो है यह आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन है कि टिल वी वी नाम पुष्टव के लेखा कौन है तो टिल वी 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 पुष्टव के चंदरकांत लाहरिया रंदीव गलरिया गगंदीव का अंग्यान की यह सभी है सही उत्तर हो जाएगा और किस भारतिय मुल्क अमेरिका को उप राश्पतित कमला है रिस का कर्चकारी सचीव और रक्षा सलाकार ने जूप किया गया है तो यह सांती सेटी क्रूम तो ऑप्षन डी आपका सभी उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि किस के नर्शासित परदिश के ग्रामिन विकास और पंचायती राज विभाग ने जन निगरानी आप लॉंच किया है जन निगरानी आप लॉंच जो है जम्मू कास्मिर में किया गया है तो ऑप्षन बी आपका राइट अंसर हो जाएगा और निदर लेंड में आजो जीत वर्ल्ड पुलीस एंड फायर गेम्स में आइटी वीपी की किस भारतिय महिला सिपाई ने दू रजत और दू कांस पजत जीती है यह सीमा यादव ने तो ऑप्षन बी आपक आपका सही उत्तर हो जाएगा सोडस अधरिकारी संख्या पधिती में कितने भीन प्रतिकों का उप्योग किया जाता है तो यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि वह सिस्टम प्रोग्राम क्या कहलाता है जो किसी निर्देश को एक ही समेष्भांतीत और न कि भारत में इस्तितऊं के अंद्र का नाम बताए जिसका उप्विव उग्रहों को परझेपित करने करने के लिए किया जाता है तो उग्रहों को परचेपित करने के लिए किया जाता है तो option c आपका राइक crosr系 हो जायेगा और अगला कोश्यएन glamour 1ों के बारे में सही क्या जाएगा मैंगरों 3 करते हैं यह क्या जाएगा ये किया जाएगा यश ही नहीं होगा Traffic 수 to do 25 अब हम क्या देखने वाले हैं सेटतीं देखने वाले सेर्थितिन का पहला कोश्टन के सामने रहा , वीडियो अच्छाव लगी तो लाइक हो जरूर कीजिए गा। कि भारत में उन्लाकोश्टन कि भातшьानकाली शीला चितrकाली युद्या काल कि युद। तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रस्वन सन 1944 में भारत के बड़े दोगपतियों ने एक जुट होकर सुतंचा मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थवेश्टा के एस्तापना के लिए एक संजुक प्रस्ताव का मसादत त्यार किया था उस मसादे को इस भान से जाना जाता है तो उस मसाधे को इबंबे प्लान के लाओ सगता है तो Option डी आर्फ का सही उत्तर हो जाएगा चली है के अगला प्रश्री है कि पृसीद बर्मॉंडड़ क्या यह इन्यंगल कहा स्थीथ है था इस आप इस तो इसले स्इonne हो जाएगा और 55 किलोग्राम का इक बेक्ती अपने सीरफ पर 20 किलोंग्राम का एक निकाय रखता है, गृत के ब्रूत उसके डिवरह किया गए कार्ज क्या हो जाए, क्या होगा जब वह 20 मीटर की दूरी ते करेगा, डबलू बराबर क्या होता है, डबलू बराबर होता है, एफ एस कॉस ठीटा क्या होता है एफ एस कॉस ठीटा अगर वो 20 वीटर के अपने सीद पर रखा है तो यहां पर क्या हो जाएगा यहां एफ इस पर पर मने एफ जो है लंबवत हो जाएगा इसके तो कॉस नबे डिगरी का मान क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा उसके दिया क प्रवारा रोगिये को दांतों के बरे परतिवीम देखने के लिए किस परकार के दर्पन का प्रयोग किया जाता है तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा तेकि आपका प्रयोग कहां कहां किया जाता है हजामत बनाने वाला जो दर्पन होता है वह सौर भट्टियों में सूर्ज के परकास को केंद्रित करने के लिए यह होता है दंद बिसे से एक आँख कान और नाख के डैक्टर भी अवतन दर्पन का प्रयोग करता है तोर्च सर्च लाइट में अवतन दर्पन होता है वहनों के आगे वाला जो दीप होता है अगर दीप में और प्रावर्तक दुर्वीन में भी किया जाता है उत्तर दर्पन का परयोग गाड़ी के साइड मीरर के पीछे जो आती गाड़ी साइड मीरर जो होता है जो गाड़ी को पीछे देखता है उसमें किया जाता है सवारी बस में स् तो दर्पन का पर्योग किया जाता है अगला प्रस्न है कि पर्तिरोध आर आर ओम वाले एक्तार को दस बराबर भागों में काटा जाता है फिर इने समांतर में जोरा जाता है तो नया पर्तिरोध क्या हो जाएगा R ovale 10 R ovale 10 कotई यहा तो कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा कितना हो जाएगा वह आपका परточिलों देखा जाए R ovale R ovale R equivalent 1 बटा R1 1 बटा R2 वैसे 10 तक जैएगा तो इन निचबा R हो जाएगा उपर क्या हो जाएगा यह आपका दस हो जाएगा दस तक जाएगा आरों वाले तार को दस बराबर भागों में दस बराबर भागों में को रहा है तो ये दस बराबर भागों में आरों वाले को दस बराबर में तो ये आर तो बिस होगा ही ये दस गुना दस हो जाएगा एक्विलेंट क्या हो जाएगा आर सो बट्टा र हो जाए और इक्विलेंट जो होगा यह आर बट्टा सो हो जाएगा तो अगला प्रस्न है कि एक सुचाला कंडॉक्टर साथ माइक्रो धारा का प्रवाहन करता है जया च्छाला को अनवर्स्न का प्रवाहन च्छेत्पड यानन 10 दूद माइन 6 मिलिवीर हो जाएगा अब धारा के घना प्रवाहन करता है आई बट्टा यानके कर देजिए 6 मुना दस के पार माइनस तो साथ बट्टा 30 गुना 10 के पावर माइनस 6 ये कर जागा 32 साथ यानिकि दो आमिटर पार मिटर हो जाएगा तो आप्शन B आपका सही बतर हो जाएगा अला प्रस्न है कि हवा में निश्चे दूरी पर इस दो बिंदू आवेस बल एक के साथ एक दूसरे को भी करसित करते हैं यदि आवेसों क आपका सही बतर हो जाएगा अगला प्रस्न है कि नाभी की आमलों में मौझूद नाइट्रोजन ये छर्कों का एक समुन निवर्खित में इस समुन में पिरा पिरिमीडनों की कुल संख्य क्या होगी यूरेसिल ग्वैनिंग थाइमिन एडिमिन साइटूसिन तो इसका संख जो होगा यह तीन हो जाएगा तो ऑप्सन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा चली आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्न देखते हैं अगला प्रस्न है कि माल्दीव गन्राज जिसे माल्दीव माल्दीव द्यूप समूं भी कहा जाता है यह उत्तरमद डैस में स् इनमा सागर में स्थीद तो ऑप्सन यह आपका राइट आंसर हो जाएगा और अगला प्रस्न है कि भारतिय समिदान का कौन सा अनुछेद उच्छ नयालियों के नयाधीसों द्वारा सपत या पर्दिक्यापन से सम्वंदित रखता है तो ऑप्सन भी यहां पे आपका स्री करने का उद्देस क्या होता है तो इसका उद्देस होता है जो अन इसक लिए करना होता है जो सवाब प्रकृतियों के नुक्सान के कारण स्पथियों के सतंव औस स्ट्व और शुच्छ हैं इन सभी के लिए किया जाता है तो option D आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रसुन है कि रिडियो धर्मी 6 इस्तरांग पर तपमान का परभाव क्या परेगा तो रिडियो 6 इस्तरांग तपमान बदलाव से और परभावित रहेगा क्या रहेगा जा बदलाव से और प क्षय जिए सब्सक्राइब गजा परियावरन और वन के शंदर में डब्ली सीवी का पूंडुक्या था वायल- लाइफ क्राइम कंट्रोल भी रूरो तो then option A राइट प्रस्वन हो जाएगा प्रस्ट हैं किने मिखित में से कौन सा कतन टेरिलीन के संब्ध में गलत है परि टेरिलीन को परिवर्धन बहुं लखी करन्द वरा तैयर किया जाता है यह कथन क्या है आपका बिल्कुल सही है प्रस्थ हो जाएगा और अगला प्रस्वन द लाता है तो आप्शन B आपका राइट अंसर हो जाएगा और महाराष्ट के परंप्रिक लोक रंग मच का नाम बताइए तो यह तमासा जो है महाराष्ट का परंप्रिक लोक रंग मंच होता है तो आप्शन C आपका राइट अंसर हो जाएगा और चन्रमा को अपने धूरी पर एक चकर पूरा करने में कितने दिन लगता है तो चंद्रमा को अपने धूरी पर एक चकर पूरा करने में 27.333 दिवस लगते हैं तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रवस नेक निम्रिकित में से कौन भारत में विक्सित चावल की एक संकर किस्म है चावल की एक संक करने लिए फिट किरी का परियोग किया जाता है तो option C यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और कीन का कारवनिक योग्योगों के नाम में पढ़ते अल जुरा होता है और जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा और परकास के साथ घटक रंगों में परकिर्यों की क्या स Hide S seus द्वारा किया गया था سर आजिए प्रामानुनों ढूल निघ्ला कि होती था शनिर आपको से पौथ्यों करता है जल का परिंगा शनिर तो option D जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ट में देखते हैं अगला प्रस्ट है कि भारत के किस राज में F.I.H. पुरू सौकी बिसकप 2023 का आयोजन जो है ये किया जाएगा ये आपका उड़ीसा में किया जाएगा तो option C आपका स किस फिल्म ने बेस्टिंशंग का आवार्ड जीता है ये नमाड लाइन ये जीता है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएESaben होजाएगा और वाएव कोस का चार्ज गयसो कि अदर पर आवाले अस्थान एक सता है अस्थान पर उक सब्सर परदान करना होता है तो option D आपका right उन स हो जाएगा, अगला परस्क है, कि निमनीखीत में से किस पादक समुओं में फ़ल का अंदर वीज मोझूद होते हैं, तो अप्षन ये आपका राइठ आइट धाइगा, और निमनीकीत में से कौन सर पौध़ा, थेले फायटा की बात की जाए, तो फिंटरेवत्या प्रस्क न पॉलिस के गोव ऑप उसके कारण के नहीं सभी नहीं से किकलेशाज पनीलिक्स तर्फ है और प्रूजित प्रूग्स के करण works आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसंद आपके सामने यह रहा किस राज में चिठी रई उत्सो मनाया जाता है तो चिठी रई उत्सो की बात की जाए तो यह तो मिलाडू में जाता है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और केंद सरकारदवार किसे आपसक वस्तु घोसित किया गया है तो सोया मिल को आपसक वस्तु घोसित किया गया है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और T21 तराश्टे किर्केट में भारत की ओर से सतक बनाने वाले चोथे बल्लेबाज क की गई है तो यह नरेंदर मोदी को आपका स्वयूत्तर हो जाएगा और भारत की दूसरी महिला और पर्थम महिला जन जाती राष्टपती कौन है यह दुराबदी मुरुमुर है तो आपका राइट अंसर हो जाएगा चलिए अगरा प्रसन देखते हैं कि कंप्यूट्री के सं प्रोग्राम पर जाने के लिए निम्रिखीत में से किस कीबूट का सौटकॉट उप्योग करते हैं तो आल्ट शिफ्ट प्लस टैप कीजेगा तो आप पूर्मे खोलेगे प्रोग्राम पर जा सकते हैं तो आप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसन है कि यूपद नाम पत्ति का जनक माना जाता है या कैलिरोस लेनियस को माना जाता है और आपका राइट आंसर हो जाएगा यह सेट तीन जो है यहां समाथ हो गया अब हम आगे बढ़ते हैं सेट चार की वीडियो अगर आप सब अच्छा लगे तो लाइक करते रहिए और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए चलिए अगला प्राशन है कि कलहन की राज तरंगिनी में डैस पर सासन करने वाले राजाओं के इतिहास का संस्कृत भासा में वर्नर किया गया है उसे क्या कहा जाता है तो यह कस्मीर पर आपका राइट आंसर हो जाएग कलहन की राज तरंगि में कस्मीर पर सासन करने वाले राजाओं के इतिहास का संस्कृत भासा में वर्नर किया गया है कलहन ने 1149 एसु में राजा जैसिंग के सासनकाल में राज तरंगि पुष्टक को पूरा किया था महात्मा गांधी ने रॉल 8 सत्यागरा किस वर्स महात्मा गांधी से रिलेक्टेट एक ही पेज में सारा कोश्टन दिया गया है तो आप उस चीज़ को एक बार पहलेंगे यह आपके लिए बिटर होगा निमलिखित में से कौन सा कारण सर्दियों में भारत को उत्तर पच्छिम भाग में बारिस का कारण बनता है यह सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि समुद्री सेवाल की दिशा के लंबो दिशा में कमपन करते हैं तो आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि समुद्री सेवाल का अभी लाक्षिने की रंग लौकों में मौजुद वडनकों पर निभा करता है इनमें से कौन सा वडनक सेवाल के हरे रंग का उधारन होता है यही आपका उधारन होता है तो सही उत्तर हो जाएगा तो प्रोटिन को प्चाता है यह आपका नियंतृतत होती है, तो यह आपका मेडूला दोवारा यह नियंत्रित होती है तो option D जो है आपका right answer हो जाएगा यदि किसी व्यक्टी को दूर की बस्तुए असपस्टूप से दिखाई नहीं देती है तो उसे कौन सा देश्ट्री दोस है और इसे कैसे सही किया जा सकता है तो उसे निकर देश्ट परियोग करना चाहिए तो option B यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्न है आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्न देखते हैं कि निम्न में से किस मिट्टी के कौनों का आकार सबसे छोटा होता है तो किले जो है यानि किले यानि कि बसं मिट्टी का आकार सब सामिल किया गया है तो यह 42 समिदान संसुद्ण के द्वारा मौली करतब को सामिल किया गया है तो option A आपका राइट आंसर हो जाएगा बारती समिदान के कौन सा अनुछेद राज्यों के लिए उचने आलो से संबंदित रखता है तो अनुछेद 24 जो होता है राज्यों के ल का रण होता है तो option B आपका सही उतर हो जाएगा चालक के अंदर इलेक्ट्रोन की गति होती है चालक अंदर इलेक्ट्रोन की क्या क्या ढूब है यह दिट्रिफ्टिंग ब्लाजाती ययानि अप्वाक्स द्रेप्चित में क्या इन्गा पीसे कौन सा कैंसर का इलाज सकते हैं कि अप्टन भी जो होता है यह नहीं है आपका राइटा अंसर हो जाएगा अगला प्रसंद आपके सामने सब्सक्राइब करने के लिए परयोग कि जाने वाला एक प्रसों भूर्ण निदान परुच्छंग डैस पर अधारित होता है तो यह आपका अप्शन यह आपका सही उतर हो जाएगा अगला प्रसों है कि जैविक वर्वी करन के पदानुकरम का सही करम क्या है जैविक वर्वी करन का पदानुकरम का सही करम की बात की जाए तो जगत संग वर्वी गन कूल वंस जाती होता है तो आप्शन C जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और किसी जीव में केंद्र यहने के एक पुन सेट को क्या कहा जाता है दे कुर सेट को जिनोम कहा जाता है लिए अगर बढ़ते हैं देखते हैं अगला प्रश के सामने यह रहा अगला प्लशन है कि आर्थिक सर्विक्छन 2021-20 कि अनुसार उक्त वर्स के दौरान डैस छेत्र ने भारत के सकल घरेल उत्पाज यानि जीडिपी में सरवाधिक जुगदान दिया है तो यह सेवा ने दिया है सेवा छेत्र ने तो आपका स्यूत्तर हो जाएगा और कंद्रिया महादेव मंदिर किस मंदिर समुझ से समंदित ह अगला अगलोς ने एक कीलोगराम राष्ट का वजन कितना हो जाएगा व बराबर क्या होता है डाबलू बराबर एम जी यानि कि एक उन्हें जी कमा 9.8 यानि कितना जागा 9.8 नीटन तो आप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि लक्री के टुक्रे का भार का चार बटा पांचवा भाग किसी तरल में डूबा हुआ तैर रहा है यदि लक्री का आप एक्षित घंध हम आरे पास कितना दिया है जिरो पॉइंट 8 वस्तु का भार कितना है चार बटा पांच गुणा तरल का घंध को रहे हैं कितना चाहिए किलोग्राम पर मीटर क्यूबमें यानि कि एक हजार किलोग्राम पर मिटर क्यूब ठीक है अब देखिए अब हम क्या करते हमको एक्स का मान निकालने के लिए पहले इसको इधर भेज देंगे एक्स बराबर हो जाएगा जिरो पॉइंट आठ गुना एक हजार फिर ये पांच भी हुदर चल जाएगा गुना पांच बट्टे में ये चार क्या आजाएगा निचे आजाएगा अब देखिए चार से इसको आठ मान लेंगे तो चार दूनी आठ दू एक जुरों यहां साठा देंगे दू पांच दस यह कितना हो जाएगा दू पांच दस यानिकी एक हजार किलोग्राम मिटर पॉर क्यूब हो जाएगा तो आप्शन बी जो है यह आपका स्वेह उत्तर हो जाएगा अगला प अगर देखेंगे पर कर देखेंगे अगे माण लेंज़े तो इन बराबर क्या होता है बाता में लेंडाओ फी पॉलू पभर ठवार 10 डूट पावर 8 बट्टे में 3000 एंगेस्टम तीन हजार यानिकि 3000 गुना 10 डूट माइनस 10 मीटर कर दीजिए काट पिट कर दीजिएगा जैसे काट पिट की जिएगा तो यह कम ओन इंटू 10 डूट पाव 15 हर्ट्स आ जाएगा तो आपसल सी आपका स्विवत्तर हो जाएगा अ तो शाथ सेंटिमेटर साथ सेंटिम्यटर को अगर मीटर में लिखेंगे तो हम काएगे 0500कु मिटर तो सकती क्या आपवह जो होता हैग जो कि 0.6 डाइंग जो दूरी होता असपर्स देखने की निनतां दूरी कितनी होती है पचीस सेंटिम्टर होता है तो यह होता है जिरो पाइंट टूफाइप बट्रमें 0.6 इंटू 0.25 यह मीटर में सब है तो 0.6 में से 0.2 घटाएगे तो कितना कितना बचेगा यह आपका बच पाश में दोख 0.35 बट्टे इंदवनों का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 25 छक के 1.500 कितना हो जाएगा अ मिसे 6 बट्टा 10 और 25 बट्टा 100 इस हाव लिए लिख देंगे तो यह 1,000 हो जाएगा 1,000 पाचीस से 1500 गुणा 1000 उपर जाएगा तो 1010 पहिले कार देजिए यह हो जाएगा 35 वड़्टा पुंद्र कितना हो जाएगा 35 वच्थ पुंद्र 55 वड़्टा 35 3575 क्या हो जाएगा 7 वट्टा 3 डी तो option C जो है यह आपका right answer हो जाएगा छली अगला question एक अपेक्षा क्रीच चिकने सत्व पर जिस पर टायर का घर्षन गुनांग 0.2 है आठ मुटर त्रिज्जा वाले बिर्ताकार पथ पर किस महत्तम चाल पर बीने फिसले मूर सकता है बिल्सोंस कánh पर अति आपका अप्सान पर जाएता है कि मनुस में कर्वोहिडरेट प्रोटीन और वसा का पुन पाचन कहा होता है तो यह छोटी आत में होता है तो option A जो है क्या हो जागा आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ट में देखते हैं अगला प्रस्ट आपके सामने यह रहा कि 2 जनवरी 1995 से 15 मार्च 1995 तक कितने इतर रिजनिंग हो गया पर लिकर नहीं मार्च रिजॉर्ब फॉरेस्ट और पिच्वरम मेंग्रो किस राज में इस्तित है जिसे रामसर साइट गोसित किया गया है तो यह तमिल नाडू में इस्तित है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और भारत की पहली लिथियम डिफाइनरी कहा अस्तापित की जाएगी तो यह आपका गुजरात में किया जाएगा अगरा प्रस्टन है उप्राश्टति वकाइन आईडू ने खेलो इंडिया इनवर्सिटी गेम्स 2021 का उद्गाटन कहां किया है यह बनलोडू करनाटक में किया है तो option C आपका राइट अंसर हो जाएगा और नीचे दि अब दूंध एsivas में है यूद ऐखर लिए सस्याथ में होते हैं जूड़ जाते है भी बराबर क्या होता है इनकालना यदा आई प्राबर क्या वह जाका ब sowtar कितना है poco में दोगव है तो डेर है तो डेर डेर क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा तो यहां वल्ट कितना हो जाएगा तीन और resistance यह तीन जूल जाएगा अपस में क्योंके यह series में तो 6 तीन लोनी 6 ने की एक बट्टा दूर बराबर क्या हो जाएगा 0.5 amp तो 0.5 amp यह जैन器 की option B आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्राशन की एक किर्केटर एक गेंद को महत्तम 36 दूरी 150 मीटर में फेंग सकता अगर गेंद की लंबोत उपर फेंगे तो अधिक्तम कितने उचाई तक फेंग सकता है ूटा फेंग सकता है कि एक सो अपचास मिटर एक्सोपचाशमीटर रेंज जो होता है यह रहें जो होता है योँगे स्क्वायर साइन टू ठीक ता बाट्टा में जी अगर अधिक्तम दूरी के लिए ठीकदा हो जाएगा 45 तो यह रेंज कितना है एक सो पैस्क्तालिज यूए स्क्वार साइन नबबे बट्टा में जी जी परक्रिया होगा यहां से U square sin square theta बटा 2G, जब हम लेंगे तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, अगर हम H बराबर U square sin square theta बटा 2G लिखेंगे, तो यह sin 90 कमार मन हो जाएगा यहाँ कि U square 2G आ जाएगा, U square 2G आप U square G कमार कितना निकालें, 150 तो ह यहां से हो जाएगा एक बटा दो यह टूजी है तो एक बटा दो गुना यह हो जाएगा 150 तो दो से 150 को काड़ दिएगा तो 75 मिटर तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि 2 गराम हाइट्रोजन 28 गराम नाइट्रोजन में क्या समान होते हैं आप देखेंगे 28 है कि नाइट्रोजन का बढ़र कितना 14 में कितना है 2 गराम हाइट्रोजन और 28 में हाँप 6 दिएगां तो क्या अठाइस बता चोदर यानि कि दू लोडियान के संखे क्या हो जाएगी बराबर हो जाएगी आपका राइट आंसर हो जाएगा तो सही करम यहां दिखा जाया तो लिथिएम से बरा सोडियं पोटेसियम रूबीडियं सीज्ञें यह आपका आफसण तो न क्या होता है आई रोड टूना जो होता है अधोजल ड्रोन होता है तो अप्शन डिया आपका सही उत्तर हो जाएगा उन बढ़ने के साथ आख की समंजन छुमता है समाने तर कम होती जाती है इस तिदी को क्या कहा जाता है इसे जरा दिरिष्टी दोस्त कहा जाता है तो निवन में से कौन बन गए हैं तो कौन बने हैं यह आपका हस्मतुल्ला सही दी आपका सही उत्तर हो जाएगा और समदर के अंदर भारत की पहली सुरंग कहां बनाई जा रही है तो यह आपका मुंबई में बनाया जा रहा है तो आप्शन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा और देश का पहला international skill India Center कहां स्ताफित किया जाएगा तो यह आपको भुने सोर ओडिसा में किया जाएगा तो option B आपका स्विव तरफ जाएगा अगला प्रस्न है कि किस भारतिय बैडमिंटर खिलारी ने इंडिया ओपन पूरुस एकल खितान 2022 को जीता है तो यह लक्ष सेंड ने तो option C जो आपका right answer हो जाएगा और किस भारतियों को विश्व बैंक का मुक और सास्तित नामित किया गया है तो इंदर मित गिल को option C आपका right answer हो जाएगा अगला प्रस्न है कि निम्विखित में से कौन से मेमोरिय की सबसे बड़ी काई है तो मेरे मेमोरिय की सबसे बड इताबाइट होता है तो option B जो है आपका right answer हो जाएगा ठीक है और पक्सिनिया ग्रेमिनिक्स का वक्त डेक्स से होता है तो यह आपका गहूं में black इस्टर्ट जो होता है black rust जो होता है इसके करण होता है तो option D जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा और निम्विखित में यह कौन सारा सायनी gas greenhouse परभाब उत्वन होने के लिए उत्तर दाई है तो यह कर सकते हैं जलबाब CO2 और chloro-fluorocarbon जो होता है यह होता है तो option D जो है आपका right answer हो जाएगा चलिए अगरा प्रसंद देखते हैं कि निम्विखित में से कौन सा operating system नहीं है operating system नहीं है तो microsoft office जो होता है यह operating system नहीं होता है तो option D जो है आपका right answer हो जाएगा यह set 4 खतम हो गया अब हम सुरू करने वाले हैं set 5 चलिए अगर वीडियो आप सभी का अच्छा लगे तो लाइक जरू कीजेगा set 5 का पहला question आपके सामने यह रहा set 5 का पहला question है कि हर जनों के लिए पिर्थक निर्वाचक मंडल के वेवस्ता को को dash के तखत उनके लिए seto का अरक्षन से बदल दिया गया था तो यह पूना संज़ता के दौरान बदल दिया गया था तो option D जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा और पानिपत की दूसरी लराई में बैरम खान ने dash को हराया था तो यह किस को हराया था तो हेमू को हराया था तो option D जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा मली आलम डैस राज की राजवासा है तो ऐसी यहा पे आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला परोसन कीसी बश्तु के समवेक प्रयृतन की दौर बल की दिसामा आरूपित और संतुलित बल का समय अपाति होता है इस नियम को क्या कह जाता है तो इस नियम को नीटन का गति का दूसरा नियम कहा जाता है तो आपसन सी आपका राइट अंसर हो जाएगा यहीं से एक बराबर एम में निकल के आता है चलिए अगला प्रास्थ ओता है राइं या जल्ती हुए कुछ समय बाद क्या धका जाता है तो लोकर समय्वाद बुझ जाता थैंका क्या करन रहा होता है तो शीमित चानुप 35,786 किलोमीटर है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा इन में से कौन से निसक्रिय गैस रेडियो धर्मी प्राकिर्टिक की है तो रेडॉन जो है इसक्रिय गैस जो रेडियो धर्मी प्राकिर्टिक की है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा निम्रिखित में से किसका उप्यो है कि 200 न्यूटन और 120 न्यूटन के दो बॉल साथ डिगरी के कौन पर आनत है तो परिनाम बल क्या हो जाएगा परिनाम बल क्या होता है रिजल्टन होता अंडरूट एफवन स्कॉईर प्लस एफटू का स्कॉईर प्लस टू एफवन एफटू कोस ठिटा यहां देख लिए अंडरूट में क्या होगा 200 का square plus 120 का square plus 200 गुना 120 गुना 200 into cos 60 degree cos 60 degree का cos 60 degree जब आप इसको कटिएगा तो इसका मान आप कहा जाएगा इसका मान आप answer कमेंट करेंगे किमें 200 का square कीजेगा 120 का square कीजेगा गुना भाग कीजेगा और इसका answer आप हमको comment box में जरूर कीजेगा चलिए अगला question है कि Scandinavia एक सांस्कृति छेतर है जो 10 महादीप में इस्तित है तो ये किस महादीप में इस्तित है ये ये यूरोप में इस्तित है तो option D आपका right answer हो जाएगा भारतिय समिदान का अनुच्षित 243 B के अनुसार मदवती अस्तित पर पंचायतों का गठन उस राज में नहीं किया जा सकता है जिसकी आबादी 10 लाग से अधिक नहीं है तो जिसका आबादी 20 लाग से अधिक नहीं है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला question है कि भारतिय समिदान का कौन सा अनुच्षित संग राज छेत्रों के लिए कुछ नियाले से सम्बंदित रखता है यह 241 जो है भारतिय समिदान का संग राजों के छेत्र के लिए सम्बंदित है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा नियम्नखित में से कौन सा नाइट्रोजन बेस DNA में मौझूद लेकिन RNA में नहीं होता है DNA में मौझूद होता है लेकिन RNA में नहीं होता है तो थाइमीन जो होता है थाइमीन यह नाइट्रोजन बेस DNA में मौझूद है लेकिन RNA में जो है यह आपका नहीं होता है चलिए अगला प्रस्ट में है कि इंटर क्रॉपिंग अंतर फसल पर किरिया इनमें से किसे दर्स आती है तो यह पास पास दो या दो सवाधिक फसले उगाने के लिए यह इंटर क्रॉपिंग फसल जो होता है होता है तो option C जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा निमनिकित में से कौन सा पौधा थेले फाइटा नहीं है तो थेले फाइटा जो होता है फिवनेरिया पौधा जो होता है यह थेले फाइटा नहीं होता है तो option C जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा आगला प्रफशन है, कुछ एक वाइरसों के लिए टिका लगा लगाए गवैक्रिक्री को death प्राव्ण होती है क्या प्राव्ण होती है? क्रितिम सक्रिय प्रति रख्षा प्राव्ण होती है तो आप्षन D जो है, आपका right answer हो जाएगा और दिरिस परकास विजबल लाइट के आविर्थी कितनी होती है तो तीन गुना टेंड़ बावर एट से लेकि तीन गुना टेंड़ बावर सेवेन हर्टस दर्ख होता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है निवन में से कौन सा समबन सही है समबन सही है तो B बरावर R ओमेगा जो होता है यह आपका सही होता है समबन तो option A आपका आई टैंसर हो जाएगा भी बेव हो जाता है और तिरिया हो जाता है के 10 कानून का स्त्रोथ है तो कौटिल और शास में वरेख 4 कानून का स्त्रोथ कितना चार कानून का तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा और चन गंणा के आंक्रों का नुसार भारत का जन संख्या घना कितना था दोजार गारे कानुसाल भारत का जनोस 382 व्यक्ति पर किलोमेटर स्कॉाइर था तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और Pluto गरह की खोज किस ने की थी तो Pluto गरह की खोज जो है Clyde Tom Bogg ने किया था Clyde Tom Bogg ने किया था तो option D जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बरते हैं और अगला प्रसम देखते हैं कि एक समान चाल से चलने में वाले बश्टू की दूरी समय गराप हैं एक समान से चलेगा समय और दूरी गराप अगर कि यह और बियाम आवस्ता से चलेगा तब क्या हो गाज मैंगे हो इस तरीके से जाएगा तो उसका बेख बोढ़ रहा है तो इस पिश्ट से जाएगा तो बिराम ववस्ता में जा रहा है अगर यह ऐसे जाएगा यह आपका सरल रिखाएगा कि वस्तिक का विश्थापन समय ग्राफ के साथ सरल हो रहा है ठीक हैं अगला प्रस्म हो रहा है कि रोडियम का इलक्ट्रोनिक विन्यास क्या होता है रोडियम क्या होता है रोडियम यानि कि आरे यह 45 होता है कितना होता है 45 होता है पर्थम कोस में 1s2 2s2 2p 3s2 यह हम देखेंगे 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d10 4s2 4p6 4d8 5s1 यानि को सकते हैं कि option a जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा सरहल आवरत गति में चलते हुए एक कौन का आयम 0.07 मिटर तथा आवरत का 2.5 सेकेंड है तो उसका महत्तम वेग क्या हो जाएगा वी मैक्स क्या हो जाएगा यह ओमेगा यह कमान यहाँ पर देखें यह कमान क जो है 2.5 सेकेंड तो वी मैक्स जो होगा यह क्या होजाएगा यह flashing up यहां से चों यह i.as Highway कितना है दो स क्वला पाइचेंट नो क्वाइग यहां से नो प्वाइड ते मेरस nuclei कारपिट किजा गया यह आपका 0.176 मिटर पर सक्वाद आ जाएगा तो प्रस्ट आप लिए कि 220 बोट पर काज करते हुए दू किलो वाट के एक हीटर से गुजरने वाले धारा की संगन्ना गयात किजिए यहां पर विवांद भी कितना है जी 220 बोट पावर कितना है दू किलो वाट का मतलब होता है कि 2,000 बात को समझेगा P बराबर क्या होता है P बराबर होता है I B यहां से I B बराबर क्या हो जाएगा P बटटा में B P कितना है 2,000 B कितना है 220 1,0 स 1,0 काट ज़िए 22 नमा हो जाएगा आपका 109 यानिकि यह हो जाएगा अगला प्रस्न है केसा कर्सन से नली में द्रव चड़ेगा यह लिए असपर्स कुन कितना हो जाएगा असपर्स कुन क्या हो जाएगा यानि असपर्स कुन निवन कुन होगा तो केसा कर्सन से नली में द्रव चड़ेगा तो आपका सही उत्तर हो जाएगा और परसातं समानेत इन में से किस रोग विकार के लिए दिया जाता है ये चिंता के लिए तो आप्शन बी जो है ये क्या हो जाएगा आपका सहीरतर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन है फुरून गुलोबर हेल्ग केर रिच लिस्ट दोहदर ब आरज्याण का महानिदेशक निजुक किया गया है तो ये अपका मनुज कुमर को ट्यार को तो ओपूचन D जो है तो आपका रायट अंसर हो जाएगा और भारत के दिरहतरवे सतरण ग्रे जज्यमास्टर कौन बने हैं बहुत सुप्रमmetro को बने है तो ऑप्शन D जो है आपक तो आपका राइट आंजर हो जाएका ऐमेडिया प्रसुन है कि वह program जो आपके computer पर फ्रिश्ट भूमी में चलता है और आपके browsing आर्टों की जानकारी आपके computer पर program install करने वाले company को भेजता रहता है उसे इसे किसके रूप में परिभासित किया जाता है तो इसे spyware के रूप में परिभासित किया जाता है तो option C जो है आपका right answer हो जाएगा डैस के तिन सक्रिय रूप retinol, retinol और retinoic acid होता है वो क्या होता है तो यह आपका vitamin A होता है तो option C जो है यह आपका right answer हो जाएगा और अगला प्रस्ण है कि मानो शरीर में लोहनों का परिभान डैस द्वारा होता है तो मानो शरीर में लोहनों का परिभान जो होता है यह आपका रख्ट के द्वारा होता है तो option B जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ण देखते हैं क्यूiliyor है कि करीकली पक्षी अभ्यारन रामसर साइड किस राज में स्थिथ है तो यह आपका त higher चैन्स रोजाएगा सेवी के वरतमान अध्यक्ट कौन है तो सेवी के वरतमान माध्विपूरी बूच है तो option C आपका right answer हो जाएगा और December 2020 में PM Modi ने किस सहर में देश की पहली driver right metro rail का उद्गाटन किया है तो यह आपका दिल्ली में तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और किस राज ने मिशन इंद्रधनुस में पहला हस्तान हासिन किया है आपका उड़िसा ने तो option C सही उत्तर हो जाएगा भारत का UPI को बनाने वाला पहला देश और बारत को पीय पर निवला यह उपका नेपाल बन गया है एक carbon credit में डैस सामिल होता है तो carbon credit में 1000 kg carbon dioxide सामिल होता है तो option a आपका सहीवतर हो जायगा किसी जंगन जोड़ की दो हड़ियों के भी पाए जाने वाले सिनहत पदार्थ को क्या कहा जाता है तो इसे sinovial draw कहा जाता है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और नाविकिय सनलेयन दो या दो से अधिक हलके नाज़िकों के सन्योजन की परकिलिया है और नाविकिय सनलेयन के लिए लगबग कितने तापमान के आप सेक्ता होती है तो लगबग 100 मिलियन के आसपास 100 मिलियन के तापम के आप सेक्ता होती है तो option A जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगर आप सभी के मेरे वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में सेयर करें अगर आप हमारे चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें मैं ऐसे ही वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होता रहूंगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद और आज का पहला question देखते हैं पहला question है डैस को वर्ट 1815 में भारत का पहला महा सरवक्षण निजुक्त किया गया था तो किसे 1815 में भारत का पहला महा सरवक्षण निजुक्त किया गया था तो कॉलिन मेकेंजी जो थे कॉलिन मेकेंजी को भारत का पहला महा सरवक्षण निजुक्त किया गया था और इनका कारिजकाल था 1815 से लेके 1821 तब चला था कॉलिन वेकर इंजी ब्रिटिस्ट इस्ट इंडिया कंपनी में एक मात्र कंपनी में एक स्कॉर्टिस सेना अजिकारी था क्या थें ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी में एक स्टॉकिस सेना अजिकारी थे चलिए अगला प्रश्ण है कि सुल्लव महाजन्पदों के संदर में निन में से कौन सा राजधानी सहर नहीं था पूछा जा रहा है तो अवंति जो था ये राजधानी सहर नहीं था तो आप्शन C जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा अवंति महाजन्पद पच्छिम था मध मालवा छेतर में बसा हुआ था और अवंति एक मात्र महाजन्पद था जो दक्छिम भारत में इस्तीत था अगला पर पनामा नहर निम्लुकित में से किस छेतर से में इस्तीत है तो पनामा नहर जो है ये मध अमेरिका में इस्तीत है त ठीक है और पनामा नहर में 1914 में आवागमन जो हुआ था यह 1914 में शुरू हुआ था चलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा अगला प्रस्म है कि किसी परिपत में बहने वाली धारा को मापने के लिए एमीटर को कैसे जोरा जाता है तो एमीटर को किसी भी परि चुरू होता है यह आपका सुन होता है जूल या कुलाम को किस यूप में जाना जाता है तो जूल और कुलाम को वर्ट के रूप में जाना जाता है USB जो है यहआपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्म है by गोलिये-दर्पन की धृरूंप P से मुख फोकस F दूरी को क्या कहा जाता है तो गुलिय दर्पन के धुरूब P से मुख फोकस S के बीच को दूरी को फोकस दूरी कहा जाता है तो option C आपका right answer हो जाएगा अवतल दर्पन की focus दूरी रिनात्मख होती है और उतल दर्पन की focus दूरी धनात्मख होती है और उत्तल अर्पन की फोकुश दूरी धनात्मों खोती है द्वानी किस माद्य में अधिक अधिक्तम चाल से यात्रा करता है तो द्वानी जो होता है सबसे अधिक्तम चाल से ठोस में होता है ठोस माद्य में अधिक्तम चाल से यात्रा करता है जब हम केले के चिलके पर पैर रखते हैं तो चिकना होता है चिकना होने से क्या होते है उस पर घर्सन क्या हो जाता है बहुत कम हो जाता है इसलिए हम खर होने के लिए जैसे ही होते हैं तो चिल का चिकना होता है और इस पर घरसंग बहुत कम होता है इसलिए हम खर होने के लिए आपसे पकड नहीं मिल पाती है अगला प्रसन है कि अपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसन है कि आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस देखते हैं अगला प्रस में है कि Great Victoria मरोस्तल डैस में इस्तित है तो Great Victoria मरोस्तल है यह आपका Australia में इस्तित है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा निम्लिखीत में से कौन से भारती राज बंगला देश की सीमा पर इस्तित है बंगला देश की सीमा पर पच्छी मंगाल असम मेगाले तिरपूरा मिजोरम राज बंगला देश की सीमा पर इस्तित है तो option A जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा भारत का सबसे लंबा अस्थ सब्सक्राइब के बाद भारत के समिदान सबाके अध्यक्ष कौन थे डाक्टर राजेंदर पर साथ थे ठोसो का ताब बरहने पर कनों की गती जुर्जा क्या हो जाती है बढ़ जाती है किस बलगो के कारण चन्रमा प्रिटिक के चारोर अपने ब्रताकार कछा में गुझती है तो उप्सन ऐ आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसंद यह किसी दोनी की तरंग आविरती भी और आव़र्थ काल t के बिच क्या संबन्द हो सकता है T N बराबर क्या होता है 1 by T होता है तो अगर B होता आवर्थी तो B बराबर क्या हो जाएगा 1 by T हो जाएगा तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है एक दोलन में लगने वाले समय को क्या कहा जाता है और एक सेकेंड में दोलने की कुल संख्या को क्या कहा जाता है अगला प्रसन है कि डैस एक द्वारक है जो आँख में परकास के मार को नियम्तित करता है तो पुतली जो होता है न यह एक द्वारक होता है जो पुतली देखिएगा जैसे आपके आँख पर कुछ इससे किया जाएगा तो सबसे पहले आपके आँख के पुतली जो है यह बंद हो जाती है कि चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं इमेडस कौन सा विकनर सबसे अच्छा स्तोर है वसा लिए्स को नियंतित के लिए है द्वारा किस हर्मृन का अतपादन किया था यह इंसूलिन दिया जाता है जब दो जिस तरीके से हर्मोन बाहार हता है उसके हिस्साब से इंसुलिन को दिया जाता है चाही में प्रहुशे है ओकला व प्राश्न नहीं करती सहे को करती है नहीं sto नहीं है पुछा गया है तो पंडित रवी संकर जी है उस्ताद बिस्मिल्स विलायत छाम जी है अनुस्कार संकर है पंडित कुमार सर्मा जो हैं यह सितारवादर नहीं है चलिए मुंबई इस गेटवेवे इंडिया का निर्मान डेस का स्वागत करने के लिए किया गया था तो यह किंग जोर्ज पंचम का स्वागत करने के लिए गेटवेवेवे इंडिया का जो है निर्मान किया गया था गेटवेव सब आसब पास में चलिए के पोसक तत्तों के साथ जल निकायों इसके पुसं कहा जाता है इसके परिखलिया लिए से उत्तर हो जाएगा और नेंदानिख थर्मामीटर का परास्य मात क्या होता है इसका सीमा जो होता है 35 degree Celsius से 42 degree Celsius तक होता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा पिलेगरा डेस की कमी के कारण होता है तो पिलेगरा जो होता है यह नियासिन के कमी के कारण होता है तो option A यहाँ आपका सही उत्तर हो जाएगा और मानो सरीर में pituitary grantee कहां इस्तीत होती है तो यह मस्तिक के तल पर पिट्वेट्री ग्रंती इस्तीत होती है तो आप्शन डी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा इसका आकार मोटर के दाने के समान होता है और इसका वजन की बात की जाएं तो 0.6 ग्राम और लंबाई 1.3 सेंटीमीटर होता है यह खोपरी को एसफो सरीर के कुल वजन का लगभग 2% होता है अब मस्तित का ओसत वजन की बात की जाएं ग्राम में तो 1400 ग्राम यानि के 1.4 केजी को सकते हैं या 1400 ग्राम होता है चलिए आगे बढ़ते हैं कि मानों के किस अंग में परिहद यानि पुरे निरी धमनी धिमान होती है यह हिर्दय मे होता है तो आप्शन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा फुरा सब्सक्राइब से अब आज में प्रोब्लम आ गया है ठीक है आप लोग समझ सकते हैं अगला प्रशन है कि किस देश ने एफ आई एच जुनियर महिला होके विश्कव दोज़रे किस का खिताब जीता है तो यह किस नहीं जीता है तो निदर लेंड ने तो आपका सही उत्तर हो जाएगा परसिद नर्तक बिर्जु महाराज का निधान हो गया वह निर्थ की किस स सम्द्धित थे यह आपका कथक से इधका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा तहवार स्क्मराज के नय साल के जस्न का परतीक होता है तो यह नामसुंग या लूसुंग तो ऑफसन यह आपका सही उत्तर हो जाएगा एकला प्रशन है कि मानोश शोसन में क्या छोड़ा जाता है मानव सोसन में कारवन डाइक साइड हम लोग छोड़ते हैं और ऑक्सिजन को लेते हैं तो ऑप्सन डी आपका स्वेउत्तर हो जाएगा और धात्वों के अमलों के साथ अपक्रिया करने पर कौन सी गैस उत्पन होती है तो यह आपका हाइड्रोजन तो ऑप्सन यह आपका दोनले थी आगे बढ़ते हैं कि सोडियम हडोजन कार्बोटियंले करावने नाम स्माने nau नाम क्या है तो सूडियम हडोजक्टियन कार्बोटियिट का समाने नाम बेकिंग सोडहोनada है तो ऑप्सन C आपका स्वेउत्तर हो जाएगा स्वचंपानतर समों सब्दित стать उपना क डैस का वर्णर नहीं करता है तो rather for परवानु बडल जो है ये घ्रल कर नहीं करता है तो हम कह सकते हैं ये परवानु के अस्ताइर द्रवर्ण नहीं करता है तो option a यहाँ पर आपका सही उत्र हो जाएगा beryllium काफी रथक dash के समान होता है तो बेरिलियम जो होता है यह एलमुनियम के समान होता है तो आप्शन यह आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रस्म अगला प्रस्म देखते हैं कि किस बंगाली लेखक में 2022 का पर्तिष्टित ओहन्री पुरुसकार जीता है तो यह आपका अमर मित्राने तो आप्शन दी के चैतरियम क्यले दिल्ली जिल्कटा और चन्य के लावा और कहा है और यह थोल्ektवम समटील दिल्ली एक्णा चन्य के लावाँ मैं तो औरो यह सखेते हैं और कि तो option D यानि A, B दोनों को हो जाएगा भारत में रामसर साइट की संख्या कितनी हैं तो रामसर साइट की बात की जाएं तो option C आपका सही उतर हो जाएगा और परधान मंतिरी नरेंदर मोदी ने सही दियोर्स का उसर को किस सहर के विक्टोरिय मेरियर हॉल में विकलोवी भारत गैलरी का उधाटन किया है तो यह कोलकता में option C आपका सही उतर हो जाएगा किलोरीन जल में विक्रिया कर देता है क्लोरीन जब जल में हविक्रिया करेगा तो यह हाइपको क्लोरम अमने बनाएगा option यह आपका सही उतर हो जाएगा एक बॉक्स जिसमें कंप्यूटर सिस्टम के सरवाधिक महत्मु भाग होते हैं क्या कहलाता है तो उसे system unit का आ जाता है तो option D आपका सही उतर हो जाएगा न जो है यह आपका अगनी टैंक मिसाइल सही सुमेली था तो option C जो है यह आपका सही उतर हो जाएगा तेजस भारत का पहला हलका लगा को बीमान है जिसे LC कहा जाता है यह सेट नंबर छे जो है हमारा खतम हो गया अब हम सेट नंबर साथ में आते हैं सेट नंबर साथ का पहला कोशन दिखते हैं सेट नंबर साथ का पहला कोशन राजकुमारी रतनावली की प्रेम कहानी के संबंद में संस्कृत नाटक रतनावली दैस द्वारा लिखी गई है यह किसके द्वारा लिखा गया है यह हर्स के द्वारा लिखा गया है तो option C जो ह ने प्रिदर्शिका रतनावली तथा नागानंद नामक तीन संस्क्रित नाटक रन्थों की राचना की थी हुगली नदी के तठपर अंग्रेजे दुआरा पहली व्यपारिक कोठी डैस में अस्तापित की गई थी तो यह आपका सुलो से कावन इस्वी में अस्तापित किया ग संस्क्रित है अठाइब के से जहान वाली तार के विशेस के उप्यों की जाने वाले दूपाध répond कों से हैं ओन तौह यह आपका सही उत्तर अग्राफ्तन हो जाएगा अगला स्क्रेकित के द्धोवने तो आयां किसफ़ निर्वर करता है तो दोखनी तरंक का जो आयां होता है बस्तो के कमपन करने के लिए परजुक बाल पर निर्भा करता है तो आप्शन भी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रस्न देखते हैं कि अगला प्रस्न है कि दो बस्तों के बीच की दूरी घट कर आधि हो जाएगा एफ बराबर जी एम एम टू बट्टा आरे स्वए बाता सुझेएगा अगर दो दो पे दोनों को आधि कर दिया जाए जाएगा दूरी घट कर आधि हो जाना उनके बीच लगना वाले गुर्तों कर संबल पर क्या पर हो आपकर अगर दूरी आधि हो जाए तो एक ब जोड़ा चला जाएगा जाएगा श्यार जाइगा चला जायगा यानि कि वह कितना जैंगा गुलतों कर संबलता 8 1-0 जाइगा चलिए कि किसी पथार्त के आपक्षीद घणत क्या होता है तो किसी पधार का आपक्सीद घंत होता है, पधार का घंत, बटा पानी का घंत, तो option D आपका right answer हो जाएगा, यदि वस्तु या दरव का आपक्सीद घंत एक से अधीक होगा, तो वस्तु जल में है, डूड जाएगा, एक से कम होगा, तो वस्तु जल में क्या करेगा, चलिए अगला प्रस्म है, कि किसी आदर्स दरव की स्यानता कितनी होती है, तो आदर्स दरव की स्यानता एदाम 0 होती है, तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा, उस वल का नाम क्या है, जिससे प्रिछिव सब बस्तों को अपनी ओर खिषती है, तो इसे गुर्द्वा कर्षन कहा जाता है, तो option C यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रस्म के लिए आगे बढ़ते हैं, यह हमारा अगला प्रस्म है, कि ट्रांस साइवेरियन रेलिवर निम्रिखिती में से किस देश की परियोजना है, तो यह आपका रूस की परियोजना है, तो option B आपका सही सही उत्तर हो जाएगा, अब भारतीर समिदान के किस अनुच्छेद का अंतरगत, ग्राम पंचायत का गठन किया गया था, तो option D यहां पे सही उत्तर हो जाएगा, केंडर राज्यों सम्मंदु पर भारत सरकार द्वारा वर्स डैस में सरकारिया आयोग का गठन किया गया थ यह 1983 में, option B आपका सही उत्तर हो जाएगा, और फ्लेमिंग के वाम हस्त नियाम यानि लेफ्ट हैंड डूल में कौन सी उंगली विदुद्धारा को परदर्सित करती है, तो यह जो मध्यम उंगली जो होती है, यह आपका विदुद्धारा को परदर्सित करती है, तो option B आँखों के समी प्राकर परियोग करता है, तो वस्तु की दूरी प्राप्त आवर्धन क्या होगा, देखें, भी कमान यहां पर कितना दिया है, भी बराबर पचीश सेंटिमिटर दिये, माइनस पचीश सेंटिमिटर, एक बराबर कितना हो जाएगा, पांच सेंटिमिटर, एक बट्टा एफ बराबर एक बट्टा भी माइनस एक बट्टा यू एफ कमांड कितना दिया है एक बट्टा पांच ये एक बट्टा भी कमांड दे दिया है एक बट्टा माइनस का 25 माइनस एक बट्टा यू इसको हम इधर लिखे आएंगे तो ये क्या हो जाएगा ये 25 इक बट्टा 25 बराबर एक बट्टा यू ये यू जो है मेनेस का एक बट्टा यू अब यह पांच पाचीस कह बट्टीक की तरह कर occupac इसे भाग देंगे तो ये मैनेस का 1 conservation सेंटे मेंटर आ जाए तो आवर्धन क्या होता है आवर्धन होता है M बराबन 1 प्लस D बट्टा F यानि कि 1 1 प्लस 25 बट्टा 5 यानि कि 5 प्लस 16 यानि कि 6 लेंस कितना हो गया जी लेंस 4.167 है जाएगा 4.167 और आवर्धन 6 तो हम कह सकते हैं option A जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्लस्ण है कि एक गेंद भावन की च्छत से गिरने पर गेंद को जमीन पर पहुंचने में 3 सेकंड का समय लगता है गेंद का प्रिथिव को तोरण 10 मिटर पॉर स्कॉर में तो भावन के मुचाई के आतीजिए ती, कितना दिया है, तीन सेकेंड, तो अर्ण जो दिया है, दua समीटर पोर सेकेंड doesma Guitar, अब h बराबर क्या होता है, h बराबर होता है ut plus half a t square, initial from which गुना टी कितना दिया थीन कऱिया है तो पंचेतुक फिरी कुना पचे पंचे में 45 मिंटर त्थ शुआगा आपका सही उत्तर हो जाए गाँ चुली आगे बढ़ते हैं माहस्पेश्यों की ठकान में डैस्क संचन्चन के वजैसं होती है यह लैक्टिक अमल्यक्तिcious जुद reverse तो option a आपका right answer हो जाएगा नेवु संत्रा अंगूर में क्या पाया जाते है citric acid पाया जाता है अंगला consent है कि iodine के परजब seven के कारण निम्रखित में से कौन सा रोग होता है तो यह bedroom iodine के off reality 7 के कारण निम्रखित में से कौन सा रोग होता है तो बेली-बेली का रोग का नीकिल आयोडीन कने आश Thy अफिसेयन गिंगा घेंगा रोग अब सब्सक्राइब अब इन्यसक्रीन के किन गिंगा रोग होता है एकिनगा रोग होता है इसके परिणाम से रूप क्या आता है गर्दन में भी फुलकर मोटी और कॉलर जैसे सवान रूप में क्या कहते हैं गहेंगा कहते हैं तो अप्शन यहां पर आपका सही उतर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्ट में कि अपि एक और्थ बेष्टा में वह स्तिति जब और मुद्रा इस्वेटी में बेरोजगारी दूनों उच अस्तर पर होती है यह सबसे निश्फान डुलस्त गasis के रूप में जानी जाती है तो आपशन आपका सहीद्थ हो जाएगा और軍 Kukisla, सबसे अधिक राज के अंसासिट पर देशों से जुरू होती है यह आपका उत्थर पर देश है तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा और इंजायम ट्वलिन डेश में पाया जाता है तो इंजायम ट्वलिन जो हता है यहां पाए जाता है लाड में पाए जाता है आपकर अजन्वरों के साथ संबंदों के अध्यन को क्या कहा जाता है उनका अध्यन को कहला आपकर अध्यन जो है गुर्दा के द्वारा प्रिथक किया जाता है तो अक्त डी आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रोष्जस में स्थान को पहला स्थान मिला है तो यह आपको सिंग्जव भी सुविज दाले को मिला है तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा और नासा के नासा ने दुनिया के सबसे सालिफ टेलियस्कोप का अंत्रिक्ष में तैनात किया है इसका नाम क्या है इसका नाम है हरसल स्टाल एस्पेस स्टलेस्कोफ आप्सूं आपका सही उत्तर हो जाएगा और किस संस्थाने रहाओ पानी से उचारिट चया जाता है तो क्या होता है तो यह आपका पानी के साथ तेजी से अपक्रिया करता है और बनने वाले हाइड्रोजन गैस के बुलबुले केल्सियम की सदा पर चिपक जाते हैं तो कॉसक में तीन और चार दोनों है तो आप्शन बी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा है कि आवर शानी की सभू में नीचे जाने पर निम्लिकित में कौन सा नहीं बड़ता है तो नीचे जाएगा तो सभी हो जाता है तो आप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा और अगला प्रस्वल्ट है कि सोडियं सलफेट और बेरियम कुल्राइड बिलियन के अविक्र कराते हैं यह पहले बनाता है यानि कि इन दोनों के रियक्शन से दो दो विश्टापन हो जाता है और यहां दियु विश्टापन अविक्रिया होती है अगला प्रस्दें रिनात्मक आवेसित आएन को और चार ततनों के इलेक्र्ट्रोनिक विद्यास नीचे दिये गए निवलिखीत मेंसे को अधिक विधूत रिनात्नक बगता है तो क्लोरीन जो होता है अधिक विधुत रिनारत होता है तो option C आपका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्ण देखते हैं अगला प्रश्ण है कि समिधान सवा के अंतिम जिवित ग्यक्ति कौन थे जिनका निधन हो गया है समिधान सवा के अंतिम कौन ग्यक्ति थे जिनका निधन अभी हाली में हो गया है तो ये टी-म कलियानन थे तो option C जो है आपका right answer हो जाएगा और नंदनी नदी उससो किस राज में मनाया जाता है तो ये करनाटक में मनाया जाता है और किस देश ने हेलीना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलता पुर्वक पर उच्छन किया है तो ये आपका भारत में किया है तो option B आपका सही उतर हो जाएगा और भारत सरकार दोरा 20 में परमानु उर्जा सन्यतन लगाने के लिए कितने नए अस्तलों के लिए से धानिक मंजूरी दी गई है तो ये आपका 5 तो option D आपका right answer हो जाएगा और भारत का सबसे बरा रामसर साइट कौन सा है तो ये आपका सुंदर 1 है तो option D आपका right answer हो जा जाएगा अगला प्रस्ट देखते हैं कि जिस के लिए में धनात्मक अवेक अनुपात में विर्जी होती है वह क्या का लाता है तो वह अप्शन B जो है आपका right answer हो जाएगा और बैंकों में चेक वर ड्राफ्ट में इसका उप्योग किया जा रहा है तो यह आपका right answer हो जा आईगा यह 7 7 खतम हो गया अब हम देखने वाले है से से नमबर 8 चलिए से नॉमबर 19211 को सब्सक्रांता है आपका अगला प्रस्ट है कि कोई बस्तु जब द्रॉब में तैरती है तो क्या होता है जब बस्तु का घंट द्रॉब से कम होता है तो आप्शन डी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा उत्पला वक्ता कर सिल्धांत आर्किविश्ट ने दिया था बस्तु कब तैरेगी जब बस आपका राइट आंसर हो जाएगा जब बस अचानक रुकती है तो बस में सवार यात्री किस तरफ भी देंगे जैसे ही ब्रेक लगाईएगा तो क्या होगा आईए इसको पूरा देखाते हैं तो व्यक्ति जो होगा जैसे ब्रेक लगता है तो आप देखें होगा आप आगे की ओर जाते हैं तो आगे की ओर क्योंकि सरीर का निचला हिस्सा जो होता है बस के सापेख्ष विरामा वस्ता में होता है जब कि उप्रे भाग गतिया वस्ता में होता है इसके ही कारण तो आप संडी आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि एक डुबे भगवद गीता का वर्नर है तो यह विश्म पर्व है तो आप संडी आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रस्ण देखते हैं कि भारतिय राष्ट्य कांग्रेस द्वारा पुन सो राज अर्था ब्रिटिश राज से पुन सो तंत्रा की घुसना कब की गई थी यह 26 ज अगला प्रस्ण है कि भारतिय समिधान के नुशार यदि संसद के किसी भी सदन का कोई सदस सदन की अनुमति के विना 10 दिन की और दी तक सभी बैठकों में अनुपस्तित रहता है तो सदन उसकी सीट को रिक्ट घोसित कर सकता है यानिकि अगर साथ दिन से तक अगर वह कर दिया जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण है कि अफसरवत रंगों की आविरति कि प्रास जो होती है यह कितनी होती है तो यह 20 हट से कम होता है तो आप्शन बी जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा और एक अधिसे फोकल दूरी धाइं मीटर है तो उसकी छंता क्या हो जाएगी छंता एक मौता फोकल दूरी 1 वाट एक यानिके एक बाट तो पाइंट 5 जानी कि कह सकते हैं ऐपोपाइब कौn सा उत्तक पानी का सुमहन करता है यह पानीorkा संभन करता है Penc का ऐदी कार्चप अरुपइश तरुबएगा १ै कि द्फेट नाली कुणा मोपांने बला मैंailsmith यह लिए कुण गए यह इन्टों पयूमदीय और पर पिंक आई यानि गुलाबी आँक के रूप में जाना जाता है तो नेतर सोथ को गुलाबी गुलाबी आँक के रूप में जाना जाता है तो आप्सट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् गुंगे रिलारय में उत्रक्त मुझ और अग्तर हो मुझ अगरा कोर्मजा को there इनमें से कौन सा पोसक था तो सरीर मानो आहार के लिए मुख उड़ जास्तर होता है तो यह क्या होता है लाल रख तनिका की कमी होता है तो उसे एनिमिक हो जाता है तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जली अगला प्रहस्तन है कि निम्लिखित में से कौन सा सिट्रस फल नहीं है तो सबसे छोटी होती है और आपसन C आपका सही उत्तर हो जाएगा ुटिर ले जाती है तो हम कर सकते हैं जो फुफूस धमनी धमनी के तरिक बाकि सभी धमनिया जो है ऑक्सिजनित रुधिर ले जाती हैं तो आप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्न है कि पेशियों के संकूचन और सिथलन के संबंद में निमलिखित कत्रों में से कौन सा एक सही है यह सांयल होता है और आपसन बी आपका राइट अंसर हो जाएगाए इनमें से किसने भारत के विछ मंत्री नहीं समाल मुद जो हैं यह वित्मंत्रित अपद नहीं समाले हैं आप संडी आपका राइट अंसर हो जाएगा वीके कृष्ण मेनन ने 1962 के चीन जूद के कारण पद से त्याग दे दिया थाँ चलिए अगला प्रृष्ण है कि विशु पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है तो कृष्ण कि असल ने कैसा अंट ऑपका सहँस्तर हो जाएगा निम्रिखित में से कौन सी परवस परवति तो वनिद परवतों का हें तो option b ﹴ आपका सही उत्तर हो जाएगा है चलि अगला प्लत देखते हैं अगला प्लत आपके सामने यह रहा कि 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 रषाइनिक संविक्रम को संतुलित कहा जाता हा यदि संतुलित कहा जाता है। यदि दोनु पक्षों के पर्माणूव की संकिया हो जाती है समान हो जाती है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा और कौन सा अभी कर्मक अस्थानिय या समाने सम्वेदना हानी उत्पन करता है तो यह निश्चेतक जो है वही करता है तो option A यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा कांसा डैस का मिस्ण धातु होता है तो कांसा जो है तामबा और तीन का मिस्ण धातु होता है तो option B आपका सही उतर हो जाएगा plaster of달is के करे होने के दौरान क्या होता है cotton we will do Twitter के करे dl ställe के दरूमान का विस्तार होता है और उसमा मुक्त होती है तो option B आपका सही उतर हो यह एभी कारक हो नहीं हिँए तो यह अभी का रख के रूप में मौजूद होता है निष्णा हम सब्सक्राइब गयों स्बसक्राइब करिए अब होता है उस सब्सक्राइब सलब और किन्ता तो की सबसे बाहरी को सब्समें साथ संयोजी है लोक्टौन होते हैं यह है लोजन यह जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्राशन देखते हैं कि नमिन्तम रामसर साइब पाला आदरभूमी किस राज में इस्तीत है तो यह किस राज में इस्तित है यह मीजोरों में आप्शन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ट अगला प्रस्ट है कि अमेरिका ने अफगान से ने को कि सहर में सपाह यह काबूल में आपशन V यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ट आप कि टेरोलीन होता है तो टेरोलीन जो होता है यह एक polyester होता है तो option A यह आपका right answer हो जाएगा phenol एक dash होता है तो phenol जो होता है antiseptic होता है तो option B जो है यह आपका सहीवतर हो जाएगा agent orange क्या होता है agent orange की बात की जाए US सेना द्वारा पर्जूक साकनासी रसाइन होता है option C यहां के सहीवतर हो जाएगा और C basic को बोल जावा उधारन है यह किसके उधारन है यह आपका high level language की उधारन है option B आपका सहीवतर हो जाएगा यह वोल C O B O का उधारन होता है common business oriented language होता है ठीक है और basic की बात दिजाए यह इस basic की यानि कि beginners all purpose symbolic instruction cool होता है पुरुशो की Asia Cup 2022 का किताब किसमें जीता है यह दक्षी कोडिया ने option B आपका सहीवतर हो जाएगा और दिल्ली खेल विस्विद्याले की पर्थम कुलपती कौन बनी है यह कर्णन कर्णम मलेश्वरी option B आपका सहीवतर हो जाएगा और वर्थ 2021 के 31 सरस्वति सम्मान के लिए किसे चूना गया है यह आपका प्रफेसर रामदरस मिश्र को option C आपका सहीवतर हो जाएगा और विस्व वन जिव दिवस कब मनाया जाता है यह तीन मार्च को मनाया जाता है option B आपका सहीवतर हो जाएगा कौन सा देश जंगली जनवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है यह एकवेडोर option B आपका सहीवतर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस देखते हैं अगला प्रस में है या नहीं भी अगला प्रस नहीं है अब हम लोग चलते हैं set number 9 में set number 8 complete हो गया set number 9 का पहला question देखते हैं कि किसी lens के दोनों वक्रता केंडरों और lens के परकासिये केंडर से फोको गुजरने वाली एक काल्पनिक सिधी लेखा को क्या कहा जाता है तो उसे मुक अक्ष कहा जाता है option B आपका right answer हो जाएगा निम्लिकित में से कौन सा सुत्र विवानतर और पर्शिरोत के बीच को संबंद करता है तो B बराबर क्या होता है B बराबर होता है IR क्या होता है यहां से R बराबर क्या हो जाएगा R बराबर हो जाएगा B बढ़ता I option C जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्म कि चुकि धोनी तरंग एक बिछोब है जो माध्य में मौझूद आसपास के कौनों को गतिमान करके संच्रित होता है उन्हें किस तरंग सिरिनी में वर्गी कृत किया जाता है उन्हें यांत्रिक त होता है वे उच्पीच वाली प्रसरफ चीख निकालते हैं जो कि किसी विबादा से टकराकर प्रवर्तित होता है तो आप्शन एही आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्म कि एक दो ओम का पर्तिरोद 10 वोल्ट के वैक्टरी से जूरा है तो पर्तिर बी जो है यह आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्रस्म है कि हवा में द्हौनी का वेक 330 मिटर पर सेकेंड है और एक स्ट्रोथ से उससरजी द्हौनी तरंगों का तरंग तरंग दर्ज 1.1 मिटर है तो स्ट्रोथ के आविर्ति का मान क्या होगा आविर्ति का वेक बर आणिन लेम्डा क्या होता है अब क्या निकालना है इन निकालना है अन बराबर क्या हो जाएगा ऩे बड़ता लेम्डा श्या BACK के चितो अग fez प्राइव और नीस तरह में बारत की यात्रा के दोरान अपोलो बंदर ऑर उनक्यांपन की इस मृति से गेटवे ऑफ इंडिया का निर्मान किया गया था तो गेटवेः प्र इंडिया का कि जोड फाइफ जिंग जोड फाइफ और राइन मेरी को 1911 में मैंने दोरान गेटो अफ इंडिया के निर्मान किया गया है तो आप्शन बी आपका राइट अंसर हो जाएगा ठेड़ी गाथा एक बहुत गरंथ है जो डैस के हिस्सा है यह भिक्षुनियों द्वारा रचित छंदो का क्या है संगरा है तो यह सूथ पिटा का आपका सही उत्तर हो जाएगा भारत में में निन में से कौन सा अच्छे टेल को लिए जाना जाता है तो त्वे को सकते हैं मॉंबई हाई जो है ये तेल निस्प्रक्शन के लिए जाना जाता है तो option D आपका सही उत्र हो जाएगा चलिए अगला प्रस में है अगला प्रस देखते हैं कि उस सरह लोलो की लंबाई निकलने जिसका आवर्ट काल 7 सकेन है आवर्ट काल क्या होता है तो सबसे पहले क्या करना होगा इसको इधर लाना होगा इसको इधर लेकर आएंगे तो ये 3.5 हो जाएगा जब इसका गुना भाग किजेगा रूट हटाईएगा तो इल का मान आपका आजाएगा 12.15 मिटर तो option B आपका से उत्र हो जाएगा किसी ताप पर गैस का आएटन उसके 0 डिगरी सेल्सियस पर आएटन की 3 गुना हो जाएगा तो B1 बटा B2 बराबर क्या होता है B1 बटा B2 बराबर T1 बटा T2 क्या होता है नियत दाप पर किसी भी गैस का आएटन उसके परम ताप टा क्या होता है समानुपाती होता है क्या होता है समानुपाती होता है अगर 0 degree Celsius की बात की जाए तो यहां से अगर हम T2 देखें तो T2 जो होगा क्या हो जाएगा T2 इधर लाएंगे यह हो जाएगा V2 बटता V1 into T1 T1 क्या हो जाएगा T1 हो जाएगा तो अगर हम देखें यहां से यह आपका T1 0 degree Celsius पर तो अगर हम Kelvin में देखें तो यह कितना हो जाएगा V2 यानि कि 3 V बटता V गुना 273 Kelvin V से भी कर जाएगा यह आजाएगा 800 onus Kelvin तो T2 800 onus Kelvin में से 273 माइनस करेंगे तो 546 degree Celsius आजाएगा option B आपका सही उतर हो जाएगा पिर्थवी गृत्यवे तůरन का भान सुन कहां पर होता है प्रीथवी के पर सुन होता है तो option D आपका सही उतर हो जाएगा एक कोषिखा से दूसरे कोषिखा में पानी की अनुगति dash पर निर्भर करता है तो उसके प्राशनली सांदरन पर निर्फर करता है तो option cf का राइट अंसर हो जाएगा डेस को रक्त सरकरा के रूप में भी जाना जाता है तो गुलुकोज को रक्त सरकरा के रूप में भी जाना जाता है वे जीव जो अंजीओं का मास खाकर अपना पोशन प्राथ करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है तो उन्हें मास भक्ची कहा जाता है तो option c आपका सही उत्तर हो जाएगा और निमलिकित में से कौन सा आंध परदेश का प्रक्यात निर्थ और संगित युग्म है जो डांडिया निर्थ के सद्रिश कहलाता है तो ये आपका कुलनालू जो है कुलनालू जो है निर्थ है तो option b जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा अगरा प्रशने की भारती समिदान में कार्ज की नियाय संग्लत एमन मानवोची दसायत था परसूती सहायता सुनचीत करने के उबंद को डेस के रूप में सामिल किया गया है उसे राज के निती निजैसक तद्व के रूप में सामिल किया गया है तो option b आपका सही उत्तर हो होजना option b जो है आपका सही उत्तर हों जाएगा चलिया आगे बढ़ते हैं और अग्ला प्रस्थन के कारण निम्लिखित में से कौन सा रोग होता है अगर प्रोटीन की कमी होगी तो इसमें परीपरीगर्विक रोग हो जाता है परीगर्विक तो option c आपका सही उत्तर C आपका सही उत्तर हो जाएगा malaria को dash से प्रात दवा से ठीक किया जा सकता है तो इसे sincrona brick से प्रात दवा से ठीक किया जा सकता है तो option A यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और मानो सरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है तो मानो सरी के सबसे लंबी कोसिका जो होती है ये तंत्रिका कोसिका होती है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और विटामिन A की कमी से निम्रखीत में से कौन से बिमारी होती है तो विटामिन A की कमी से कमजोर दिरिष्टी हो जाता है कमजोर दिरिष्टी बिमारी होती है तो option A आपका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्न है कि मानों में नर युगमक निर्ण में से कौन सा गुंसुत्र का वाहक होता है तो यह या तो X या तो Y तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा भारतिय जनगर्णा निर्ण में से किस भारतिय राज में ग्रामिन छेत्रों में रहने वाले लोगों की संख्या सारवादिक है तो यह आपका उत्तर परदेश में तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और भारत का पहला वाइसर है कौन बना था तो लौड कैनिंग जो था भारत का पहला वाइसर ह तो option A जो है आपका right answer हो जाएगा मुद्रा राक्षस नाटक जिसने लिखा था तो यह आपका विसाक दत्तर ने लिखा था तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला question देखते हैं अगला question आपके सामने आजाएं अगला question आपके सामने यह रहा कि पानी में आमल का billion बनाने का सही तरीका क्या है तो सही तरीका है पानी में आमल का billion बन जाएगा तो option B जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा बोर के कच्छाओ को इस तिर क्यों कहा जाता है बोर के कच्छाओ क को इस लिह के आ जाता है ओनमे म Edwards की निस्चित उड़ा होती है reaches प्राक्रितिक मेंड 171 अम लिए होते हैं Two आपस्टिअब का सही उत्र हो जाएगा अगला वह भी जाती है मिजरन जिसमें बिले के कौन घुलते नहीं वलकि पूरे माध्य में निलंबित बने रहते हैं डैस कहलाते हैं यह सस्पेंशन कहलाता है तो आप्शन डी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कौन सा हैलोजन सबसे अच्छा उक्सिकरन एजेंट है तो फ्लॉरीन जो होता है सबसे अच्छा उक्सिकरन एजेंट होता है तो option A आपका right answer हो जाएगा Global Peace Index 2021 में भारत का रेंग क्या है तो भारत का रेंग 135 वा है तो option D यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और NASA ने दुनिया के सबसे सकते सालिट टेलिय स्कोप को अंतिरिक्स में तैनाद किया है इसका नाम क्या है तो इसका नाम हरसल एस्पेस टेलिय स्कोप है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और मिलका सिंग ने किस वर्स ACI खेलों में स्वान पदक परात किये थे तो यह आपका 1958 में तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन आपके सामने यह रहा कि मिथेन में मौझूद बंद का जो परकार होता है वो क्या होता है तो सो सन्योजग बंद होता है मिथेन में क्या होता है सो सन्योजग बंद होता है मिथेन का क्या लिखते हैं CH4 इसमें अगर देखा जाए तो C एक रहता है हैAh इधर इधर यारni कि क्या होता है सो सन्युजग बंद होता है एटम बंके सिधान का अधार क्या होता है यह ना विक ए विखंडन होता है तो option D आपका सही उतर हो जाएगा, सबसे बड़े और सबसे छोटे करमे निम्लिखीत में से कौन सा है, कौन सा सबसे छोटा, तो सबसे बड़े से सबसे छोटा, पहले TB, फिर GB, फिर GB, TB, GB, TB, GB, TB, GB, GB, TB, GB, GB, TB, GB, GB, जैनने terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, तो option D जो है, आपका सही उतर हो ज खेती क्या है एक परकार का कारवनिक खेती होता है जिसके तहट जलिए जीव पालन का बागवानी एक साथ की जाती है तो ऑप्शन डी जो है यह क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कि किस यूरूपिय देश को अंतराष्टे मुद्रा कोस का एक सुन नववा देश चूना गया है तो यह आपका अंडोरा को तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और मधपर्देश के किस आधर भूमी को रामसर साइट गोसित किया गया है तो यह आपका साखे सागर को तो ऑप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा और खेलो इंडिया राष्ट्रिये सितकालिन गेम्स के दोरां संसकरण का एविजन कहा किया गया है यह कहा किया गया है तो गुल मर्ग म में आपका सही उत्तर हो जाएगा और संसर टेवी के पहला सी यो किसे ने युक्त लिया गया है तो यह रभी कपूर को आपका राइट अंसर हो जाएगा और गाली के हर्तियागे दिमेकिंग अफ नाथुनम गोट से एंड हीज आइडिया फुष्टक के लेखक कौन है तो धि सेट नंबर 9 खतम हो गया अब हम सेट नंबर 10 देखने वाले हैं सेट नंबर 10 क्या कहता है सेट नंबर 10 में पहला कोश्चन है कि एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित इम और इम दरवमान वाले दो पिंडों के बीच लगने वाले बल आकर्सम बल का सुत्र क्या है जहां जी अनुपातिक का इस्तिरांग है जिसे सारवत्रिक गुरुत अगंस नेतांग कहा जाता है तो देखिए एक बराबर क्या होता है जी एम वन एम टू बट्टा डी की ब अप्शन सी आपका राइट अंसर हो जाएगा जी सरवातिक गुरुत गुरुत वकर्स नेतांग होता है इसका मान होता है कभी कोई पूछा एंटीपीसी में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवें इंटू टेन डू दू पर माइनस एगारव न्यूटन मीटर स्कॉयर पर केजी स्कॉयर होता है जी का मान सभी अस्थानों पर एक समान होता है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं कि रेटीना में में मौजूद कौन सी कोशिका है चमकदार औ बंग समीद्दा पर दान करती हैं यह संख्यर संख्य के यह कार की जो कुश्ड़ काएं होती है तो ऑप्सण्द आपका सही उत्तर हो जाएगा हवा में परकास की चाल कितनी होती है तो हवा में परकास की चाल 3 गुना 10 to the power 8 meter per second होता है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा काच में परकास की चाल 2 गुना 10 to the power 8 meter होता है और जल में परकास की चाल 2.25 into 10 to the power 8 meter per second होता है किसी गतिसील पिंट का वेग आधा करने पर उसका सम्वेग क्या हो जाएगा उसका सम्वेग क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा पी बराबर क्या होता है अगर इसका वेग आधा कर दीजिएगा तो सम्वेग भी आधा हो जाएगा तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा वास्प के द्रोवन संगनन में होता है उसमें क्या होता है उसमा नात्र टैगोर्थ है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा किस मोज समराट ने लगभग दूसर बहत्तर दूसर आट्सर दूसर इसापूर्प के अपने सासनकाल के दोरान सिलाओं और अस्तंबू पर अपने लेख उत्किन करवाय थे यह असोक ने करवाय था तो option C जो है आप और अपयोकर्तnor ऐसली आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला परसन देखते हैं के अगला परसन आपका है कि कौन सा कथन सही है कार्ज औरूस्मा ओकुई स ममण नहीं है कार्ज और उस्मा आपवस में संवन्ध है घर्षन और कार्ज दोने ही उसमा की समण पाति होता है तो कार्ज और उसमा में आपस में संबंध है तो ऑप्शन बी जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा कमानिदार तर्मान के दो पिंडों के एच और टू एच उचाई पर रखा गया इनकी इस्तिती उर्जा का अनुपात क्या हो जाएगा इस्तिती उर्जा का उर्फ होता है एक आनुपात इच वणबटा एच टू ही होगा एच बटा टू एच होगा यह निको सकते हैं एक उन पात दो ऑप्शन डी जो है आपका राइट अंसर हो जायागा पोटेंशिल एनरजी क्या होता है इम जी होता है बात को समझ एगा है तो यहां potential energy जो है यह directly proportional to किसके है एच के हैं तो अगर कहा है potential energy 1 उन लटा a total energy व्रावर क्या है हई इसटाफ फोर엔 हाई पकर होगा तो इसे क्या हो जाएगा माइन ए pre आप को जाए अगला नीकिल्गते हैं जारे के समय किसी आस्वाइन defend Ole तो यह ताफ फोरेन हाइट मापकरोंट पर क्या होगा तो उस्ते क्या हो जाएगा माइनस का नठाउन डिग्री फोरेन हाइट हो जाएगा अपसे आपका राइट अंसर हो जाएगा आपको यह कोई से तो भी जान दिजिए C बटा 5 बराबर F माइनस 32 बटा 9 होता है अब C कितना दिया माइनस 50 तो माइनस 50 बटा 5 बराबर F माइनस 32 बटा 9 5 दहां 50 दोस नो दहां 90 माइनस का 90 बराबर F उधर आएगा तो 32 इसमें जोड दिजे तो 32 इतर से माइनस कर दिजे दस में से दो गए आठ और आठ में से तिन गए पाच माइनस का अंठाउं डिरी चलिए आगे बढ़ते हैं हमारी तोचा के नीचे छोटी रख्ट वाहिकाओं को क्या कहा जाता है इसे कोशी का कहा जाता है क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है तो option A जो है आपका right answer हो जाएगा और एक यूवा पुरूज का रख्ट चाप समाने तो कितना होता है तो एक यूवा का रख्ट चाप के बात के जाए तो 120 वाटा 180 होता है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि DLA में आन्वान सिक जानकारी को परतियत शुरूप से बेवार में नहीं ल सभी साहसे वघाए तो सही उत्तर हो जाएगा और भारतिय ऑ रेलवे ने जंवू और कास्मीर में 10 नदी पर 20 सबसे ऊंचे रेलवे अर्क ब्रीज के निमान का कार्ज पूरा किया हैं तो यह कहन चिनाब नदी पर किस नदी पर Вас तो टो चिनाब नदी पर इसनका सही प्रादेशिक निर्वाचन चेत्रों से पर्त्यक्स निर्मान द्वारा निर्वाचन द्वारा चाहिनित होंगे यह आपका कितना अमुछेद एक्सवाचन के नुसार यह 500 विद्वाचन सब्सक्राइब और अनादिक दो साथ से अनुस्वास होंगे तो पांस और साथ होंगे आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा अंगी क्रिद किये जाने के समय भारतिय समिदान सबसे लंबा समिधान था जिसमें मुलता डैस अनुछेद तो लगभग इसमें अनुछेद कितने थे 395 अगे से 5 फ्रस्त के हैं अगला प्रस्न है कि घास में निमलिक्षित में से कोन सा प्धार्थ अधिक मातरा में होता है गहास में स्ही हथी नात्र रो Foxy स्ठीक望 dalत दा Alec ये तोचा की विमारी होती एंग्या इन में से कौन सा रक्त के जमने के लिए आफसर खनीज आयन है तो का सकते हैं कैल्सियम और सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्ट देखते हैं कि अंतस्तरावी गृंतियों को इस नाम से भी जाना जाता है तो इसे नली का विहिन गृंतियों के नाम से भी जाना जाता है तो आप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा हार्मोन अग्नियासी रस तथा बाइकार्बोनेट आयन के उत्पादन को प्रेरित करता है तो यह कोलेसिस्टोकाइनिन तथा स्क्रेटिन जो होता है यह होता है तो आप्शन सी जो है यह क्या हो जाएग और अगला प्रस्ण है कि सोसन का नियंतरन मस्तिस के किस भाग से किया जाता है तो सोसन का जो नियंतरन होता है मस्तिस के मेडिूला यानि कि अबलूंग्टा से किया जाता है तो मेडिवूला अब लूंगता से किया जाता है तो option B जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा एक अधिकार नामक बजार संदचना वहां मौजूद होती है जहां किसी बजार में डैस होता दो होती है तो क्या होता है, तो केवल एक विक्रेता होता है, या होते हैं, तो option B क्या हो जाएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रोशन है, कि निम्डिखित में से कौन सी पर्दा, फुटबॉल से संबंदित है, तो फुटबॉल से संतोस्ट टॉफी जो है, ये आपका फु पाहड लाल नहरू ने दिया था, तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, और अगला प्रोशन देखते हैं, प्रोशन नंबर आपके सामने ये रहा, कि आयोडीन ठोस से उर्दपातन पर बनने वाले वास्प का रंग कैसा होता है, तो आयोडीन ठ पानी में डैस के अधार पर विवस्तित किया गया है, तो इसे बहुते परवानुदर्मान के अधार पर विवस्तित किया गया है, तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा, पानी में निल्मीत अमली बिलियन में विदूद परवाइत होती है, क्योंकि उनमें डैस उत्पन होते हैं कि में हैडरोजन आयन जो है यह उत्पन होते हैं तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और जैसे जैसे हम आवर्शादनी के किसी समूह में नीचे जाते हैं एलेक्ट्रोन बंदुदा क्या होता है वो घटे जाता है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा निमलखित में से किस गैस के सर्फर डाई अक्साइड और कारवन बोन अक्साइड के साथ मिलने के वज़े से अमल बरसा होता है तो अमल बरसा जो होता है यह नाइट्रोजोन अक्साइड के वज़े से होता है तो इलेक्टोन के साज़दारी द्वारे निर्वित योगी को सौसन योजन योगी कहलाता है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा और Oxford ने 2020 का Hindi World of the Year घोसित किया है तो वो कौन सा है तो आत्म निर्भरतता जो है ये Hindi World of the Year घोसित किया गया है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसन है कि World Athletics ने किसे Women of the Year आवार 2021 से सम्मानित किया गया है तो ये आपका अंजू बेबी जॉर्ज को किया गया है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और भारतिय बेड्मिन्टन संग का निर्वरोध अध्यक्स किसे चुना गया है तो इसे हिमंद विश्वा सर्मा को चुना गया है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला प्रसन देखते हैं कि मोती के मुख अवे क्या होते हैं तो औक्सीजियन अमोनिया से प्रतिक्रिया को और नाइट्रोजन देता है और correction c आपका सही उत्तर हो जाएगा ब Online कि दू सब्धों का सनवेक्स है ब्लाग जो है किने सब्धों का सनवी जान है तो यह वेव लॉग का सन योजन है तो वेव और लॉग तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा और अनुबंसिक हेरे फेरे द्वारा प्राकिर्तिक प्रयक्तियों से बिक्सीद जिवानूं का कौन सा जिवानूं विभेत समुद्र में विक्रे तेल का निवारन करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है तो ये सुडो मुनास जो है इसको तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और दुनिया में इस पाथ उत्पाद़्यक देशों में भारत का स्थान क्या है भारत का स्थान दूसरा है नो बी आपका सही उत्तर हो जाएगा और कौन मानव अधिकार परिशुत कि सलाकार समीटी के पहले भारती पत्ता आजूत के पत्पर किने निजूत किया गया है तो सुरेज एंद पटेल को तो आप्शन ए आपका राइट अंसर हो जाएगा और किस हवाई अड़े ने नेट एनरजी नीट्रल एस्टेटस प्राप्त किया है तो यह आपका बेंगलूरू ने तो आप्शन C आपका रा दिया चलिए अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में सेयर करें अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें मैं ऐसे ही वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होता रहूंगा चलिए मिलते हैं अंगले क्लासिक की बात की जाएं तो केंद्री विधानसवा का पर्थम निरवाचित अध्यक जो थे यह विट्टल भाई पटेल थे कौन थे विट्टल भाई पटेल आप्शन बी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा यह 1925 से लेके 1930 तक केंद्री विधानसवा के अध्यक्ष टैकर चलिए अगला प्रशन है कि इन्मांट आसे को इस प्राचीन यूंयानि इतिहासकार और राजनवग इंडिया नामब पुष्ट के लेख कह bisschen जो है यह राजनवग आ आपका सही उत्तर हो जाएगा ठिक है कुछ फेस्टिवल ऐपल फेस्टिब Eliot आपका जबौक आपको घोनगे हिमालें हिमेल हिमालिय। ही महसibt लेह नहीं होता है रज मौर सो अल्हूरिसा में होता है तो आप्सन B आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न अगला प्रस्न की वाई मंडल में हवा के अन्वा द्वारा परकिर्णर के बाद सूर्ज के परकास का रंग कैसा होता है जब परकिर्णर होता है तो सूर्ज के परकास का रंग जो होता है यह आपका नीला दिखाई देने लगता है क्या होता है जब वायमंडल में हवा का अनुवक का द्वारा परकिर्णर के बाद सूर्ज का परकास का रंग क्या होता है नीला दिखाई देने लगता है तो एक किलो वाट आवर का मतलब होता है एक किलो वाट आवर सबसे ज्यादा बात पुछा जाता है यह होता है 3.6 इंटू 10 पावर 6 10 पावर 6 जूल और एक कैलोडी बरावर एक कैलोडी बरावर 4.2 जूल होता है यह सब इंपोर्टन चीज है इसको आप याद रखिएगा चलिए अगला प्रोस्न है अगला प्रोस्न है कि निम्लिखित निम्लिखित में से किस इस्टिती में हम कमरे के ताप पर पानी उबाल सक पर हैं तो आपसंट सी जो है आपका राइटांसर हो जागा डाव बरावर क्या होता है बल बटा च्छेतर फोल एक बश्तू 12 सेंटीमीटर फोकस की दूरी पर रखी गई है दूरी के उत्ता दरपां सा 6 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है परतिविम की स्तितिती और प्रा है एक बटा बारव एक बटा भी वकुर नहीं पता है भी हमको निकालना है वह हमारा है एक बटा मांइनस का छेंट के वह अनने दीजिए यह थर आएगा तो क्या होजाएगा एक बटा 12 अवर्छे बटा 12 इसका LCM हो जायागा 1-2-6 दोन बारह 22 करें 3 बट्टा 12 तीन बट्टा 12 का मतलर होता है 1 बट्टा में 4 क्या हो जायागा एक बट्टा में 4 प्रक्राइब जाया ना एक बट्टा में 4 अब एक बट्टा चार हो गया तो V कमान कितना आ जाएगा 4 cm यानि कि दरपन के पीछे आभासे 4 cm दरपन के पीछे आभासे तो option B जो होगा यह आपका صही उत्थर हो जाएगा अगला प्रस्न है कि परतियास्त एक परकार का क्या होता है तो परतियास्त एक परकार का जरॉत होता है तो option D जो होगा ये क्या हो जागा आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रवशन देखते हैं वीडियो अगर आप सब जो का अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर नहये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगला प्रवसन है कि माउंट आबू परोवत में इस्टेशन निम्रिकित में किस परवस्ते रईनी इस्टित है तो माउंट आबू लिक एस्टित है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और भारतिय समिधान का नुसार 10 की आये तक कि बच्चों को मुफ्त और अनिवार सिक्षा प्रावत करने का अधिकार है यानि कि 14 वरस तक के बच्चों को मुफ्त सिक्षा देने का प्रावधान है तो option A आपके क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं परकास की चार्ट सरवाधिक कहा होती है तो परकास की चार्ट सबसे सरवाधिक जो होता है यह निर्वात में होता है तो option C जो है आपके सही उत्तर हो जाएगा परकास की चार्ट जो होता है तीन गुना टेंट पार एट मिटर पार सेकेंड के चार्ट से हो परफ से इता है की बड़ाबर टैया है इस मचानी हो ऑघी है्स कमान हम्हेंams से चलोगे सब्सक्रा बढ़नो कितना यह उभ meer यह चाहिए जूरो पॉइंट वान टू यानि से कह सकते हैं उपर नबबे बटा नीचे 12 हो सकते हैं तो इसको कट लेंगे तो चाहिए इसको रहने देते हैं अब दर्मान बराबर क्या होता है दर्मान बराबर होता है आयतन जानि गुना डेंसिटी यहां एम कितना दिया है एम हमारे नब तो यह आपका काट्पिट कीजिए तो वी कमान 10.0-3m3 यानि कि 1000 cm2 आजाएगा 1000 cm3 तो ऑप्सन B जो है यह आपका सही उतर हो जाएगा अगला प्रस्टन है गुरुत्य तोरन कमान क्या होता है तो गुरुत्य तोरन कमान जो होता है यह प्रित्विव के आख्छांस पने इ सबसे छोटा होता है तो आफशन डी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रास्ट में है कि नाइट्रोजन परतिष ठापन जिवानुग स्रिक्सिंबेक्टिरिया और फलिदार पौधो के बीच का सम्बल्थ डैस का एक उधारन होता है तो आपका सही उत्तर हो जाए तो हरित पौधों को सो पोसित के रूप में जाना जाता है तो आप्शन एची जो है यह क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा चलि आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण आपके सामने यह रहा अगला प्रस्ण है कि डैस विस और्थवेश्टा में बढ़ते खुले पन परगते सील आर्थिक अन्यूसत्रा अन्यूनियास्रेता और ग्रहन ग्रहन आर्थिक करण से संबंधित पर क्रिया कौन सा है तो यह वैस्वी करण जो है वैस्वी करण है तो आप्शन भी आपका सही आर्ह gap Squr जाया से सरा दूरी पर होती है उसे ही आपसवी आपसा कहा जाता है तो ऐसके शच्प्राइण होसे होज़ाय का यई है को ने मिलकित मैं से कौन सा सुसुप्त नुल बात की जाए तो हवाई मी स्थित में मना लोगा होता है यह सुसुत न。 से पकानी कीया management चाहिए इसे सोडियम को का राय नीज़ंग का सिर्वल में समान आस्तर जोना चाहिए सब्सक्राइब करता है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा और तपेदिक की रोग थाम के लिए किस टीके का उप्योग किया जाता है तो तपेदिक यानि की रोग थाम के लिए प्योग किया जाता है तो ऑप्सन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्राशन है कि पुरानी किताबे में पन्ने के भूरे होने के पर किलिया को क्या कहा जाता है तो उसे फॉक्सिंग कहा जाता है तो ऑप्सन ब्यापका सही उत्तर हो जाएगा और समाने मनुस में धारवी धारवत दाउन से गृप्विश्य चम्तु क्या होते हैं तो धारवत तनलंतु होते हैं 12 याफिर जायेगा चलबनास identity one 00⑧ करन आपके सामने यह रहा June 2021 इसलिया कि सबसे ट्रेक करने वाली पहली भारतिय मुल्की महिला कौन बनी है तो यह हर्पित चंडी यहां पर आपका सहीवत्तर हो जाएगा और किस पधारत के जाता है तो आपसन डी आपका राइट अंसर जाएगा और ऑगद्रों की संख्या होती है चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसंद देखते हैं कि रसाइनिक अफग्रिया के दवरान परमानु कर्मांग 10 में हो जाता है किसमे हो जाता है तो यह समान रहता है रसाइन के अपक्रिया पर्मानुकर्मांग जो होता है यह समान रहता है तो option CYP का सहिवत तो हो जाएगा और निमलखित में से किस तोट में एल्क्ट्रनों करणicateaci सबसे अधीक होती है तो फ्लुरीन जो होता है इसमें इल् dikk 2025 और सबसे अधीक होता है और निम्रीघिती मेर्सा कौन सी प्डाक्स है जर्मेनियं जो है जर्मेनियं contenido है सब anos सिसे में धातु के गुण दोनों पाए जाते हैं उसे से बसक्तुत कहा जाता है द Там लेह खेम कैने में अपशेन और कर्म के रूप में काम करता है तो ऑप्रस चाहिए तो आप सी जहे आं नारे असर जाएगा नैट्रस-उ กर्ण कि बाद की मैं कि आसे तो आप्सन जी जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण आपके सामने यह रहा कि किस किस बॉलिवर अब नेता को कुरूना टिक्या करन अभियान के लिए ब्रांड एंवेस्टर बनाया गया था तो सुनो सुद को बनाया गया था तो आप्सन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा और किस राज सरकार ने महिला धावक दूती चंद को विन्नी पुरुषकार से समानित करने की घुषना की है तो यह च्छतिजगर तो संडी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा अक कन्वेशन तो उपर कर लेते हैं कि थोड़ा से नीचे भी करना हो हुआ है कन्वेशन सरक्षन के दूश्टी से भारत का सबसे बड़ा रामसर अस्थर कौन सा है तो सबसे ब डागा लेंड का और उप्सण सी जो है आपका से उतर हो जाएगा अनलोसर महस्थर किस राज के अंसासित परदेश में मनाये जाता है तो यह एक पर्संट के सांथ बनेगा यह एथिलीन ग्लाइकॉल बनाएगा और कौन से किरने वैदूच्ष छेत्र में बिचलिट नहीं ह होती है तो गामा किर्ने जो होती है यह वैदूत छेत्र में बिचलिक नहीं होती है चस्मा थोड नाविकिए सक्टित कहां इस्तित है तो यह आपका पाकिस्तान में जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रस्वासन है निवकित में से कौन सा कंप्यूटर के हाड़वेर का एक भाग नहीं है नहीं एक और है तो माइक्रोसफ आफ्वी जो हता है यह कंप्यूटर का भाग नहीं होता है यह सेट जो है 11 अभी हमने देखा है अब सेट नमबर हम 12 देखने वाले हैं ठीक ह सेट नमबर 12 का पहला कोशन आपके सामने है कि निवकित में से कौन सी रचना काली दास की नहीं है का रहा है तो नितिसार जो है नितिसार रचना काली दास का नहीं है तो आप्शन C आपका सही उत्तर हो जाएगा और 1498 में वासको डिगामा कहां पहुंचा था तो 1498 में वा वाइथ होती है तो कि रोशियो जलधारा जो है यह पर सांत महसागर में आप्शन D यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और आर्कमीडीज ने आर्कमीडीज ने आर्कमीडीज के सिदान की खुच के बाद क्या निर्धारित किया था यह राजा के मुकुट में सोने की सुद्धा को किया था तो आप्शन D आपका सही उत्तर हो जाएगा और निन में से किसका विजुद पर चिरोद उच्छोगा तो उच्छ की बात की आपका सबसे जाएगा तो साथ और यहीं से आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्रस्न देखते हैं कि बिदुद्धरा का परवाद होता है यह क्या होता है विदूद आवेसों का होता है तो option B आपका right answer हो जाएगा यहीं से क्या होता है Q बराबर IT होता है भुकम अगात तरंगों से पहले dash तरंगों उत्पन करता है जो कुछ जानवरों को क्या करता है सचेत करता है तो अफसरब तरंगों उत्पन करता है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और मानौन नेतर में निकर दुरिश्टी दोस्त को दूर करने के लिए उप्योग में आने वाला लेंस होता है वह आपका उत्तर होता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्न है कि कंडुक्टर में विदूद परवा और संभायूत अंतरों के बिच क्या संबंध है तो संबंध की आई देखा जाया तो आर बराबर क्या हो जाएगा भी बटाइज कॉंस्टेंट ऑप्सन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्न देखते हैं और अगला प्रस्न आपके सामने यह रहा है कि सुरज कुंड मेला जिसे अंतराश्टे सिर्फ मेला की कहा जाता ह है, डेच में आयोजित किया जाता है, कहां यह रहा जाता है तो यह आपका हरियाना मी हरियाना में यहन किया यह 87 तो option D जो है अनुछे 87 जो है तो option D सही उत्तर हो जाएगा और घर्षन हमेशा गति का क्या करता है घर्षन जो होता है यह हमेशा गति का जुरोध करता है तो option A आपका right answer हो जाएगा 6 उम के 3 बराबर बराबर पर्थिरोध एक दूसरे के समांतर जुरो हुए तो इस सनु . aktiv価 क्या होते है एक वकोफिलेट एक वकार 1्प्लस एक वकार 2 पिलस 1 sun A एक वकार 6 एनका 6 एक वकोफिलेंटक वकोहित्यू से पर्षाल जा के तिन जो है तो उप्शन B जो है यह आपका सही उत्तर ही जाएगा चलिए अगला प्रास्टन है कि किसी गेंद को यह उपर कि पचीस मीटर पॉटीस सेकेंड के प्रादम फिक वेक से फिका जाया तो इसे अपने उस्तम बिंदू तक पहुचने में कितना समय लगा जबकि जी कमाना आपको 10 मीटर पॉट सेकेंड लेना है अगर उस्तम यह 25 जी कितना दिया है दस यानकि 2.5 सेकेंड तो आप्शन बी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा मनुस्ष्ट के विर्ग की मुर्ष संरस्टनात्मुक और परकर्यात्मुक इकाई क्या होती है तो यह इकाई जो होती है निफ्रोन होता है तो आप्शन डी जो है आपका रायट अंसर हो जाएगा अगला प्रॉस्ट में होती है यानि कि दिल में नहीं होती है और चांड की आगे बढ़ते हैं और अगला प्रॉस्ट देखते हैं अगला प्रॉस्टन जो है आपके सामने यह रहा है कि डैस बैंकिंग पर नाली में धन का विष्थार या संकुचन करने और ब्याज दरोग पर भायुत करने के लिए केंद्रिय बैंक द्वारा की जाने वादी सरकारी परतिभूतियों की खरीद या विक्री को संदर्भित करता है यह क्या करता है खुला अगला प्रसन है कि बिल्रूबिन और बिलिवार्डिन स्त्रावित होता है तो यह कहां है स्त्रावित होता है तो यह आपका लिवर में बिल्रूबिन और बिलिवार्डिन स्त्रावित होता है तो आप्शन वी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा अब अचली से प्राप कॉड्ड लिवर ओल किस विटामिन का समिद्र इस्त्रोथ होता है यह विटामिन डी का आप्शन सी सहीव हो विटाएं वे जिव जो जो बिभीन भोज कदारतों को ठोस या तरल अवस्ता में गर्ण करते हैं क्या कहलाते हैं तो उन्हें प्राणी सम्भोजी कहा जाता है अगला प्राप्रशन है कि हमारा दंत, वल्ग यानि इनेमिल डेस से बना होता है यह किसका बना होता है कैल्सिय कर बना होता है आप्सान सरीर में आउसता नुधीर का भाग भार शरीर के तुल्ला में लगभग क्तना परसंट होता है यह लगभग साथ aha परसेंट होता है आपका सही उत्तर हो जाएगा और नवजाद बच्चे के सरीर में लगभग कितनी हड्डियां होती है तो आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन आपके सामने यह रहा 26 जुलाई 2022 को भारत के कितने आदर भूमियों को नए रामसर साइट के रूप में नामित किया गया है तो यह आपका पांच तो आपसन डी आपका सही हो जाएगा और अरब सागर में आये चक्रवाद तावते का नाम करांद किस देख ने किया था यह मियानवार ने किया था त आपका सही हो जाएगा और टाइम्स पचास मुस्ट डिजारेबल में 2020 में सुसांग सिंग राजपूत की रैंक क्या थी उनकी रैंक पहला था तो आपका सही हो जाएगा अगरा प्रस्ण है कि समाने तब परजुक टूथ पेस्ट की प्राकृति क्या होती है तो टूथ पेस होता है तो प्रोटोन की संख्या क्या हो जाएगी तो प्रोटोन की संख्या क्या हो जाएगी निट्रोन की संख्या बराबर परमानों भार माइनस एलेक्ट्रोन होता है यहां हो जाएगा 30 माइनस 11 ठीक है और निट्रोन की संख्या क्या पूच रहा है प्रोटोन की संख्या तो क्या नाम है इलेक्ट्रोन की संख्या बराबर क्या होता है प्रोट्रोन की संख्या यहां पर क्या हो जाएगा तीस माइनस 11 12 हो जाएगा कितना हो जाएगा प्रवानु कर्मांग जेतना होगा प्रवानु कर्मांग और नेट्रोन की संख्या क्या होता है बराबर होता है कि इसी भी उधासिन परवानु में परवानु संख्या और इलक्टोन की संख्या बराबर होताया तो यह भी 11 हो जाएगा तो आपको सही हो जाएगा और 6.0.000.000.000,000,000,000,000 …. सब्सक्टाइब इसक्राइब होते हैं तो आपका डिक्राइब इससे लाइब अंसर जाएगा लोरी यहां में सम्योज एलेक्टोनों की संखिया इसक्टाइब तो केसील जो है यह ना अमल है न चार है इसे पोटेसियम क्लोराइट कहा जाता है यह आइनिक जो भी खोता है तो आपसन C आपका C हो जाएगा और H2SO4 में हाइडोजन कितना हो जाएगा दो गुना एक सल्फर का हमको निकालना है तो हम एक्स लिख देते हैं ऑक्सिजन के क्या हो जाएगा ना चारOW मैंने सका दो चार गुना मैंने सका 2 बराबर जीरâu यह हो जाएगा दो ज्फर लस एकस लस चारव जोना 2-8 तो यह मैंने साट दो छो एक्स कमांद के आप जाएगा च्छ vision a जाएगा चलिए यह मैं आगे बढ़ते हैं और अगला इंगालर प्राश्न नुमबर 12 मेश्च । कि अंतराष्टेz निद्वश कम मन जाता है यह 19 अप्रिल को मनाया जाता है और अप्शन ईध़ हो जाएगा और अंग्रेजी भासत से रहने के लिए साहिट अकेर्मिक प्रुसकार 2021 किसने जीता है तो यह आपका नमीता गोखले ने आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रॉसने के अप्रिल 2022 में भारत और किस देश के बीच आठ साल बाद रेल सेवा बहाल की गई है यह नेपाल के बीच तो आप्सने यहां पे आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला प्रॉसन देखते हैं कि अंत्रिक्स में पहला सान अभास किस ने सुरू किया था यह फ्रांस ने तो आप्सन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा और किस राज ने मिशन इंद दुसमे पहला हस्तान जो है हासिल किया है तो यह कि आपका सही उत्तर हो जाएगा और निवनिखीत में से कौन सा लोहे का ऐश्ट है यह तो अगला प्रॉसन है कि लागा टब्र लोहे पर 72 गराम जलवास पर वाहिद करने पर LH2 का कितना इतन फॉल्ण और कितना आयटन बहुतर गराम बहुतर गराम जलवा से हिस्टीपी जाएगा बाइस चर्चों के छोँ हद में जाद में आठकनों नावासे पॉइंट सिक्स लीटर तो जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा देखिए यह क्या होता है लाल तपलो ही क्या होते थी फी प्रस फोर एच्टू का अब करेंगे तो यह एफी थी ओफूर बनाता है यह कह सकते हैं फोर एच्टू को यह निकाल देता है चलिए अगला प्रस ने होट मेल में होट मेल डैस में सुरू किया गया था तो होट मेल जो है उन्नी सो चानवेर में सुरू किया गया था तो ऑप्सन सी आपका सहीव तर हो जाएगा और भालत का पहला चंद्रमिसर्ट चंद्रियान वन को डैस स्पेस क्राफ्ट से संचार के टूर जाने के कारण समाप्त हो गया था यह कब 29 अगस्त 2009 को आपका राइट अंसर हो जाएगा चंद्रियान वन एक उबगरा का दरमान जो था 1380 किलोग्राम के आसपास था यह सेट 12 खतम अब सेट हम 13 देखने वाले हैं चलिए सेट 13 का पहला कोशन देखते हैं सिर्ट 13 पहला कोशन जो है यह आपके सामने की सम्राइट असोक का पितामा कौन था पितामा की बात की जाए तो यह चन्रगुप्त मौर्ज था तो अपसन यह आपका सेउतर हो जाएगा और भारत सरकार का आर्थिक सर्विक्षन 2021-22 का नुसार, अप्रेल नुम्बर 2021 का दौन भारत में हो पुल आयात में से किसे देश का जोगदान सरवधिक है, तो यह चीन का, तो आपसन यह आपका सही हो जाएगा, और निम्न में से कौन सा प्रिथिव को मंडल के सबसे निचली परत है, सबसे निचली परत जो है, यह छोग मंडल है, यह आपका रैट आंसर हो जाएगा, चली आगए बढ़ते हैं, कि सुनार का पून रूप क्या होता है, तो सुनार का पून रूप होता है, साउंड निवगेशन पैसन हे चजय से निम निम नम निकाह लाती है, यह कह लाती है, नो प्रिथिव के चेचिंग क जाता है तो गुरुद द्वर्जी च्वर्ण को स्मॉल जी से दर्साया जाता है कि अंग्रेजी के छोटे अक्षट जी से तो आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्न है कि जीमनाष्ट अपने हाथों पर कुछ खुर्यदार पधार्त क्यों लगाते हैं इसलिए लगात सबसे लोनिय सागर कोन सा है लोनिय सागर की बात की जाए यह लाल सागर है इसलिए लाल सागर है सबस्ट्र और से चिनषट darkjack कंडशा क्से उत्तर हो जाएगा में जाएं और हो जा गयाटन की गये परादान त नहीं T Gaussian सुचित यह उनियकी आपका सही उत्तर हो जाएगा जीपियेस के संदारभ में नयम रिखित में से कौन सा कथन सही है GPS GPS के संदर में अगर सही देखा जाए तो यह क्या सही है तो परवत और बिल्लिंग ब्लोग GPS सिगनल के लिए बाधा बन सकते हैं तो ऑप्शन डी जो है आपका सही उतर हो जाएगा एक विदूद अब बीट के टर्मिनल हो जो कि बीच विवांदर संभाववित अंतर साथ वोल्ट है जब यह स्तरूथ चार एंपियर धारा खींचता है यह संभाववित अंतर को बढ़ा को 157.5 वोल्ट कर दिया जाता है तो फीटर द्वारा क्या धारा खींचा जाएगा तो इस भीज डार Love होता है यह बी कितना दिया है साथ ओर आई कितना दिया है एक फॉर यह आई मट यह कभी ओने अब V2 कितना दिया है आपका 167.5 कुछ नहीं करना है V1 बटा V2 बराबर I1 बटा I2 कर देना है V1 कितना दिया है 60 60 V2 कितना दिया है 167.5 बराबर 4 बटा I2 4 से कर दिजिए पंदरा बार में 15 से इसको कर दिजिएगा तो यह 10.5 एंपियर आजागा यानकि I2 का जो मान होगा 10.5 एंपियर तो ऑप्शन A आपका सही उत्तर हो जाएगा और गर्मियों में लोलो की लम्बाइ बढ़ने से उसका आवर्द काल क्या हो जाता है आवर्द काल भी बढ़ जाता है तो ऑप्शन A जो है आपका रइट आंसर हो जाएगा क्या होता है आवर्दकाल लोलो का वर्दकाल होता है टी वराबर टू पाई अंडर रूट एल भाई जी होता है चलिए अगला प्रस्म है कि 11 हुमर मानों सरीर के किस अंग का एक भाग होता है तो यह आपका आख का तो आपसन डी आपका सही हो जाएगा और हड़िक को सिकाओं सब्सक्राइब कर रहे हैं जो से बना होता है किससे बना होता है तो यह आपका सही हो जाएगा और प्रस्म प्रस्म है भारत सरकार के आर्चिक सर्वक्षण बना होता है तो यह आपका सही हो जाएगा और उस्ताद अमजद अली खान निम्रकित मेंसे किस वाद्यांत के वादक्त है तो यह सरोद के आपका राइट आनसर हो जाएगा और स्वादिष्ट भोजन को देखने से आम जाएगा आपका संचुरन करता है चुर अपका संचरन करता है यह आपका संचरन करता सबसे अंत्रिक भाग और सबसे बहरी भाग काला होता है काला कियो होता है तो काला इसलिए होता है कि बीना जले हुए कारविंकोनों को मौझूद्गी के कारण तो option D जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ट देखते हैं कि मनुस में किसका पता लगाने के लिए अस्ति परडिक्शन किया जाता है तो अस्ति परडिक्शन जो है अंत्रिम आयू के लिए तो option B जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लकीट में से किस प्राकृतिव पधारत में लौ विधमान होता है तो लौ विधमान होता है कहां मायोगलोविन में तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ट ग्रेमी आवार्ड जीतने वाले पहले पाकिस्तानी महिला गायक कौन बन गई है तो यह आपका अरूज आफ्ताब तो option D आपका सही हो जाएगा कन्वेशन सरक्षंगे द्रिष्टी से 20 का सबसे बड़ा रामसर साइट कौन सा है तो आपका बोलविया जो है यह 20 का सबसे बड़ा रामसर साइट है तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा दुडलब धातू वेनेडियम किस भारती राज में पाये जाता है तो यह रूनाचल प्रदेश में तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि निम्रिखीत में से किसे सुस्क वर्फ के रूप में जाना जाता है सुस्क वर्फ के रूप में ठोस कारवन डैक साइट को सुस्क वर्फ के रूप में जाना जाता है तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और बड़े अनु बनाने के लिए अनु प सभागी मिश्रण होता है और निमलकीत में से किसने एलेक्ट्रोन के खोच की है ज। यह आपका राइड आंसर जाएगा जैन्स चैडविक ने निव्ट्रोन की खोच की है ठीक है और रदर फोर्ड ने नावी का मि दिया था अगला प्रस्ट कि कोई तत्व आवर्थ दो और संब्स तत्व के परमानु में सन्योजी इलक्रोनों की संखे कितनी होगी सन्योजी इलक्रोनों की संखे 2 होगी जो है आपका राइट आंसर होगी जेडन तिथा एजी प्राकृति मुक्तब पाए जाते हैं यह सल्फाइट के रूप में आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्ट देखते हैं अगला प्रस्ट आपके सामने यह रहा कि किन दो देशों के मद अंतराष्टी चंद्र अनुस जगनात का निधन हो गया है और अमेरिका के पहले फेडरल जोज बनने वाले पहले मुस्लिक मुस्लिम अमेरिकी कौन बन गये हैं तो यह आपका जाहिद कुरेशी तो आप्सन सी सही हो जाएगा मलेर को किस राजने 23 जिले के रूट में मानेता दिया है यह पंजाब ने का राइट अंसर हो जाएगा और नैट्रोजन के एक उक्साइड का वास्प घंदर आज है तो एक उनुमें ऐल्ट्रोनर की कुल संक्या कितनी होगी अगर वास्प घंदर है अनुभर क्या हो जाएगा अनुभर इसका दूबना हो जाएगा जयने कि पंदर दूबना 30 अब निट्रोजन की ऑक्साइड N O X का अनुभर कितना हो जाएगा अनुभर 9 9 9 इसका भाहर कितना हो जाएगा 30 हो जब इसका 30 होगा तो इसका हो जाएगा 14 प्रस इसमें किसका कर रहा है कि नाइट्रोजन पेक अंने ऊक्साइट के एक अनोम इपनों की संक्खेक कितने होगी इपनों की संखे अगर हम निकालने यह जाएगा एकस गुना 16 बराबर 30 तो X कमान यहां से क्या निकल के आगए एक इलक्ट्रोन की संख्य क्या हो जाएगा 7 पलस 8 15 क्या हो जाएगा जानिक इलक्ट्रोनों की संख्य कितने हो जाएगी 8 7 15 तो option D जो है आपका right answer हो जाएगा अगरा प्रस्म है कि केल्सें तो आरगन के प्रमानु भर 40 से इसलिए इने ISO 2 कहा जाता है तो option C पे right answer हो जाएगा और आद्धुनी कंप्प्ट्रों क किसे कहा जाता है यह एलक्त ट्यूरी को कहा जाता है अपशन यह आपका सही हो जाएगा तो भारत में इंटर्णेट के शुगाद कभ हुई थ भारत में इंटर्नेट की सुलवात 15 अगर्ष्ट 1995 रिसीव को किया गया था यह सेट 13 समार्थ हो गया है अब हम लोग सेट 14 देखने वाले हैं ठीक है सेट 14 का चलो सेट 14 का यहां से पहला कोशन यहां से कि दोस्तों की अन्यमीत का क्या होता है जो एस्थेट गर्षन का कारण बनता है यह इंटर लॉकिंग होता है तो आप्शन डी आप का राइट अंसर हो जाएगा अन्यमी कितने से कौन से आवाद सुनने में सुखद और उच्छ गु का गुम उतिकर अन्यमीट्र होता है तो आप्सटम डी आपका सहीवत तरह जाएगा और आविर्ति का इसे मातरक मींस थोटा है और आबिर्ति का इसे मातरक होता है चलिए आगे बढ़ते हैं कि जब हम एक हतवरी के मदद से मां स्पेशिय बल लगाते हैं तो कौन से अन बल भी कील को दिवार में ठोकने में योगदान करता है तो यह घरसन भी जो है तो आपसन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लिखित में से कौन सी धातु बि सब्सक्राइब और हम निम्लिखित में जैनले लागुत की थी तो यह आपका लोड डलहोंजी ने पार्ट यह आपको राइट अंसर हो जाएगा और पहली विकास रिपोर्ट संजुक्टराश्ट विकास काजग्रांद्वरावर्ट्स डैस में परकासित की गई थी 12 910 फिस आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रशन हम देखते हैं अगला प्रशन है यह आपका यहां से अगला प्रशन है कि 10 cm वेरर फोकस दूरी के उत्तर लेंस के च्छंद्दफ क्या हो जाएगी 10 cm है क्या है पी ब्राबर क्या होता है 1 by F 10 cm है यानि कि 1 by 10 cm ये मिटर में है इसे 100 कर दिजिए ये कितना हो जाएगा प्लस 10 डायप्टर तो option V जो है आपका सही हुदतर हो जाएगा यदि तरंग 10 10 डिज़ पर माइनस 3 मिटर तथा अबर 30 10 हट्स है तो तरंग V क्या होगा भी बराबर क्या हो जाएगा एन लेमडा यानि कि 10 गुना 10 के पावर माइनस 3 यानि 10 डिज़ पर माइनस 2 मिटर पर सकेंड तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा इफेडरा पौधे को किसके अंतरगत वर्गी कृत किया जाता है तो इसे अनाविरती बीज के अंतरगत तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा निम्लिखीत में से कौन सा पसू हार्मोन है हार्मोन कौन सा है तो इंसुलिन जो होता है इंसुलिन पसू हार्मोन होता है तो option प्यजिस बांद चाह ब्यूंग और भॉम शरील में जाएगा और मानुव शरील में बइसे पॉट में जाता हैं में आपका सही उत्तर हो जाएगा वर्स इनिस सोच्पन में भासा नहीं ब्षा आधार किया गया था यह ऑप्तिया पार और भारती समयधान का विल्टे को कुञ़ता यह विजिए यह संसे हिएं चलिए झैटिभ यह पम फिलिजनी और अगला प्रसन देखते हैं करने जैए कि कि सुर्न टॉर्त हैं जब मुप का प्यश्क इतना ऐसा कॉम होगा तो दान्त का सडना सुर्ण हो जाएगा ऑपीने के पानी के अपर्थी में कॉजिए इक आपका है यह मानौ अपस्तित से संधुन तर इस सब्स्तित से या उसेक्ता होता है तो option B आपका राइट अंसर हो जाएगा और निमलखीत में से कौन सी गरंथी बिर्दी हर्मोन का स्तराव करती है तो बिर्दी हर्मोन का स्तराव करती है तो option B आपका सही हो जाएगा और अंटो मोफिली प्रावर इनमें से किसकी मदद से होता है यह आपका कीट की मदद से होता है तो आप से यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा और तो बेश्ता कि पर्मुक्षाम्रिक उध्योग को नियत्रिद करने वारे सरकार के साथ एक समझवादी राज को उध्यश को प तिन स्टेनियों में तो option C आपका सभी हो जाएगा और भारत में सरवच नयाले में नजित होने वाले पहली महिला नयाधिस कौन थे यह फातिमा बीवी थी यह NTPC में पूछाएंगा प्रशन है तो option A जो है आपका राइट अंसर हो जागा फातिमा बीवी को 1993 में राष्टे म और अधिकार आयोक का सदस भी बनाया गया था चलिए आगे बढ़ते हैं जोग जल परपात किस राज में स्टित है तो जो जल परपात जो है करनाटक में स्टित हैं То option C जो है यह क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रोस्न देखते हैं, अगला प्रोस्न ये रहा, कि कार्बन के बाहकोस में कितने इलक्टोन होते हैं, तो कार्बन के बाहकोस में चार इलक्टोन होते हैं, आपसन B आपका सही उत्तर हो जाएगा, और सजाती सिरेनी कार्बन योक्यो के एक एसी सिरेनी है, जिसमें डेस होता है यानि कि अलग-अलग संख्या में कार्बन परमानों पाए जाते हैं किंदु समान कर्यात्मक समों में पाए जाते हैं तो अप्शन ए जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा और संतुलित रसाइनिक समिक्रांद वरकिस जानकाली को ब्यक्त किया जाता है यह और उत्पादों से संबंदी सुथर परकिरिया में सामिल अनुओ के कुल संख्या और अभी कारकोर और उत्पादों के संबंदी दर्मा हम को सकते हैं विकल्प में ओल अप्शन डी आपका सही हो जाएगा निम्लिखित में से किसने परमानों की औभी वाज़ता के बारे में बताया था परमानों के बारे में जोन डॉल्टन ने बताया था और अप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगरा प्रसने की स्वेट परकास में से निम्लिखित किस रंगी तरह उच्छतम होती है निकी जादे होती तो विब्योर की बात की जाए विब्योर में तो सब अपसे जादा किसका होतें लालका सबसे ज्यादा होता है अप्शनगी ज, आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रसन है कि सुगा में भारत एव का संबंद किस समुझ से हैं तो यह आपका दिव यांग जन से हैं तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा और 2026 राष्ट मंडल खेलोक मेजवानिक किस देश द्वारा की जाएगी तो यह आपका उस्टेलिया के द्वारा तो ऑप्शन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा किस पुर्व राज नहीं को नेता जी प्रुसकार 2022 से सम्मानित किया गया है तो यह आपका सिंजो आवे को तो आप सची जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन सामने यह रहा है सबसे परवल अमल कोन होता है सबसे होता है क्या होता है sono 254 इंस अपना 맡ऊड़ नितर Chelsea होगी tutaj 24. it को 22.4 से भाग वे लिए दो मौल हो जाएगा तो option b और आपका १ार यूरल क्या होता है यूरल यह इंटरनेट पर पर प्रतर सिस्ट वेड़ों पेज होता है तो option a आपका न सर भारत द्वारत ध्यूरा पर किसे बनाया गया है तो यह आपको मास्टर कार्ट को आपका राइट अंसर हो जाएगा और भारत सरकार द्वारब भुष में परमानु उर्जा समयत लगाने के लिए कितने नए अस्थलों के लिए सैधानिक मनजूरी दी गई है यह पांच के लिए तो आप्शन डी यह आपका राइट आंसर हो जाएगा किस डेस के अड्डू सहर में एक भारतिय वाने जिक दूतावास खोलने को मनजूरी दी गई है यह आपका मालदीव में और महिला होकी एसी कब 2022 में भारति angry के कपतानी किस ख्छारी द्वारा की गई है यह विद्व का विदक कुणिया मतरुारा ने कि पहले लखी-इक करणी की घोसना की है यह यह जह अपका राइट आंसर समय है। अगला प्रस्ट नहीं है अब हम सीधे आते हैं सेट नंबर 15 में और ये उंतिम सेट है ठीक है उंतिम सेट है इसका पहला कोशन देखते हैं कि से कांच तूटने और इमारतों को नुकसान पहुचाने जैसे घटनाएं हो सकती हैं तो सुपर्सोनिक वीमान द्वारा उत्पन तरंगे से क्या होती हैं कांच तूटने और पहुंचाने जैसे घटनाएं हो सकती है तो आप्शन दी यहां पर आपका स्यूद्थर हो जाएगा और हवा से कांच के प्रिज में प्रवेश करने वाली परकास किने किस परकार जुकेंगी यह अविलम क्यों जुकेंगी तो आपका राइट अंसर हो जाएगा डेस सदीस रा हमान के उत्पतीजा संबंदित है तो आप्शन सी जो है अपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रस्न है कि एक विदूथ हीटर के टर्मिनलों के बीच संभावित अंतर साट वर्ट है जब यह स्तरोच से चार एंपी एक धारा पर वाहित करता है यादि विवांतर वरक वर्टमान परवाही नहीं होगा आपका राइट अंसर हो जाएगा ब्यास सम्मान नामिक सहाइत पुरुषकार पर्थम बाट डैस वर्ट में परदान किया गया था यह आपका 1901 कानवेर में दिया गया था तो आप्शन ए आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्रशन है कि जाती भासा समुदा है बोड़ो नियुमें से किस भारती राजकें साचिर परदेश का मुल्निवासी है तो यह अप्शन है आपका राइट अंसर हो जाएगा ब्यूस को सबसां उच्छा जल पर पाद एंजल्स फॉल्स कहां इस्तित है एंजल्स फॉल कि किसी द्रव या गया इसकी दू करमागत परतों के बीच उनका आप एक्चित गति का बिरोध करने वाला बल क्या कहलाता है इसे ही सियान बल कहा जाता है तो आपसंद सी आपका राइट अंसर हो जाएगा सिंट्लस इनेजर में दोसों बीसों के दू परति रोध छे भूर अबर क्या हो जाएगा भी बट्ते में आर भी कितना दिया है चौव वर्ट और आपका आर कितना है दोस बीस तीस च्छो बट्ट तीस यानिकी शौ पांच यानिकी 0.2 एंपियर तो आपसंद आपका सुही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्टन है जाक, कि दो बस्तों के बीच की दूरी को या दी दूगना कर दिया जाए, इन दोनों के बीच बाल पर क्या पहर पहरेगा? चार गुना हो जाएगा. सिंपल सबात है, चार गुना हो जाएगा. एफ बराबर क्या होगा? छी um one, एम two बट रेका होता है? आरे स्कार होता है यादि दूनों को दूना कर दिया जाए इसको भी 2M, 2M1, 2M2 कर दिया दो दूना कितना हो जाएगा चार गुना हो जाएगा यानि गुरूतिया बल चार गुना हो जाएगा तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और tarsal हड़िया सरीर के किस भाग में पा पाल्सियम और फासफोरस का होता है तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा डैस एक नियुटर मेट्रिक्स के साथ एक संद्योजिक उत्तर भी होता है तो राक्त होता है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा गुरू सिखर चोटी नियुम में से किस परवत माला के सबसे मु अधिक नहीं करना है तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लिखीत में से कौन से आर्टी कदिविति आप प्राथ्मिक छेत्र का अंतरगत आती है तो खनन जो होता है यह प्राथ्मिक छेत्र का अंतरगत आता है तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लियक और से किस कमिज़ित कमी से रिकैट शुरो होता है तो विटामिनी के कमी से रिकैट सर्विता होता है तो option A आपका राइट अंसर हो जाएगा साइनोवियल द्रॉफ किस में पाए जाता है तो साइनोवियल द्रॉफ जो होता है यह जोर में पाए जाता है तो ऑप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा डेस में बिर्धी के साथ वास्विकरण की दर बरती है तो किसकी तो प्रिष्टि यह चेत्रपल और अपान दोनों में विर्धी के साथ वास्विकरण की तर क्या होती है बहुती जाती है तो आपसंट बी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ट देखते हैं उस बिलियन का उस बिलियन के पी एच मान किया होगा जो लाल लि प्राइट वेशी ने किस श्रहणी में में आता है यह मंध्य मानो विकास के श्रहणी में आता है तो अपसंट अन्सAl हो जाएगा श्रवन स्रवन वेल गोला में इसतीन गुम कसामजरी से बनी है तोर इककोड़ कंड़ी आपकार अंसर वीड़्लों कर simplemente क्स त्दू कर्दा और अगला प्रस्न देखते हैं अगला प्रस्न है कि कौन सी धातु कम्रे के ताप पर द्रौजता में होती है तो ब्रोमीन जो होता है यह कम्रे के ताप पर द्रौजता में होता है और निम्लिखीत में से कौन सी धातु सबसे हलकी होती है तो सबसे हलकी धातु जो है लीथियन जो होती है सबसे हर्की धात्व होती है आपका सहीं उत्तर हो जाएगा अगला प्रफशन निम्लिखीत में से किसका आप युक सोने के विग्टम के लिए किया जाता है तो एकवारेजिया का इस्तेमाल सोने से विग्टम के लिए किया जाता है तो आपका राइट अंसर हो जेएगा और ब्रोमीन का कथणांग डा से तो ब्रोमीन का कथणांग जो होता है अनठावनञ पॉइंट सेवननेट डिग्री सील्सियस होता है और अब्राहरव्जका आंसर हो जाएगा और अमोनिया गेस निमलीखित में से ले खाउएंगों मैं सार बनती है अगर दो लिटर लिटर अमॉनिया के लिए 3 लिटर हाइडोजन का जरौत होती हैं तो 1 लिटर अमॉनिया के लिए कितन घरौत है, तो 30, ID爸爸 2 तो 30 लिटर के लिए कितना हो जाया,दूसर 60 कर जागा 30 30 ुनॉसर 90 लिटर का जरौत तो Sozz na Äójah अगला प्राशन है दुनिया का सब्सक्ति साली सुपर कंफिटर शुगाकु किस देस्ट ने बनाया है तो यह आपका जापान में तो आपका सही हो जाएगा और अदालती मामलों को तेजी से निप्टाने के लिए भारत के पहली डिश्टर लोग अदालत किस राज में अगला प्राशन देखते हैं कि इथाईल एलकोहल का अगला उच्छ सजाती कौन है अगला उच्छ सजाती जो है यह प्रोपेनॉल है तो आप्शन वी आपका राइट अंसर हो जाएगा एक नावकिया निम परकार्ट से होती है ठीक है आप देख सकते हैं यूरेनियम का बा यहां हो जाएगा थी उट्री टाइम्स एंड जिरो वन ठीक है तो आप्शन दी आपका सही उतर हो जाएगा वह सिस्टम प्रोग्राम क्या करता है जो किसी निर्देश को एक ही समयर पांतरित और निसपाज़ी करता है तो वह एसेंबलर कहलाता है तो आप्शन भी आपका भारत में कि इससी करे नाम बता जिसकर पयुकर ग्रहों को सहब को परछेपित करने के लिए किया जाता है तो रहाओं को पर्छेपित करने के लिए new land आपका आंशर हो जाएगा अगला प्रॉस्ट में भारत का पहला कवक टीज़ा मिद्ध किया गया है तो यह उत्रा खंड में तो आपका क्या हो जाएगा सहीं उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट दिबॉइ create for children on human rights नामक पुशतक के लेख कौन है इसके लेखक राज तलवाल है तो option C जो है आपका सहीं उत्र हो जाएगा और create for India अभियान कि संस्थान ने सुरू किया है और भारतिये खेल प्रादिकरन ने किया है और option A जो है जो हैускसख्und अगला प्रस्न है कि दिबेंच नामक पुष्टक के लेखक कौन है दिबेंच नामक पुष्टक के लेखक मेगन मारकल है तो आप्शन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा और किस अबनेतरी को बारह में डाक्टर अमबेटकर कुरुसका 2022 से सम्मानित किया गया है तो हर साली मरहोतरा को तो आप्शन डी जो है यह आपका सही उत्तर रजाएगा है तो यह सेट पंदरा जो है कमप्लीट हो गया है तो चलिए अगर आप सभी को मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें दो सबस्कार दोस्तों कैसे आप सबी आसा करता हूंँ अच्छे होंगे स्वस्त होंगे में और आपने प्रहाई में ब्यास्त होंगे तो चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूटुब चैनल मैं ठड़्डशा रह में फिर मैं हाजिर होगे एक नया सेशन लेके जैसे कि मैंने कहा था जो दी प्लेटफॉर्म का रेलेवे का ग्रूप डी का वोल्यम फाइब जो सेट आया है इसमें एक साइंस का एक से लेके बारत तक सेट दिया हुआ है जो कि 26 नॉमबर 2018 से लेके आपका कह सकते हैं 26 नॉमबर 2018 से लेके यह आपका चार दिसमबर 2018 तक पूछा गया टोटल 12 सेट का मैं सोल्यूसन आप सभी से वादा किया था कि एक ही वीडियो में बना दूँगा जो मैं बना रहा हूं तो चलिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथी साथ बेल एकम को दबा उन सभी का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहा है यह 2018 में पूछा कि अपको प्रस्न है और गुरुप D में आपका ऐसे ही प्रस्न मिलता है और एक्जाम में आपको यही इसी टाइप का इसी पैटरन पर कोस्टन भी मिलेगा हूं बहुत सारा कोस्टन जो है रिपीट भ पहला कोशन है आपके सामने यह रहा पहला कोशन है कि यदि धोनी का तरंग तरंग का विएक बावन से मीटर पर सेकेंड है और आवरती एक हजार हर्ट है तो इसकी तरंग दर्ज क्या हो जाएगी तरंग दर्ज क्या होता है जी तरंग दर्ज बराबर होता है धोनी तरंग बट्टा अवर्ति भ वराबर क्या होता है एन लेमडा तो क्या पूछ रहा है। तरंक डर्ज पूछरा यानि कि लेमडा लेमडा बराबर क्या ऐघाएगा भी बट्टा एलिक बावंद सो बट्टा 1,000, 2,000 से 2,000 कर जाएगा यह आपका 5.2 मीटर आ जाएगा यानि कि Option C जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रासन है कि विदूत आवेस की A size क्या होती है तो विदूत आवेस की A size मातरब जो होता है यह कुलाम होता है तो आप्शन C जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा डैस उत्पती में अधिक विवित्ता का कारण क्या होता है तो यौन परजनन उत्पती में अधिक विवित्ता का कारण होता है तो आप्शन B जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा जिस परकरम दोरा चलिए 300 के आसपास प्रसन हम करने वाले हैं और यह 300 प्रसन जितने भी इंपोर्टेंट है एक्जाम के दिरिष्टी कौन से निमलिकित में से क्या गिरते जल की इस्तितीज उर्जा को विदूत उर्जा में बदलने में मदद करता है तो क्या जो होता है इस्तितीज उर्जा को विदूत उर्जा में बदलने मदद करता है तो हाइड्रो पावर सन्यंत्र जो होता है यह इस्तितीज उर्जा को विदूत उर्जा में बदलने में क्या करता है मदद करता है और किसी इस्तितीज विशेसर कारण जो उर्जा संचित होती है उसे हम इस् से मुख्रोप से मिर्द कश्काउं से बना होता है तो एसकेलरन काइमा यहये यह उध् сам स्वही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसुन है कि छैटीज आक्ष और उर्ढवार्दर अक्ष्ट के परकार हैं 45 दियस के परकार हैं यह पहुंच चक्किक स्वह लिए option a जो होगा यह आपका सही उत्तर हो जाएगा एन बराबर 3 और एन बराबर 2 अस्तर में किसी इलेक्ट्रोन के परिवर्तन से dash line उभरती है तो कौन सा line उभरता है तो यह दिरिस spectrum line जो होता है यह उभरता है तो option c जो है यह आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगर बढ़ते हैं अगरा प्रस्न है कि निम्लिखित बिकलपों में से जो सही है उसका चैन करना है सही बिकलप को चैन करना है तो सही बिकलप C4H9OH जो हता है यह ब्यूटेनोल होता है तो हम कहो शकते हैं कि option यही आपका right answer हो जाएँगा इथेनल, methanol, ethenil का होता है इथेनल की बाद की जाए तो C2H5OH होता है तो यह गलत है propanol की बाद की जाए तो perspectives propanol C3H7OH होता है यह भी गलत है और methanol का होता है CH3OH यह भी गलत है तो option यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्टन है कि निवलिखीत में से कौन सा विकल्ब सार भॉमिक संकीकत संकेतक के बारे में सही नहीं है सही नहीं है यानि कि सही नहीं है तो एक सार भॉमिक संकेकत कई अलगला संकेतों या रंगों का मिस्तरन है जो पूरे प्येज पैमाने के बिभिन प्येज मानों पर समान रंग देता है तो यही क्या हो जाएगा सही नहीं है तो option C आपका right answer हो जाएगा चलिए यह जो question state 1 हम कर रहे है यह 26-11-2018 का स्विट का पुछा गया प्रसन है आठ किलोगर द्रमवान की एक बस्तू एक नियत बल दो सेकेंड के लिए कार्ज करता है यह बस्तू के वेग को 5 मिटर से 9 मिटर पर 30 सेंड के वेग तक बरहा देता है तो काजरत बल का परिमान यहां गयात करना है यान कि बहुत गर्मी है क्या कहनको बल गयात करना बात को समझेगा ॽभाथ सैंपल चीज है यहाँ पर हम सभी को ठोड़ा से ऊपर कर लेते हैं ताके हमको आसानी होगी यहां पर एम कितना दिया है जी 8 kg ठीक है टी कितना दे दिया है दो सकेंड इनिसियल विलसिटी और फाइनल विलसिटी इनिसियल विलसिटी कितना है पांच मीटर परती सकेंड फाइनल विलसिटी आपका 9 मीटर परती सकेंड तोरण क्या होता है बेग में परवर्तन की दर को तोरण कहते हैं तोरण कहता है कि फ 4 बटट 2 यानि की 2 meter per second square क्या आ गया तोरण आ गया तो f बराबर ma f बराबर ma से क्या आ जाएगा m आपका कितना दिया है 8 और तोरण 2 है तो 8 दूना 60 Newton क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा तो option d is the right answer चलिए अगला question देखते हैं कि निमलिखीत मेंसे कौन सा कथन सही या गलत है पहला कथन कह रहा है कि एक छाड़ जो पूरी तरह से दोनों गलत है एक छार जो आंसिक रूप से जल में आयनित होता है वह ओएच माइनस जो है ओएच माइनस आयन का कम मत्रा में उत्पादन करता है ठीक है एक्जाम्पल जो है के ओएच यानि कि option a और दो दोनों गलत है तो option b आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला अगला प्रफशन है कि स्वावासनलिक आंतिरिक प्रत में कौन सा उत्त क मोझूद होता है तो स्वावासनलिक आंठिक प्रत में यानि कि सिलियेटेड कॉलमनार इपिथिलियम जो होता है यह मोजूद होता है तो आपसन आपका सेवित तर हो जाएगा अधिकां सेलुलर पर किरियाओं के लिए डैस एनर्जी करंसी होता है तो यह आपका अगला प्रसन है कि निम लिखित में से कौन सा कथन सत्त है सत कहरा उर्जा को उत्पन अत्वन नष्ट नहीं किया जा सकते हैं और उर्जा को तो ना तो उत्वन कर सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते हैं तो उप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा के सेल में कितले इलेक्ट्रोनों को समयोजित किया जाता है तो के सेल में दो इलेक्ट्रोनों को समयोजित किया जाता है तो उप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रशन है कि एक किलो वार्ट आवर में क्या होता है तो 3.6 इंडू 10.6 जूल होता है तो option B आपका right answer हो जाएगा और धोनी को एसे माध्यम से प्रेशित किया जा सकता है जिसमें क्या होता है तो जिसमें अनु हो जो कमपन करता हो क्या होता है धोनी एक कमपन करते कि प्रिथ्वी की सत्व पर जहां हवा का घरस नगन होता है बस्तुए 10 सहीद गिरती है तो बस्तुए समान तोरण से गिरती है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और उन हैलाइट्स को क्या कहा जाता है जिन में हैलोजन परमानु अन्टत्तों के दो परमानुगों के बी परवर्तन की दर को बल कहते हैं यानि समय परवर्तन की समय दर को क्या कहा जाता है बल कहा जाता है तो option C जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और किसी वस्तु में बेग में परवर्तन की दर को तोरण कहते हैं अगला प्रस्ण है कि धात्मों के बारे में निम्न में से सब्सक्राइब कैंगारे अगात रद्निय और तन नहीं होती है यह पतंग सभी नहीं है विस्टा Kb बीवर्म में नसे थे सिए स watt लुट लगने वाले बल को मद्लंका जाता है यह प्रश्ट क्लिमूच स्वेडर, प्रिष्ट का छित्रफल अगला प्रस्ण है कि HNO3 के सब एक्षी दरमान की गन्ना कीजिए तो H1 प्लस नाइट्रोजन 14 प्लस ऑक्सिजन सोलतियां 48 14 15 15 और तालिस कितना आजाएगा यानि की 63 तो आप्सन 63 यानि की आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए सेट नंबर 2 पर आते हैं सेट नंबर 2 का पहला कोशन जो है यह जो है सेट नंबर 2 है और यह जो है 26 नंबर 2018 में सिफ्ट 2 में पूछा गया प्रसन है कि एक कार एक पहारी मार्क से गिर को 0.6 सगन में भूमी पर आ जाती है जमिन से टक राते समय इसकी गति क्या होगी यह निकालना अब बात में क्या हो जाएगा भी बराबर यू प्लस इती होता है यहां क्या है उपर सगरे लेते वह बराबर यू प्लस इती कित और तो लगाका प्रॉषन है कि उत्तल दर्पन द्वारा निर्मीद परतिवीम हमेशा क्या होता है? तो उत्तलदरपन द्वारान निम्लिट परतिविंग जो होता है हमेशा अभासिस सीधा और छोटा होता है और उत्तलदरपन का दिरिश चेतर बहुत बरा होता है ठीक है परणकाइमा एक उत्तक है जो भोजन को इस्ट्रूब करने में डेस की मदद करता है तो ये पोधो की करता है अगला प्रास में कि निम्लिक्षित को पूरा करें दर्मान गुना तोरन क्या होता है तो दर्मान गुना तोरन क्या होता है बल होता है एक बराबर क्या होता है एम ए होता है तो आप्शन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा और किसी पधार्थ की परती एकाईरासी के द और मान बट्टे में आयतन अवर्थ cay肉 को आवर्थapt प्रशन देखते हैं कि निवन में से कौन सा उपकरम परिपोत Ezाहरा नियुक्त थैं тип했다िह निवन लिखित में से किसमें युद्ट कंश्ट्र के अइस tuo कुष्ट्न सापBlack तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रवाशन देखते हैं कि सभी जिवास्म इंदोनों की एक विशेषता एक समान होती हैं क्या होती है जी कि उनमें कार्बन उपस्तित होता है तो option D आपका right answer हो जाएगा अगला प्रवाशने की दो मट्रों को पोदे एक गोल हरे मिजों वाले आरर वाइवाई करे दूसरा जौरि दार-विजवाई अर डिसमोल आरर работ वाई हुधल करने वाले जिसके गोल पिले इसमोल डिसमोल आ थैसमोल डे चारतार k faithful किल तो का प्रविज होते है चश्मोल होते हैं तो घुक्यार किया जाते है तो होते हैं नेवड होत जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा यह 26 अगारा 2018 का कोशन है यहां पर देख सकते हैं एल्डी हाइट के लिए क्या गलत है तो एल्डी हाइट के लिए देखा जाए तो एक परंपरीक रॉकेट में इंधन की खपदर कितनी होती है तो नो हजार किलोगराम पर सेकेड नो हूद आपका राइट आंशर हो जाएका और प्राकृतिक रूप से कतने तत्व मॉझूद है उप्राकृतिक रूप से संख्याए 118 है औरDY्ष Shanbhud Selan वाइस अधात्म के संख्या हैrium in मैं स सभुय से बिं उत्तक का चैन करें भीन बिंुत्तक क्या हो थिखा जाए दो पेसी उत्तक जो है यह भीन हो जाएगा तो आपसण सी आपका सही सुल्च की रोषनिक उपस्तिति में किसी पदार्त के नए पधार्तों में अब गठन के परकिरिया क्या काहलाता है तो अब्चन कि और फॉप्षन ही आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रासने एक जूल बराबर क्या होता है एक जूल बराबर होता है एक न्यूटन इन्टू एक मीटर तो option A आपका right answer हो जाएगा समुद्री भूगर्विक जल के नीचे की पहाड़ियों और घाटियों को पता लगाने और समुद्र की गहराई के निधान करने के लिए समुद्री भूगर्व ग्यानिक द्वारा डैस का उप्योग किया जाता है तो ये आपका सुनार का उप्योग किया जाता है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और iodine डैस के कारण ठोस होता है तो iodine जो है उच पुलारिस छंता के कारण ठोस होता है तो option C आपका राइट आंसर हो जाएगा और पालक और टमाटर में निम्लखीत में से कौन सा अमल पाया जाता है तो पालक और टमाटर में औकजेलिक अमल पाया जाता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा कार्ज करने की छंता किसमें पाई जाती है तो कार्ज करने की छंता माफी जाती है जूल में तो अबनू बराबर क्या होता एफेस कोस्टेटा तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा एक निश्चित दर्मान की वस्तु की भूमी से 5 मीटर की उचाई तक उपर उठाएगा और इसकी स्तिति दूर जाए 2000 जूल है तो वस्तु का दर्मान क्या हो जागा potential energy बराबर क्या हो तो clear के जब पूरा potential energy बराबर होता है M, G, H बात को समझेगा potential energy कितना दिया है 2000 यह आपका 2000 दिया है M आपको कोहरा निकालना है G आपको 10 ले लेना है H आपका 5 दिया 15-50 पहले एक जुर से एक दुर कार दिजिए पंचोग के 20 यानि कि 400 के जी M कितना हो जाएगा 400 के जी तो option A जो है आपका right answer हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है कि किसी रासाइनी के अफिक्रिया में भाग ले सकना वाले तत्व के सबसे छोटे कंड चोटे कंड जो होते हैं आपका right answer हो जाएगा कोई वस्त यहां खाड़ा है मारी यहां धक्का यहां आजाएगा उसका क्या हो जाएगा बल लगा कि किसी के सम्वेक को बदला जा सकता है तो option D आपका right answer हो जाएगा अब हम देखने वाले हैं सेट नंबर तीन सेट नंबर तीन जो है यह आपका 26 नंबर दोहजर अठा़े का तीसरा सिफ्ट का question है क्या है तीसरा सिफ्ट का question है कि ठोस कोईला को तरल हाइड्रो कारबन में परवर्तित करने वाले परक्लिया को डेस कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे द्रावी करण कहते हैं, तो option D आपका right answer हो जाएगा, और सुनार का पुन्डु क्या होता है, तो सुनार का पुन्व होता है sound navigation and arranging क्या होता है sound navigation and arranging तो option A B जो है आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा सुनार का निर्मान निक्सोन नामग विज्ञानिक ने किया था अगया प्रस्ण है कि 2MG plus O2MGO 2MG plus O2MGO उप्रुक्त अभिक्रिया अगर देखा जाए अभिजूद्व कर यह सन्योजन अभिक्रिया का उधारन है क्या हो जाएगा सन्योजन यानिकि सन्योज़ब 2MG को O2 के साथ रियक्शन करते हैं तो क्या बन रहा है एम जी ओ बन रहा है ठीक है चलिए एक चुम्बु के आसपास की जगए के लिए सब्द क्या है जहां इसके परभाव का पता लगाया जा सकता है तो इसे चुम्बकिये छेतर कहा जाता है तो आपसन भी आपका सही उत्तर हो जाएगा अब इसकी एसे इकाई क्या होती है तो आ जाता है ठीक है यह क्या हो जाएगा 900 इन 10 डिट पार 6 तो 1 किलोवाट में कितना एक क्लोवाट आवर जो होता है तो 3.6 इंटो 10 6 जूल होता है यह 10.6 10.6 कर जाएगा 3.6 के 9 से उसे काटेंगे तो डाई सो यूनिट आ जाएगा तो ऑप्शन वी आपका सही उत्तर हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कोशन है कि निम्लिखित में से गलत कथन किलिया कर देते हैं इसको निम्लिखित में से गलत कथन चुने पत्तियों में कोशिकाओं की उपरी और निचली परत को डेस कहा जाता है तो उसे क्या कहा जाता है भोजन का संसलेशन करती है तो ऑप्शन B जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा और पौधे परजनन की किस वीधी द्वारा उत्वन हो से जनक के सभी गुन पौधे में मवजूद होते हैं तो उसे वर्धी पर जनन कहा जाता है तो ऑप्शन D आपका सही उत्तर हो जाएगा और धात्वों के संबन में निम्ल में से कौन सा कथन गलत है तो धात्वों के बारे में देखा जाए तो सभी धात्व पारे को छोड़ फिरकर तरल में है और मुलायम है तो यही गलत क्या हो जाएगा कथन गलत हो जाएगा तो और ऑप्शन C आप कारे क्या-जन करता है तो स्वासन पर क्रिया जो होती है रसाइनीयो travelling से करे तो और यह प्यों पर जाप्शन C सरक्ष Podcastion Condition C तो यह आरगन होता है तो option A आपका right answer हो जाएगा आरगन का परवानु संख्या 18 होता है एक 13% हानी और 15% लाव के बीच अंतर 300 प्या था तो प्रस्व में बस्तू का लागत मुल क्या हो जागा जी देखिए यह महत कहां से घुझ गया जी खेर मैं भूझ गया तो इसको देखिए लिया जाए 13% हानी है 15% लाव इसका मतलब आंतर कितना होता है 28 28% का value अगर 63 है तो 1% का value कितना हो जाएगा 63 बटा 28 इसलिए 100% का अंतर कितना हो जाएगा सो चार से कार देजे चार साथ 28 चार से कार जाएगा 25 शात नावा ते तिर सो पचीस नवा दो सो पचीस अंसर आपका D आ जाएगा तो option D क्या हो जाएगा सो ही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला प्राशन है इन में से कौन सा कथन लिंक समवदित निदारन के बारे में गलत है गलत बोला है कि एक इस्तिरी में दो एक समान एकस गुनसुत और एकस वाई होते हैं यही आपका यहाँ गलत होगा तो option B आपका राइट अंसर हो जाएगा डैस ने सुझाओ दिया था कि तत्तों के परती को तत्तों के नाम के एक या दो अक्षरों से बनाया जा सकता है तो यह बरजिलियस ने किसने बरजिलियस ने यह सुझाओ जिया था तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा यदि बेग को दुगना कर दिया जाए तो क्या होगा यदि बेग को दूगना कर दिया जाएगा, तो सम्वेग चार गुना और गती जूरजा तीन गुना हो जाएगी, यदि सम्वेग दो गुना और गती जूरजा चार गुना देखिए, बात उस सिंपल साथ चीज है, सम्वेग बराबर क्या होता है Mb, काइनेटिक एनरजी बरा आप निकाल के भी देख सकते हैं चलिए अगला प्रशन है कि जब एक मुल्ध होनी का परतिबाधा द्वारा परवर्तित होकर हमारे कानु तक पहुंचती है तो परतिध होनी कितने समय के बाद सुनाई देती है तो परतिध होनी जो होती है जिरो पैंट वन सेगंड से सुनाई देती है तो औप्सनद जो है आपका सेवत्तर हो जाएगा और फर्स्ट आवर्त के दोनों एलिमेंट डैस में व्रवर्तित करमेवर अपस्तित होते हैं तो का सकते हैं कि केको स में तो आप्सनद चेज़ेगा एक 2 BCE के गेंद 5 meter per second के वेक क्या होगा वेग बराबर हमको निकालना है दो केजी वाला पहले टक राती है फिर चार केजी वाला तो हम क्या करेंगे M1 भी बट्टा M1 प्लस M2 पहला का केस में 2 किलो वाला में 2 गुना 5 बट्टा 2 प्लस 4 यानि कि 10 बट्टा 4 10 बट्टा 6 10 बट्टा 6 यानि कि 1.66 एक तो 1.66 आ जाएगा दूसरा टक राएगा चार गुना 5 M1 प्लस एक टू 6 चार पंच बीस बट्टा में 6 यानि कि 3.33 यानि कि 1.66 और 3.33 ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्राशन है कि एक कार एक बहिलगत भाग से गिरती है और 0.4 सेकेंड में भूमी पर आ जाती है माल लिजिए कि स्मॉल जी का मान 10 मिटर पर सेकेंड वार है तो भूमी पर टकराने के बाद इसका चाल क्या हो जाएगी भी बराबर यू प्लस जूटी भी बराबर अगला प्राशन है कि एल्डी हाइड के लिए गलत चुने एल्डी हाइड के लिए बोला है तो अगला प्राशन है कि आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला प्राशन है कि किसी बस्तु पर नाली अथवा द्रिग विशे का पर्ति निधित उडैस के द्वारा किया जाता है तो यह वेगानिक मोडल के द्वारा किया जाता है तो ऑप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा जब विजलिक पारित करने से एक पधार्थ का नए पधार्थ में अफगटन किया जाता है तो इन में से कौन से रसाइनी कब करिया होती है तो इसमें इलेक्ट्र लाइटिक अफगटन हो जाता है तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्राशन है कि एक कार एक बाहर की भाग से गिरती हुए जीरो वन प अनुसार क्या होता है तो ओम के नियम क्या होता है ओम के नियम क्या अनुसार अगर देखा जाए तो भी बराबर क्या होता है आई यार तो आर बराबर क्या हो जाएगा भी बटा आई तो ऑप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा छटवे आवर्त में कितने तत होते ह चलिए सेट नमबर तीन खतम अब हम लोग सेट नमबर चार देखने बाले हैं सेट नमबर चार का पहला कोश्चन जो की 27 नमबर 2018 का सिफ्ट वन का कोश्चन है कि उनकोश्चन के सम्मख को जिनकी उत्पती और समत्राजशंत समान होती है जो एक विसेस कार्ज करने के लिए विसेस्ता प्रास्त होता है उन मास्पेसिओ को बनाती है जो सरीर की गती में क्या रखार सथ किया कहा जाता है। उप्सन B आपका सही रखान हो जाएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कि ग्राफियन पूतक फॉलिकल की गुह चैनल का जाता है तो ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसंट देखते हैं कि यह एलडे हाट के लिए क्या गलत है यह कोश्चन कई बार पूछे मतलब लिपीट कर दीया गया है तो एल मार लगा लिए इस तरह का प्रसन आपको पूछा जाता है यह सब जितने भी रिलेटेट्ट कोशन है आप देख लिएगा नियन में से किस अधादु को यदि हवा में रखा जाए तो इसमें आग लग जाएगा जैसे या फॉस्फॉरस को हवा में रखिएगा उसमें आग परदर्शित करती है तो परवानु की अक्सिक्रन इस्तिती योगी का वास्तोगी का आवेस जो है उसको परदर्शित करता है योगी का वास्तोगी का आवेस तो आपका सहीवतर हो जाएगा और प्रारंबिक इस्तिती से अंते में इस्तित विस्तापन का जो परिमान होता है प्रमार व्हूं वह क्या होता है वह निम्टम दूरी होता है तो Opson C जो है अपका राइट एंसर हो जाएगा विस्टापन क्या होता है को एकbench CT अगला प्रवस्जव्य देखते हैं अगला क्रश्वन है कि गूर्दस गूर्द große की ननलüक्य के परत में मवजूद होता है ़क्या मवजूद होता है इए गुर्दे की मेंपरत में परत में मवट्रों सी मंगा हो जाएगा और डाइसपरिपूत में विदूद केवल एक साथ, एक परत के माध्यम नड़न् से, प्रवाईध होता है तो यह ऑप्तमरी विदूद केवल एक पॉत के माद्यम से प्रवाइद होता है परकास अंसलेशन के लिए डैस आपसक्त नहीं है तो आपसन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कि गुलाकार दरपन जिसकी परवर्तक सता बाहर की और उबरी होती है क्या कालाता है तो उसे उत्तर दरपन कहा जाता है तो आपसन C आपका सही उत्तर हो जाएगा उर्जान सरक्षन के सिध्धान पर उर्जा सरक्षन के सिध्धान के सम्वन्द में कौन सा कथन सही है सही कथन बोला जा गया तो उर्जा के बारे में देखा जाया तो उर्जा का नो तो निर्वान किया जा सकता है और नहीं इसे नस्ट किया जा सकता है तो option D आपका से उत्तर हो जाएगा और जल ये billion में किसी अमली या छार में क्या परिवर्थन होता है तो उसमें छार जल में OH-ion को निर्मित करता है तो option A आपका right answer हो जाएगा आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन है कच्चा तेल डैस होता है तो कच्चा जो तेल होता है ये गंध हिजुक पीले अथवा काले रंग का तरल होता है तो option C आपका right answer हो जाएगा निवन में से क्या निसक्रिए gas नहीं है तो chlorine जो होता है ये आपका निसक्रिए gas नहीं होता है यह अधार्ना की की एक्तट्व के सभी पर्मानुस्वान होते हैं को 10 कखुश से गलत सीद किया जा सकता है यह समस्थानिक के यह हैगता स्भी अगया से कन्ते से गलत किया जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्न है कि एक कार 72 किलोमीटर परती घंटा की गतिसे चल रही है ब्रेक लगने के बाद इसे रुपने में 4 सकिन लगते हैं यदि कार का दर्मान 1000 किलोग्राम है तो ब्रेक द्वारा लगाए गए बल का मान क्या होगा बल का मान हमसे पूछ रहा है इनिसियाल वेलोसिटी हमको नहीं पता है फाइनल वेलोसिटी गीवे ने 72 किलोमीटर परती घंटा 72 को मीटर पर सेकेंद बदलेंगे तो इसे 5 बटा 18 से गुना करेंगे तो 18 चोग 32, 4, 5, 20, यह आगया 20 मीटर पॉर सेकेंड, यहां से तोरन निकाल लेंगे, तोरन क्या हो जागा, भी बट्टा, टी, भी कितना है, 20, टी कितना है, 4, यानि कि 5 मीटर पॉर सेकेंड क्या आगया, तोरन आगया, तो बल पूछ रहा है, बल दिया है, और सोरी, बल जार, यूने 5, यानि को सकते हैं, कि 5 गुना, 10 to the power, 3 neutron लिख सकते हैं, तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रसन है, कि निमलिखित में से अल्ट्रा सोनोग्राफी का उप्योग क्या होता है, तो अल्ट्रा सोनोग्राफी का उप्योग जो किया जाता है, इसका उ इमान होता है, तो option A आपका राइट अंसर हो जाएगा, काज बराबर क्या होता है, बॉल गुना बिस्तापन, चलिए अगला question, अगला प्रसन देखते हैं, कि जब crystal gram हो जाते हैं, तो crystal gram के जल का लोफ हो जाता है, और पधार डेस आवस्ता में बदल जाता है, तो पधार ज sign up के लिए गन्ना की क्या होती है, तो मोल में उसकी गन्ना की जाती है, तो option A आपका सही उत्तर हो जाएगा, यदि दो बस्तों के दर्मान को तीन गुना कर दिया जाए, तो दोनों बस्तों के बीच बल क्या हो जाएगा, क्या होता है, एफ बराबर gm1 m2 बट्टा r² होता ह अगर दोनों दर्मान को तीन गुना कर दिया जाए, तो क्या होगा, g into 3m1, 3m2 बट्टा r², यह 3-3 का क्या हो जाएगा, 9 गुना हो जाएगा, तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रशन है, सभी बलों में होता है, सभी बलों में क्या होता है, सभी बलों में पर परवानु का अनुन नहीं होता है, तो option D आपका right answer हो जाएगा, और अगला कोशन है कि 3m दर्मान के वस्तु को भू अस्तर से h उचाई तक उपर उठाया गया, तो वस्तु की इस्तिती उचा क्या हो जागी, potential energy बराबर होता है mgh, अगर m3m है, तो क्या हो जाएगा, 3mgh हो तो कि 27 नॉम्बर 2018 का 3rd shift का question है, निम में से क्या hydrocarbon का एक उधारन है, तो है hydrocarbon का क्या उधारन है, तो मिथेन जो होता है, यह hydrocarbon का उधारन होता है, तो option A, B जो है आपका स्वही उतर हो जाएगा, रसाइन सास्ति में कन यानि मोल सब्द का परिचे किसी ने करवाया था, तो यह विलें ओस्ट वर्ड ने करवाया था, तो option C आपका राइट अंसर हो जाएगा, एक मोल बराबर होता है, 6.022 इंटू 10 डुद पाउर, 23 जिसे ओगदरों के संख्या भी कहते हैं, घरसन दोरा किया गया कार्ज का होता है, रिनात्मक होता है, तो option A आपका राइट अंसर करता है, तो यह प्लाजमोडियम जो होता है, बहुत भी खंडन द्वारा परजनन करता है, तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा, डैस का उप्योग करके दुरबल और परवल और के बीच विभेद किया जा सकता है, तो सारवतिक सुचक को उप्योग करके दुरबल और परव अंसर हो जाएगा, न्यूटन के कती के नियमों का परकास, परकासन वर्ष क्या था, तो 687 भी, तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा, और एक स्ट्रोथ तरंग से 0.3 सकेंड में 40 सिकर और 40 गर्द बनते हैं, तो तरंग की आविर्थी क्या हो जाएगी, तरंग की आविर्थ हो जाएगा, डैस परिपत में विदूद परवाइद होने का केवल एक मार्ग होता है, तो वो क्या होता है, तो यह स्रेनिक करम में, तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा, एक तत्व का विनियास 281 है, इसे डैस में सामिल किया जा सकता है, तो इसे तिर्थी आवर्थ के समुद्र में निम्न में से कौन सी उर्जा पाई जाती है, तो समुद्र में जुआरिय उर्जा, समुद्र तरंग और उर्जा और समुद्र तापिय उर्जा पाई जाती है, तो option B आपका राइट अंसर हो जाएगा, यह जी एक वहान की छंता 50% है, और वहान का output 4500 जूल है तो वहान को परदान की इंपुट कितना है, 50% है, अगर 4500 पे 50% है, तो 100% पे 9000 जूल हो जाएगा, तो option C जो है, यह क्या हो जाएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रसन देखते हैं, अगला प्रसन है, कि 10 मास्पेशिया सरीर के सभी अंगों में रख्त पॉम करके पहुचाने में हिर्दे की साहता करती है, जिसमें लाइबत, संकुचन और विसराम की आप सेक्टा होती है, कि यह कार्डियक जो होता है, यह मास्पेशिया सरीर के सभी अंगों में रख्त पॉम को पहुचाने का काल करता है, अधात्मों का व्यापक उप्योग बैस मे होता है, आपका सही उत्तर हो जाएगा, और अमोनियम सर्फेट का रसानी क्या होता है, तो अप्शन B आपका राइट आंसर हो जाएगा, आगे देखते हैं अगला प्रस ने, खीचने का एक उधारन क्या है, खीचने का धोज फराना, धोज को फराया जाता है, खीच के ही, आपका राइट आंसर हो जाएगा, मेंडलिक की आवर्ट सानी में लंब रूप अस्तंबो को डैस और 36 पंक्तियों को डैस कहा जाता है, तो मेंडलिक की आवर्ट सानी में लंब अस्तंबो को समूर, समूर और 36 पंक्तियों को आवर्ट कहा जाता है, तो आपका सही उत्तर हो नियुटन के गती का दूसरा नियम क्या कहता है नीटन के गती सका होता है है, कि बल के परभाव को समझने में शह होता है, बहुत हाट दल्मी है। यहां option B आपका स्ही उतर हो जाएगा स्वर già संग्रहकों में अधिक gor мас nhất 2 Des x में होता है, घर चन में अधिक चंता है तो होता है संग्रहक में होता है, option B आपका राइक अंशर हो जाएगा और विदलन विभाजन के संभण में निम में से कौन सा कथन सही है तो विदलन विभाजन की बात की जाए तो विदलन विभाजन की बात की जाए तो इसमें कोशिका काया कार क्या होता है घटता है तो option B जो है आपका right answer हो जाएगा और calcium oxide के लिए रसानिक सुत्र क्या होता है calcium oxide के लिए रसानिक सुत्र CAO होता है तो option C जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला question देखते है set number यह आपका 6 है set number 6 जो की 28 number 2018 के shift 1 में पूछा गया प्रस्न है कि किसी वस्तु को उर्द्वारदर उपर क्यों फेका गया यह दि और यह भूमी से अधिक्तम उचाई H तक पहुची इसके उपर जाने को दौरान उचाई H के एक बटा चार वस्तु तो वस्तु में क्या हो जाएगी अगर उपर फेका जाएगा फिर नीचे आएगा इसमें क क्या कहते हैं तो जो होता है इसी तिक तश्वीर के तक्षें टी यहां Pv SI ॐ यह तो होता है तो भी यह तो हो जाएगा एक darle क्या होता है एक उत्तर लेंज की फोकस दुरी फोकस लंबाई 25 सेंटिमेटर तो उसकी चमता की गन्ना किजिए पी बराबर क्या होता है वन बटा एफ यानि एक बटा पचीस सेंटिमेटर उपर 100 कर दिजिए यह आपका मिटर है तो सेंटिमेटर में बदाल देंगे तो कितना हो जाएगा यदि वायू पर्तिरोद को नगन माने तो मुझत रूप से गिरते हुए पिंट की इस्तितिति उर्जा और गतीज उर्जा का जो जोग होगा वो क्या होगा तो यह आपका इस्तिर होगा तो आप्शन डी जो है आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्राशन है कि निम र्फिंट पूजा से उस्मा उर्जा में बदलता है आपका इस्तिरोद परनसर हो यह जाएगा अगला प्लसन है कि इस तरह के यह पति का कि अ üst परकार किया जाता है कि लिए कि इसको पचाने के लिए साकहारी को लंबी छोटी आथ क्या शेक्ता होती है तो आपसन सी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रसन है थोड़ा से इसको उपर कर लेते हैं कि एक बस्तु बीस न्यूटन का बल लागू किया जाता है और दो मीटर पर सेकेन स्कार के तोरूं के साथ क मैं भूइज़ करती करती है बॉस्तु के दर्मान के गन्ना कीश्चा किया था है मैं एसको कितना है 20 बैर दर्मान नहीं पता है तोरण आपका 2 है, 2 से कार दीजे 10 यह आपका 10 के जी हो जाएगा तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए अगला question है किसी भीर बड़ी गली पर किसी कार की गति डैस का एक उधारन है तो किसका एक उधारन है और सामान गति का उधारन होता है तो option C आपका right answer हो जाएगा और निक्लिक्रिद में से कौन और देधातू नहीं है तो chlorine जो होता है यह और देधातू नहीं होता है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और रदरफोर्ट परवानू मोडल में अलफा कन डैस पर परभायुत किये जाते थे तो अलफा कन सोन पर परवायुत किये जाते थे तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रशन है कि एक बस्तू का भार 980 N है यह गुरूतिय तो और 9.8 मिनों पर सेक्ड़ स्क्वार रहे तो बस्तू का दरमान क्या हो जाएगा कर दिए न 9.8 से कितना हो जाएगा यह 100 kg हो जाएगा डायरेट कर दिए 100 kg तो option आप कर देखें यहां करके देखा देते हैं तो कोई है कोई से कट गया F कितना दिया है 980 N दरमान नहीं पता है तो रहन 9.8 है तो यह बराबर क्या हो जाएगा 980 9.8 यह को जूरब रहा दिजाएगा उपर तो निचे अंठानवर हो जाएगा 100 के लिए option यह क्या हो जाएगा आपका सही उत्ता एसे बाएर जो घरों में बिजले संचारित करते हैं उसमें पोलिविनायल कुलोराइड की कोटिम होती है तो option C आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा सेट समतुल है तो सेट समतुल की बात की जाए तो विटामिन बी फाइफ निया सेट जो है यह आपका समतुल है तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्राशन है कि सीरो बिंद का सीरो बिंद सीरो बिंदू कौन का पूरक डैस होता है तो यह क्या होता है तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 273 के लिए उनका मान क्या होगा तो 273 के लिए उनका मान 0 डिग्री सेल्सियस होता है तो option E आपका राइट एंसर हो जाएगा आप निकाल भी सकते हैं सी माइनस जूरो बटा सो बराबर एक माइनस बटीस बटा एक स्वासी फॉर्मूला लगाके किसी पॉद्य के वरंस्पति भाग डैस के होते हैं यह जड़त अने और पत्तियों के होते हैं तो option यह आपका सही उत्तर हो जाएगा तत्तों को डैस के अधार पर वर्गिक्रित किस में मौझूद होता है तो यह जो होता है तो अप्शन सी आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लखीत में से कौन सा विकल्प अन विकल्पों से भीन है तो मिर्दा की मिर्दू अमल के साथ उप्चारित किया जाए तो इस मिट्टी में हाइड्रेंजिया गुल्म के फूल डेस्क होंगे तो यह किसके होंगे नीले रंग के तो अप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा पौधों में गैशो का अधान पता रंग डेस्क माधियम से होता है तो अप्शन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा है यह छे समाप अब हम देखने माले हैं सेट नं प्लस एस्टू मिलके क्या बनेगा यह बनाएगा एन एल फोर एकवेज ऑप्शन बी यहां पर आपका राइट अंसर हो जाएगा मलों की संख्या किसे निकालते हैं दि या गय संख्या वलाबन बटना अनुदार्मन 54 है और यहों गश्या जाएगा एक एक하는데 याबनी क्युस को सकते हैं कि इसकी संख्या जो है कितनी में जाएगी अनुवग संख्या 6.02 इंटी 10 पाउर 23 होती है तो option A आपका राइट अंसर हो जाएगा क्योंकि एक मोल संख्या किसके बराबर होता है 6.022 इंटी 10 पाउर 23 के तो option A आपका राइट अंसर हो जाएगा मेंडिलिक का नियम बताता है आपका होजाएगा सथ नहीं बहर गया है तो अप्शंड Inc.. आपका सही उतर हो जायाएगा तो आप्रोसण D mesure देखते हैं कि सन्योजी उत्तर डैस से निकलते हैं यह आपका मध्य जन्लस्तर यानि कि मेशोड्रम से निकलते हैं तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और निम्लिखित में से क्या पढ़ जाती हो कि संख्या के स्थिर बने रहने से सम्द्धित है तो यह आपका परजनन तो option C यहाँ पर से सयुद्तर हो जाएगा अगला प्रस्ण है कि उस दोनी तरंग का तरंग ग्याद किजिए जिसकी परदत माध्य में आवरती 800 हर्ट और गती 420 मिटर पर सेकेंड है तो तरंग दर्ज कहा रहा है तो भी बराबर क्या होता है इन लेम्डा क्या होता है इन लेम्डा तो लेम अगला प्रस्ण है कि वह मंडल ये दाप पर एक केजी ठोस को इसके गलनाग मिंदू पर तरल अवस्ता में बदलने के लिए आप सेफ उसमें उजाकरासी क्या होता है तो आप सेफ उसमें उजाकरासी द्रवन की गृप्त उसमा होती है तो आपसन आपका राइट आंसर हो प्लिठव्य की समतर सथ पर पहुंचने वाले यह बैसीन ड्रीटर य द्रैश द्रफ डश अस परश्ट की यह तहेँगा knowledge to do प्लस परति घंटा डिफ्यूज रेडियेशन में तो option B आपका राइट अंसर हो जागा सुक्रानु को सिधे अंडे में अंतच्छेपित करने की अत्यधिक डिक्सित परकुरिया आजको ज्याब इसे क्या कहा जाता है यानि की इंट्रा सिट उप सिट्स हमिख एस्पर्म इंजेक्शन ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं वसा उत्तक इन में किसमें पश्टित होते हैं तो वसा उत्तक छो होते हैं यह आपके सब्त्रूटेनियस मेंत पश्टित होते हैं जो आपके और कर राइट हो जाएगा cigarette रिमिकांण नाम बताऊने सिफ संसरो नाम बता है ंगते राइट आंसर हो जाएगा अगला प्रासन है कि 40 kg दर्मान की वस्तु को किसी वस्तु को भूमी से एक निश्चित उचाई तक उठाया जाता है और इसके इस्तिति जो उचाई जूल है तो वस्तु की भूमी से उचाई गैद किजिए पोटेंसियल एनर्जी बराबर क्या होता है क्या है एक जुरो से एक जुरो एक जुरो से चार पंचे वीस पांच मीटर आपकर क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा मनुस्वर में डैस एक अम्डिय माध्य निश्च करता है जो एंजाइम पेप्शिन के कार्ज को सुगम बना देता है तो यह हाईडोकलोरिक अम निद्ट में से क्या है पुन पास्न जो है तो खांबह जांगा निवन की कों सा गथन गलत है चाहिए तो यहीरे आपका गलत है उप सब्सक्राहन से बिश्च क ici जो जो की अठाइस नॉम्मर 2018 का थर्ड सिर्ट में पूरा पूछा गया प्रसन है और तो अचिये प्रत में किस परकार के उत्तक मौझूद होते हैं तो इसमें वसीय उत्तक मौझूद होते हैं तो आपका सही उत्तर हो जाएगा परजनन डेस में मदद करता है तो परजनन जो होत तो क्लिष्टो गैमस पूस्ट की प्रकिरति कैसी होती है तो यह आपका सो प्रागवनित होता है तो आप्शन डी यहां पर आपका राइट अंसर हो जाएगा समीकरन जेडेनो प्लस न ओएट प्लस एस्टू ओ एन टू जेडेनो फोर में समीकरन संतुरित करने के लिए उत परजुक्त बल द्वार अ wolves विस तापन के ब्रकू और बिच कौन किद्क यहोगा जीरो डि looking किया होगा इंसर ऑप्षे सेल else होता है तो अप्षैनली परवाह के लिए मार्क पादान करता है तो और और मनुस्वह में पेट से आने वाला भोजन जो होता है, यह अमनीय होता है, तो ओप्षन D यहां प्र क्या हो जाएगा? आपका सही हो जाएगा. धात्वों को बीना तोरे पीट कर पत्ली चादरे बनाई जा सकती है, धात्वों डैस हैं, वो क्या होगी? औग हात वर्धनिये तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और thorium, curium और union, dash होता है thorium, curium, union, union जो होता है radioactive तत होता है तो option B यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा dash में एक एसा एकल चार्ज पर्मानु या पर्मानु समुष सामिन हो सकता है जिसमें सुध चार्ज जो होता है आपका आयन होता है तो option B यहाँ पे सही उतर हो जाएगा और जब किसी बस्तू को उपर क्यों फेका जाता है तो बस्तू में होने वाले गतीज और इस्तिती जुल्जा में परियोर्तन को क्या कहा जाता है तो गतीज जुल्जा कम हो जाती है और इस्तिती जुल्जा क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी तो option D यहाँ पे सही उतर हो जाएगा अगला प्राशन निर्ण में से कौन सा कथन सही है कथन सही है कि जब एक लिफ्ट में एक बस्तू का वजन उपर क्यों बढ़ते समय बढ़ता है जबकि उसका दरमान क्या रहता है समान रहता है तो option B जो है आपका right answer हो जाएगा फ्रीफोर क्यों से कौन सा खतला है सही है लंब तरूष से उपर को फ्यक्यों यह गिन 18 स सटह से उपर के जाते हैं तो g command घटता है अगर हम प्रित्वी की सता से उपर को आजाते हैं तो g command बढ़ता है ठीक है सबसे पहले b बराबर क्या होता है b बराबर u प्लस gt लेकन यहां क्या करेंगे b बराबर u minus gt उपर को आजाने ठीक है इनिस्यलform किया हो जाएगे 0 तरह यहां GT कर देंगे यानि कि 10 गुंडा 9 यानि क्या हो जाएगक 90 sc यह तो गश्य आपकर यह से कोटा है तो हम कह सकते हैं कि गश्य कि कृष्य में से08 किसी किरन के वीकरन प्रवा के सख़ता से 36 सथा पर ज्युक्ता सब की जा सकते हैं तो ame см 17 przyёмょ welche देंक करता है। Exodus स्थातु की जा सकते हैं तो such a सबांसर की दिया के कथन को पढ़ा ऑन पढ़ाएं तो थातु में करवा होता है और अच्छारक स्वाद में करवा होते हैं और आमले स्वाद में खट्टे होते हैं तो यहां देखा जाए तो दोनों ही सही है एक और दो तो आप्शन भी यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रशन है कि एक गेंद को हो 49 इंचाई से गिराये जाता है दो सकेंद बाद इसकी इ PG Зд yesty और 15 शीज़ा हो जाएगा अथी मिघत क्या है जीरो है एच बराबर क्या है वовых अथी अब्सट इसकृर 19.6 मीटर ठीक है यह पहला अब उन्चास में से 19.6 मैंस कर देंगे यह आपका 29.4 हो गया अब पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा MGH यानि की M गुना 9.8 x 29.4 होगा अब देखर हमको हाफ MbS को निकालना है कैनेटिक एनर्जी कैनेटिक एनर्जी आप निकालिएगा 19.6 को रखके कैनेटिक एनर्जी निकालिएगा और इन दोनों कानपात क्या है आप दिए इसका आंसर आप निकाल सकते हैं लग चलिए निम्रिकीत मैंसे कौन साजी को सही सुमेलित नहीं है सही सुमेलित नहीं अगनासे गिलिसिंग संपूट होता है यह सही नहीं है एक दोनी तुरंग के फ्रिक्वेंसी 2 kHz है त्था तुरंग की लंबाई 35 cm है तो तुरंग को 11 km की यात्रा करने में कितना समय लगेगा कितना है लंबाइ 35 है 35 गुना 10 इस तो चीनल मइनस तू लिग दीजिए यह कितना हो जाएगा यहाँ साथ सो मीटर पॉर सेकेंड अब 15 सोब की दूरी करना है तो 15 सोब को साथ से भाग दीजिए 2.1 सेकंड लगेगा समय क्या होता है दूरी बटा चाल तो option B यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा से नमबर नो का पहला कोश्चन जो की एक दिसमबर 2018 को पुछा गया है एक मात अधातु जो तो पाए जाता है तो ब्रोमीन है आपका राइट अंसर हो जाएगा प्राक्ट्व का विकास भूमी अनुकुलों में डैस का एक महत्पुरून अनुक है तो गुलू कोज जो होता है यह च्छे कारवन अनुक होता है तो अप्षण यह आपका राइट अंसर हो जाएगा एक गोल में आच परसेंट नमक है यह जो जाएगा तो उर्जा तो इसमें नमक की मातरा क्या हो जाएगी पांसो पचास का आठ परसेंट यानिके सब्से उपर जुक्त है तो गतिमान वश्ट्व का संभेव उसके दर्मान और विक पर निर्भव करता है तो आप्षण बी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्रस्ट प्रस्ट है क्लोरीन फ्लोरीन आयोडीन डैस के उधारन है तो क्लो सब्सक्राइब के साथ सम यूगमी स्थितिया डैस में पाई जाती है तो आप्षण यहां पर सही उत्तर होगा और मनुस्यों में पुरूसों के यौन गुन सुत्रों में डैस समुग पाया जाता है तो एकस वाई समुग पाया जाता है तो आप्षण यह आपका राइट अंसर हो जाएगा और ठोश सता द्वारा किसी भी बस्तु पर समाने दिशा में लगाएगे बल को क्या कहा जाता है तो उसे समाने बल कहा जाता है तो आप्षण यह आपका स लिए लोता है आ को अप्सें उतर हो जाएगा और डाहिंस December कहांब करते हैं तो बो समें theta leuke peachoda द्रों ट्रों ट्रों यहाँःगा और कर्मानल किक्र के heury पर काते हैं तो तो option B आपका सही उत्तर होगा, नियम में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन कहा रहा है कि बांथ के जल में कति जूर्जा होती है, option C जो आपका सही गलत सही उत्तर होगा, और डेस का रचानिक पर्थ की, लेटिन सप्के लेटिनिम से बना होता है, तो यह किसका होता है यह potassium का तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्राशन है कि P4O10 plus H2O H3PO समिक्रों पर ध्यान दे इस अविक्रिया में जल के आपसे कन कितने होंगे तो यह आपके 6 होंगे तो option B आपका सही उत्तर होगा और नियम प्रस्तितियों में किसमें काल नकरात्मक बल द्वारा किया गया है तो नकरात्मक बल जो है जब कोई बस्तु बल के विक्रित दिशा में अस्तनांत्रित होता है तो उसमें होता है तो option C जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा और अगला question देखते हैं अगला question है कि निम्रिकित में से क्या गुरुत वकर्षन के सारवतिक नियम से संबंदित नहीं है तो चंदर्मा के चार ओर प्रिथी की गति जो है यह चंदर्मा गुरुत वकर्षन के सारवतिक नियम से संब्धित नहीं है और 10 पौधों के सबी भागों में भोजन पहुंचाता है तो होता है पौधों के सब्यागों में भोजन को पहुंचाता है तो option B यहां पर आपका सही उत्र हो जाएगा चलिए सेट नमबर 10 देखने वाले हैं सेट नमबर 10 का पहला question देखते हैं जो कि ये 1 December 2018 का thought shift का पुछा गया प्रसन है कि विराम वास्ता से चलती हुई एक बस दो मिनट के लिए 0.2 के समान तोरण के साथ चलता है तो तोई की गई दूरी क्या हो जाएगे एस बराबर क्या होता है ut plus half 80 square यहाँ initial velocity 0 होगा तो यह 0 हो जाएगा half 80 square 2 गुना तोरण आपका कितना है तोरण यहाँ पे दिया है आपका कितना है 0.2 के समान 0.2 into 2 मिनट 2 मिनट के लिए कर रहा है 2 मिनट यानि की 2 गुना 60 120 120 का square क्या हो जाएगा 120 मिनट गुना 120 आप कार दिजिए 2 से कार दिजिए 60 60 बार में यह अगर करेंग तो 2 हो जाएगा 62 गुना 120 यानि की 12 12 गुना 144 यानि की 1440 मिटर तो आपका रहाइट आंसर हो जाएगा अगला प्रासन है कि एक परमानों की दर्मान संख्या के बराबर क्या होता है परमानों इसमें प्रोटोन और रिटोन की संख्या का जोग जो है परमानों की दर्मान संख्या के बराबर होता है और पक्छी और कक्छो द्वारा उत्पादित अंडे के खेल डैस की उस सांधता होती है तो यह आपका केल्सियम कर्मोनेट का तो option B आपका राइट आंसर हो जाएगा यह दि एक गुलाकार दर्पन की वक्षत तरिजया 10 cm है तो दर्पन की फोकस दूरी क्या हो जाएगी फोक सब्सक्राइब नहीं खा रहा है निवनिकित में से कौन एक छार नहीं है तो एस्पिरीन जो होता है यह छार नहीं होता है तो option C आपका राइट आंसर हो जाएगा अमलों बड़सा क्यूं होता है यह जिवास्म इंदन के दहन से वाय मंडल में कार्बोन नाइट्रोजन और सब्सक्राइब के औक्साइड निर्गत होते हैं चलिए अगला प्रसन है जैसा कि हम धात्मों की विदू सिंकर में नीचे जाते हैं परतिक्रिया सिल होती है परतिक्रिया सिल क्या आदी कमी होती है तो option यह आपका सही उत्तर हो जाएगा और दोनी तरोंगों की आवर्ति र पर कोई परवर्तन नहीं दिखता है क्योंकि कोई भी मुक्त हाइड्रोजन प्रोटॉन उपलब नहीं है तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और 10 नीटन का बल शुरू में बिरामा वस्ता से 5 किलो के बस्तू पर काम करता है तो बस्तू के गती से पहले सेकेंड के दोर है कि अब देखे असे ब्यूटी प्लस हाफ हेटी स्कॉयर करेंगे एक ब्यूटी प्लस हाफ एटी स्कॉयर होगा तो है यह हो जाएगा हाफ दो गुना तो रहन हमारा कितना है है कि कितना है एक तो नेक एक है तो वन इंटो वन 2-2 कर जाएगा यह यह आपका एक मिट shorter आगा byगा डावनीकाक कया होता है यानि कि तस अपकाए कितना दस कुल जायगा दैस प्रूस जूलांसर कि आजयागा option बी option B जाएट कि bab Best अघला प्रस्डक्य एक और गर्म GM में कितने मौल मौझूद होते हैं तो एकाउन गुरा अमोनिया आमोनिया का होता है नहीं हो सकता है तो आपसन भी क्या हो जागा सही नहीं है यदि बीस किलोग्राम दर्मान के एक बस्तू दो मीटर पर सकेंड करती है तो इस पर लगाएगा बल का मान कितना होगा बल का मान पूछ रहा है यह बराबर क्या होता है में बीस बुनदू यानिकी चालिस नुटन तो आपसन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा चलिए अगला प्राशन है कौन सा प्लेटी हाइल मिंध्रिस से संबंदित है कौन संबंदित है तो लिवर फ्लूक तो आपसन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा माइट्रोकॉंड्रिया में डैस किसका अफ्यो करके पाइरोवेट को तूरा जाता है तो यह आपका ऑक्सीजन ओटू का तो आपसन यह आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला प्रा यह आपका राइटांसर हो जाएगा CH3, CH2H किसका एक उधारन है तो यह आपका अलकोहल का तो आप्शन है यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा यदि किसी वस्तु की तिरजिया R1 विर्थाकार पत के चारो और घुमने में 20 सेकंड लेता है तो भी द्वारा किया गया भी द्वा क्या हो जाएगा 2PiR by T option C hydrogen carbon जैसा होता है तो hydrogen जो है एक समान option गुन के कारण होता है तो option D यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा और पेट 1-ग होता है तो option C आपका सही उत्तर हो जाएगा और समान मासिक धर्म आम तरपर डैश दिनों तक रहता है तो यह लगभग 2-8 दिन त वास्प में बदल जाता है तो वो क्या होता है आयोडीन तो option यह आपका right answer हो जाएगा और किसी वस्तु में गती जूल जा होने के लिए निमनिखित में से किस इस्तिति के आप सेकता होती है तो उसे यह गतीम होना चाहिए तो option यह आपका right answer हो जाएगा प्रस्ण देखते हैं सेक्ट नमबर 11 जो कि 3 दिसमबर 2018 का shift 2 में पुछा गया है और अपत और हडियां dash के उधारन होते हैं तो यह सन योजी उत्तक के उधारन होते हैं तो option D आपका right answer हो जाएगा option यह आप पर सही उत्तर हो जाएगा एक अचल अस्तान से चल रसोनी का वेग cycle द्वारा 30 सेकेंड में 6 मीटर पर सेकेंड हो जाता है अगला पर सथाट एया करते हैं यानि कि, सोना और प्लेटनियम के अतिरिक धातो मूल औकसाइड बनाने के लिए औक सीजर अब जातान और करते हैं इसके गुनवत्ता के लिए कास्टिक चुना का उप्योग किया जा सकता है तो option A यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा डेस को क्यूक लाइम भी कहा जाता है तो calcium oxide को क्यूक लाइम भी कहा जाता है तो option D जो है आपका right answer हो जाएगा और निमलिखित में से कौन सब पोधा थैलो फाइटा समुझा सम्बंदित नहीं रहता है तो थैलो फाइटा समुझा सम्बंदित नहीं है परते दिन 8 घंटे के लिए 100 वाट के लेक्टिक लाइम का उप्योग किया जाता है तो तीन दिनों में लैब द्वारा खपत की लिए उड़ जाकी एक आई गन्ना कीजिए ठीक है तो दिनों के संख्या कितनी है तीन दिन 8 घंटा जलता है जी आठ गुना 100 यानि कि 800 वाट यानि कि 2400 वाट 2400 वाट एक यूनिट में 1000 वाट होता है तो कोर का जो घंट होता है । जल के घंट से कम होता है तो आप्जन D जो है आपका राइट अनसर हो जाएगा 2 किलो वाट आए में क्या हो जा जाए तो एक किलो वाट में 3.6 इंडू 10 वाट 6 heavenly होता है तो दो में क्या हो जाएगा । यानि 7.2 इंटू 10 लुद्वर 6 जूल तो option D आपका right answer हो जाएगा गन्ना समाने तर dash से उगाया जाता है तो गन्ना जो है यह काईक प्रवर्धन के जरी उगाया जाता है तो option D यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला है टेकीग्लोसस डैस के बीच चनुयोजक करिया होती है तो अप्सुन C यहाँ पर क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा और अगला प्रव्वर्धन देखते हैं कि उस नाप गैस का नाम क्या है जिसे आधूनिक आवर्ध सारी में पहले आवर्ध में रखा गया तो उसे हीलि आपका राइट अंसर हो जाएगा और निम्लिखित में से किस पर क्लिया के दोरान बहुत मातरा में उड़्जा बाहर निकलती है तो यह आपका वाई सोसन में तो आप्शन डी यहां पे सही उत्तर हो जाएगा और जब किसी बस्तू को सी और एफ के बीच रखा जाता है तो अ वो क्या है वो जूरेनियम है तो आप्शन डी आपका राइट अंसर हो जाएगा धातु आगात वरधनिया और कोमल होती है क्योंकि धातु के परमानुए के परते एक दूसरे पर फिसल सकती है तो आप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा और निम्लिखित में यह कौन सा संगीत नोट्स की एक दूसरे से अलग नहीं करता है तो यह आबरती तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा और फेरस कुलराइट का अनिवक सुद्र क्या होता है तो फेरस कुलराइट का Fe Cl2 तो option A आपका आपका सही उत्तर हो जाएगा और मंदता का अर्थ क्या होता है तो रिनात्मक्त वरन को मंदता कहा जाता है तो option A यहां पर सही उत्तर हो जाएगा और यह अंतिम सेट है सेट नंबर 12 जो की 4 दिसंबर 2018 में पूछा गया प्रसन है आए यह अंतिम देख लेते हैं अमोनिया बनाने के लिए कौन सेत्तर का सन्योजी होते हैं तो यह हाइडोजन और नाइट्रोजन तो option C आपका राइट अंसर हो जाएगा और निवू के रस का pH मान कितना होता है तो दो होता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा निवू का एक्षुलिट 2.2 होता है ठीक है इन में से कौन सी एक छारी मिर्दा धातु नहीं है तो potassium जो होता है यह छारी मिर्दा धातु नहीं होता है पोटेसियम को के से दिनोट करते हैं चलिए प्लास्टर और पेरिस का रसाइनिक सुत्र क्या होता है तो CSO4.5H2O तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और डैस वेग में प्रोवतन की दर होती है तो तौरन जो होता है वेग में प्रोवतन की दर होता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और संदेशों को संचालित करने के लिए तंत्रिका उत्तगों का कार्ज क्या होता है तो पूरे सरीर में होता है तो option D यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा और nitrogen का आन्यूग दर्मान 28 है और इसका परमानुदर्मान 14 तो नाइट्रोजन का परमानुदर्मान कितना हो जाएगा 28 वटा 14 यानि कि दो तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा 5.5 किलोवाट आवर में कितना होता है तो एक किलोवाट आवर में 3.6 इंटू 10 रूदवाट 6 जूल होता है निम्न में से कौन सा पोधा टेरीडोफाइटा का स्रेनी का है तो स्रेनी का है तो मारसिलिया जो है मारसिलिया टेरीडोफाइटा का स्रेनी का है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा और निम्निकित में से क्या आधातू के संबद में सही नहीं है तो ठोसा दातु नरण और चम्प की नहीं होता है यहीं सही नहीं है चली अगला कोशन देखते हैं कि चलती वी बस में रुकने के लिए ब्रेक लगाने पर यातरी आगे क्यों गिरने लगता है और रुकी वी बस की गती करने पर पीछे क्यों गिरने लगता है यह कारण होता है ये जरत्व के कारण होता है तो आप संड यहां प然后 जाएगा और मानेवे इंसुलीन का वानेजीक उत्पाद उत्पादन निम्र्ट ट्रांस जेनिक जाती होता है तो यह आपका एसके रिसिया में होता है तो option A आपका right answer हो जाएगा और एक घर में एक महिने के दोरान 245 unit उरजा के खपत होती है तो जूल में यह कितनी उरजा होगी तो जूल में देखा जाए तो एक unit बराबर क्या होता है 3.6 into 10.6 जूल होता है तो हम कह सकते हैं 245 को 3.6 into 10.6 से जैसे ही गुना करेंगे हमारा 882 into 10.6 जूल आ जाएगा तो option D आपका सही उत्तर हो जाएगा जो सकती और समय का परिनाम है इसकी काई WS और किलो वार्ट इसे क्या का जाता है इसे विधूत उर्जा का जाता है तो option B यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा evolution पर किरिया शुरू करने के लिए फिटुटुटी द्वारा निम्रिषित में सकीस हर्मोन का अस्त्रावित किया जाता है तो लिटिनाइजिंग का हर्मोन का तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और रख चाप लार और उल्टी सहीत अनेक्षिप क्रियाओं को डेस द्वारा नियंत्रित किया जाता है तो इसे मेडूला द्वारा नियंत्रित किया जाता है तो option B आपका सही उत्तर हो जाएगा आधुनिक आवर्सानिक के किस सम्मू और वर्म में कार्बन को रखा गया है तो यह आप कार्बन को दूसरा वर्म और चोधामा सम्मू में तो option D आपका राइट अंसर हो जाएगा और उच्छ तापमान पर ठोस को गर्म करने के लिए परियोग साला में इस्तेमाल किये जान उससे बनता है तो यह आपका सिल्लिकोन से बनता है तो option है का ताम को गउन की नहीं है तो उनकी उपस्तिति लाल जीटिमस को निला कर देता है यह घुन नहीं है तो option D आपका राइट आंसर हो जाएगा और 10 गउग सिक blinking होजाएगा क्या हो जाएगी आभिर्थी क्या हो जाएगी total number of Jeph 0.10 को तो सो हर्ट जो है यह अपका सही उत्तर हो जाएगा तो चलिए अगर आप सभी मेरा वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो लाइक करें धोस्तू चैनल को सब्सक्राइब करें चले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंदे